प्रभाव मनोविज्ञान का द्वारा अनुने रोबर्ट बी सियालदीनी पिएचडी परिचेह मैं इसे अब स्वतंत्र रूप से स्विकार कर सकता हूँ मेरा सारा जीवन मैं एक पाटी रहा हूँ जब तक मैं याद कर सकते हैं मैं पेडलर्स की पिचों के लिए एक आसान निशान रहा हूँ फन, राइजर और एक प्रकार या किसी अन्य के संचालक सथ है इन में से केवल कुछ लोगों के निंदनी इरादे हैं अन्य के प्रतिनिधी उदाहरण के लिए कुछ धर्मार्थ एजेंसियों के इरादे सबसे अच्छे रहे हैं कोई बात नहीं व्यक्तिगत रूप से परेशान करने वाली आवरित्ती के साथ मैंने हमेशा पाया है मेरे पास अवांशित पत्री का सदसेता या टिकट है सफाई कर्मचारियों की गेंद शायद यह लंबे समय से चली आ रही स्थिती के रूप में अनुपालन के अधेयन में मेरी रुची के लिए चूसने वाला खाता बस क्या क्या ऐसे कारक हैं जो एक व्यक्ती को दूसरे व्यक्ती को हा कहने का कारण बनते हैं और इन कारकों को लाने के लिए कौन सी तकनीक सबसे प्रभावी धंग से इन कारकों का उप्योग करती है अनुपालन मुझे आश्चरे हुआ कि ऐसा क्यों है कि एक अनुरोध एक निश्चित तरीके से कहा गया है खारिज कर दिया जाएगा जबकि एक अनुरोध जो थोड़ा सा समान पक्ष मांगता है अलग फैशन सफल होगा तो एक प्रयोगात्मक सामाजिक मनोवग्यानिक के रूप में मेरी भूमिका में मैंने करना शुरू किया अनुपालन के मनोवग्यान में अनुसंधान सबसे पहले शोध अधिकांश भाग के लिए माई मैं किये गए प्रयोगों का रूप ले लिया प्रयोगशाला और कॉलेज के छात्रों पर मैं यह जानना चाहता था कि कौन सा मनो तारकिक सिध्धान्त अनुरोध का पालन करने की प्रवरित्ती को प्रभावित करते हैं सही, अब मनो वैज्यानिक इन सिध्धान्तों के बारे में काफी कुछ जानते हैं वे क्या हैं? और कैसे काम करते हैं? मैंने ऐसे सिध्धान्तों को हतियार के रूप में चित्रित किया है प्रभाव का और उपर में सबसे महत्वपूर्ण में से कुछ पर रिपोर्ट करेगा आने वाले अध्याए हालांकि एक समय के बाद मुझे एहसास होने लगा कि प्रायोगिक कारे आवशेक होने पर परियाप्त नहीं था इसने मुझे आयात का न्याय करने की अनुम्ती नहीं दी मनोविज्ञान के निर्मान से परे दुनिया में सिध्धान्तों की उत्पत्ती और जिस परिसर में मैं उनकी जांच कर रहा था यह सपश्ट हो गया की यदि मैं अनुपालन के मनोविज्ञान को पूरी तरह से समझने के लिए मुझे इसकी आवशेक्ता होगी मेरे जांच के दाइरे का विस्तार करें मुझे शिकायत देखने की आवशेक्ता होगी पूर्व पेशेवर वे लोग जो सिध्धान्तों का उप्योग कर रहे थे मुझे जीवन भर वे जानते हैं कि क्या काम करता है और क्या नहीं का कानून योगेतम का अस्तित्व सुनिश्चित करता है उनका काम हमें पालन करना है और उनकी आजीविका इसी पर निर्भर करती है जो नहीं जानते की कैसे प्राप्त करें लोग हा कहने के लिए जल्द ही गेर जाते हैं जो करते हैं, रहते हैं और फलते फूलते हैं बेशक, अनुपालन पेशेवर केवल वही नहीं है जो इन सिध्धानतों के बारे में जाने और उन्हें अपना रास्ता पाने में मदद करने के लिए उप्योग करें हम, सभी उन्हें रोजगार देते हैं और उनके शिकार होते हैं कुछ हद तक हमारे दैनिक में पढ़ोसियों, दोस्तों, प्रेमियों और संतानों के साथ बात चीत लेकिन वो अनुपालन चिकित सकों के पास असपष्ट और शौकिया की तुलना में बहुत अधिक है हम में से बाकी लोगों की तुलना में क्या काम करता है इसकी समर्ज जैसा मैंने सोचा था इसके बारे में मुझे पता था कि वे सूचना की सबसे समरिधनस का प्रतिनिधित्व करते हैं मेरे लिए उपलब्ध अनुपालन के बारे में लगभग तीन वर्षों के लिए मैं कौम मेरे प्रयोगात्मक अध्येनों को निश्चित रूप से अधिक मनोरंजग के साथ जोड़ा गया अनुपालन प्रोफेसरों की दुनिया में व्यवस्थित विसर्जन का कारेक्रम S.I.O.N.A.L.S. बिक्री संचालक, धन उगाहने वाले, भर्ती करने वाले, विग्यापन दाता और अन्य इसका उद्देशे अंदर से तकनीकों और का निरेक्षन करना था रननीतियों की एक विस्तरित श्रिंग्खला द्वारा सबसे अधिक और प्रभावी धंग से उप्योग किया जाता है अनुपालन चिकित सकुम अवलोकन के उस कारेक्रम में कभी-कभी लग जाता था अभ्यासियों के साथ स्वेव और कभी-कभी साक्षातकार के रूप में प्राकृतिक शत्रूओं के साथ उदाहरन के लिए पुलिस बंको स्ट्वार्ड अधिकारी कुछ व्यवसाईयों की उपभोकता एजेंसिया अन्य समय में यह लिखित सामगरी का ग्यहन परीक्षन किया जिसके द्वारा अनुपालन तकनीकों को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तान तरित किया जाता है एर, बिक्री नियमावली और इसी तरह अकसर, हालांकी, इसने सहभागी अवलोकन का रूप ले लिया है ती आई, सहभागी अवलोकन एक शोध उपागम है जिसमें पुन, खोज करता एक प्रकार का जासूस बन जाता है प्रच्छन पहचान और मन्शा के साथ अनवेशक ब्याज की सेटिंग में गुसपैट करता है और एक पूर्ण बन जाता है अधेयन के लिए समुह में प्रतिभागी तो जब मैं इसके बारे में सीखना चाहता था विश्वकुष की अनुपालन रननीती या वैक्यूम कलीनर या पोर्ट्रेट फोटोग्राफी या नरित्ते पाठ बिक्री संगठन मैं उत्तर दूंगा बिक्री प्रशिक्षों के लिए समाचार पत्र विग्यापन और उन्होंने मुझे अपने तरीके सिखाए समान लेकिन समान द्रिष्टी कोनों का उप्योग करके मैं विग्यापन में प्रवेश करने में सक्षम था उनकी जांच करने के लिए लंबवत, जनसंपर्थ और धन उगाहने वाली एजेंसिया तकनीक इस पुस्तक में प्रस्तूत किये गए अधिकांश साक्षे तब आते हैं मेरे अनुभव से एक अनुपालन पेशेवर या आकांक्षी के रूप में प्रस्तूत करना पेशेवर, हमें प्राप्त करने के लिए समर्पित संगठनों की एक विशाल विविदता में हा कहने के लिए प्रतिभागी की इस तीन साल की अवधी में मैंने जो सीखा उसका एक पहलू अवलोकन सबसे शिक्षाप्रद था हालांकी हजारों है विभिन रणनीतिया जो अनुपालन चिकित सखा उत्पन करने के लिए नियोजित करते हैं बहुमत छह बुनियादी श्रेणियों के अंतरगत आता है इनमें से प्रतेक श्रेणी है एक मौलिक मनोवै ग्यानिक सिध्धान्त द्वारा शासित है जो मानव को निर्देशित करता है व्यवहार और ऐसा करने में रणनीति को उनकी शक्ती देता है यह किताब है इन छह सिध्धान्तों के इर्दगिर्द संगठित एक से एक अध्याय प्रधान, चेले संगती, पारस्परिक्ता, सामाजिक प्रमान, अधिकार, पसंद और बेखराव समाज में उनके कारे के संदर्भ में प्रतेक पर चर्चा की जाती है और कैसे उनके विशाल बल को द्वारा कमीशन किया जा सकता है अनुपालन पेशेवर जो चतुराई से उन्हें अनुरोधों में शामिल करता है खरीद, दान, रिविया आयते, वोट, सहमती, आदी के लिए यह योग्य है ध्यान दे कि मैंने छह सिद्धानतों में सरलनियम शामिल नहीं किया है भौतिक स्वार्थ के लिए कि लोग सबसे अधिक प्राप्ट करना चाहते हैं और भुगतान करना चाहते हैं कम से कम उनकी पसंद के लिए यह चूद किसी भी धारना से नहीं उपजी है मेरी ओर से अधिक्तम लाब और लागत कम करने की इच्छा है हमारे निर्णयों को चलाने में महत वहिन ना ही किसी से आता है मेरे पास सबूत हैं कि अनुपालन पेशेवर इसकी शक्ती की उपेक्षा करते हैं नियम इसके बिलकुल विप्रीद अपनी जान चपड़ताल में मैंने अकसर अभ्यास देखा सम्मोहक मैं कर सकता हूँ का उपयोग करने वाले कभी-कभी इमानदारी से कभी-कभी नहीं आपको एक अच्छा सोदा दे द्रिष्टी को मैं स्वयन सामगरी का इलाज नहीं करना चुनता हूँ इस पुस्तक में व्याजनियम अलग से क्योंकि मैं इसे एक प्रेरक के रूप में देखता हूँ दिये गए बिना कहे जाने वाले कारक के रूप में जो पावती के योग है लेकिन विस्तरित विवरन नहीं अंत में प्रतेक सिध्धान्त की एक विशिष्ट उत्पादन करने की क्षमता के रूप में जांच की जाती है लोगों से स्वत नासमज अनुपालन यानी एक इच्छु पहले बिना सोचे समझे हां कहना सबूत बताते हैं की आधुनिक जीवन की निरंतर गती और सूचनात्मक ग्रश बना देगा अविचारनी ए अनुपालन का यह विशेश रूप अधिक से अधिक प्रचलित है भविशे में यह समाज के लिए तेजी से महत्व पूर्ण होगा इसलिए स्वचालित प्रभाव के कैसे और क्यों को समझने के लिए इन्फ्लूेंस के पहले संसकरण को प्रकाशित हुए कुछ समय हो गया है इस बीच कुछ चीजे हुई हैं जो मुझे लगता है कि एक जगह के लायक है इस नए संसकरण में पहले, अब हम प्रभाव के बारे में अधिक जानते हैं पहले की तुलना में प्रक्रिया अनुनय, अनुपालन और परिवर्तन का अधेयन उन्नत हो गया है और आने वाले प्रिष्ठों को प्रतिबिम्बित करने के लिए अनुकूलित किया गया है वह प्रक्ति सामगरी के समगर अध्यतन के अलावा मेरे पास है एक नई सुविधा शामिल है जो पूर्व की प्रतिक्रियाओं से प्रेरित थी पाठक यह नई विशेशता उन व्यक्तियों के अनुप्वों को उजागर करती है जिनके पास प्रभाव पढ़ें माननेता प्राप्त है कि सिध्धानतों में से एक ने कैसे काम किया या के लिए उन्हें एक विशेश उदाहरन में और घटना का वर्णन करते हुए मुझे लिखा उनके विवरन जो के अंत में रीडर्स रिपोर्ट समय दिखाई देते हैं प्रतेक अध्याय स्पष्ट करें कि हम कितनी आसानी से और बार-बार इसके शिकार हो सकते हैं हमारे दैनिक जीवन में प्रभाव प्रक्रिया का खेंचाव मैं निमनलिखित व्यक्तियों को धन्यवाद देना चाहता हूँ या तो सीधे या अपने पाठेकरम प्रशिक्षकों के माध्यम से रीडर की रिपोर्ट में योगदान दिया इस संसकरण में प्रयुक्त, पैट बॉब्स, मार्क हेस्टिक्स, जेम्स माइकल्स, पॉल, आर, नेल, एलन जे, रेसनिक, डेरिल रेट जलाफ, दैन स्विफ्ट और कारला वास्क में इसके अलावा, मैं नए पाठकों को इसी तरह की रिपोर्ट प्रस्तुत करने के लिए आमंत्रित करना चाहता हूँ भविशे के संसकरण में संभावित प्रकाशन के लिए उन्हें मेरे पास भेजा जा सकता है मनोविज्यान विभाग, एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी, टिमपे, एजेड, 852871104 रोबर्ट बी सियाल डिनी, अध्यायवन, के हतियार, प्रभाव, सब कुछ जितना हो सके उतना सरल बनाना चाहिए, लेकिन सिम नहीं लर, अलबर्ट आइंस्टीन, मुझे एक दिन एक दोस्त का फोन आया, जिसने हाल ही में एरिजोना में एक भारती अजवेलरी स्टोर खोला था वह एक के साथ गदगद थी, खबर का उत्सुक टुकडा, अभी अभी कुछ आकरशक हुआ था, और उसने सोचा की, एक मनोवै ग्यानिक के रूप में, मैं उसे यह समझाने में सक्षम हो सकती हूँ कहानी में उसके पास फिरोजा के गहनों का एक निश्चित आवंटन शामिल था बेचने में परेशानी हो रही है यह परेटन सीजन का चरम था स्टोर असामाने रूप से ग्राहकों से भरा था, फिरोजा के टुकडे अच्छे थे कीमतों के लिए गुनवत्ता जो वह पूछ रही थी, फिर भी वे नहीं बिके थे मेरा दोस्त उन्हें आगे बढ़ाने के लिए कुछ मानक विक्री तरकीबों का प्रयास किया था उसने उनके स्थान को और अधिक में स्थानां तरित करके उनका ध्यान आकरशित करने का प्रयास किया केंद्रिय प्रदर्शन शेत्र, कोई भागय नहीं उसने अपने सेल्स स्टाफ को धक्का देने के लिए भी कहा आइटम कठिन, फिर से सफलता के बिना अन्त में, शहर से बाहर खरीदारी यात्रा पर जाने से एक रात पहले, वह अपने हर्ड सेल्स सवुमन को एक अतिरंजित नोट लिखा, सब कुछ में यह डिस्प्ले केस, कीमा, केवल आप अतिजनक टुकडों से छुटकारा पाने की उम्मीद में भले ही नुकसान हो कुछ दिनों बाद जब वह लोटी, तो उसे पता नहीं था यह जानकर अच्छा लगा कि हर वस्तु बिक चुकी है हाला कि वह चौंक गई थी यह पता लगाने के लिए क्योंकि करमचारी ने अपने स्क्रॉल में आधा पढ़ा था संदेश टू के रूप में संपूर्न आवंटन मूल के दो गुने पर बिक गया था कीमा, तभी उसने मुझे फोन किया मुझे लगा कि मुझे पता है कि क्या हुआ था लेकिन उससे कहा कि अगर मुझे चीजों को ठीक से समझाना है तो उसे करना होगा मेरी एक कहानी सुनो दरहसल यह मेरी कहानी नहीं है यह मा के बारे में है तरकी और यह नैतिक्ता के अपेक्षाक करित नए विज्ञान से संबंधित है जानवरों का उनकी प्राकृतिक सेटिंग में अधेयन तुर्की माताय अच्छी है माताय, प्यार करने वाली, चौकस और सुरक्षात मत वे अपना बहुत खर्च करते हैं नीचे के युवा को समय देना, गर्म करना, सफाई करना और हडल करना उन्हें लेकिन उनके तरीके में कुछ अजीब है लगभग सभी यह मातरित्व एक चीज से शुरू होता है चीप-चीप, ध्वनी युवा तरकी लड़कियों चूजों की अन्य पहचान करने वाली विशेशताई, जैसे उनकी गंद, स्पर्ष, या रूप में छोटी भूमी का निभाते प्रतीत होते हैं मातरू प्रक्रिया यदि कोई चूजा, चीप-चीप, की आवाज करता है तो उसका मा इसकी देख भाल करेगी, नहीं तो मा नजर अंदाज कर देगी या कभी मार देगी यह इस एक ध्वनी पर मातरू तरकी की अत्यधिक निर्भरता थी नाटकिये रूप से पशुव्यवहारवादी M.W. फोक्स ने अपने विवरण में सचित्र किया एक मातर्की और एक भरवा पोलकैट को शामिल करने वाले एक प्रयोग का एक मातर्की के लिए एक पोलकैट एक प्राकृतिक दुश्मन है जिसका द्रिष्टी कों है स्क्वाकिंग, पेकिंग, क्लोईंग रेज के साथ स्वागत किया जाना दरहसल, अनुभवी इमेंटर्स ने पाया कि पोलकैट का एक भरवा मोडल भी, जब किसके द्वारा खींचा जाता है एक मातर्की की और एक तार, एक ततकाल और उग्रप्राप्त हुआ आकरमन जब, हालांकि, वही भरवा प्रतिकृति उसके अंदर एक छोटी सी ले जाती है रिकॉर्डर जिसने बेबी तरकी की, चीप-चीप, ध्वनी बजाई मा ने न केवल आने वाले पोलकैट को स्विकार किया बलकि उसके नीचे इकठा किया उसे साफ करो जब मशीन बंध हो गई, तो पोलकैट मोडल फिर से एक शातिर हमला किया इन परिस्थितियों में एक महिला तरकी कितनी हास्यास्पद लगती है वह एक प्राकृतिक दुश्मन को सिर्फ इसलिए गले लगाएगी क्योंकि वह चीप-चीप करता है और वह अपने ही चूजों में से किसी एक के साथ दुर्वेवहार करेगी या उसकी हत्या करेगी क्योंकि वह नहीं करता वह एक आटोमेटन की तरह दिखती है जिसकी मात्रू प्रवरित्ती है उस एकल ध्वनी के स्वचालित नियंतरन में नेतिक तावादी बताते हैं हमें पता है कि इस तरह की चीज अद्वितिय से टर्की के लिए बहुत दूर है उन्होंने है एक में कार्रवाई के नियमित ने त्रहीन यांतरिक पैटर्न की पहचान करना शुरू कर दिया प्रजातियों की विस्तरित विविधता फिक्स डेक्षन पैटर्न कहा जाता है वे जटिल अनुक्रमों को शामिल कर सकते हैं विवहार जैसे संपूर्ण प्रेमालाप या संभोग अनुष्ठान एक मौलिक इन पैटर्नों की विशेष्टा यह है कि विवहार जो उन्हें बनाते हैं लगभग एक ही फैशन में और हर बार उसी क्रम में होते हैं यह लगभग वैसा ही है जैसे कि जानवरों के भीतर टेप पर पैटर्न दर्ज किये गए हों जब स्थिती प्रेमालाप की मांग करती है तो प्रेमालाप टेप बजाया जाता है जब स्थिती मात्रित्व की मांग करती है तो मात्री वेवहार टेप हो जाता है खेला क्लिक करें और उप्यूक्त टेप सक्री हो गया है वहियर इंड आउट रोल्स वेवहार का मानक क्रम इन सब के बारे में सबसे दिल्चस्प बात यह है कि जिस तरह से टेप ऐसी होते है प्रेरित उदाहरन के लिए जब एक नर जानवर अपने शेत्र की रक्षा के लिए कारे करता है यह उसी प्रजाती के एक अन्य नर की गुसपैट है जो T.E.R. का संकेत देती है पुरुष नहीं है एक संपूर्ण जो T.E.R. है यह उसकी कुछ विशिष्ट विशेष्टा है T.E.R. विशेष्टा अक्सर T.E.R. फीचर समगरता का सिर्फ एक छोटा सा पहलू होगा वह आने वाला घुसपैटिया है कभी कभी रंग की एक छाया होती है ट्रिगर सुविधा उदाहरन के लिए नैतिक ताविदों के प्रयोगों ने दिखाया है कि एक पुरुष रॉबिन ऐसा अभीने करता है जैसे कि एक प्रतिद्वंद्वी रॉबिन उसके शेत्र में प्रवेश कर गया हो विल रॉबिन रेडब्रेस्ट पंकों के जुर्मूट के अलावा और कुछ नहीं पर सकती से हमला करें वहां रखा साथ ही यह वस्तुत एक संपूर्ण भरवा को अंदेखा कर देगा लाल स्टन पंकों के बिना नर रॉबिन की प्रतिकृती इसी तरह के परिणाम है पक्षी की एक अन्य प्रजाती ब्लू त्रूट में पाया गया है जहां यह दिखाई देता है कि प्रादेशिक रक्षा के लिए ट्रिगर नीले स्टन की एक विशिष्ट छाया है पंक इससे पहले कि हम बहुत अधिक तसकरी का आनंद लें जिससे निचले जानवर आसानी से हो सकें पूरी तरह से अनुप्यूक्त तरीकों से प्रतिक्रिया करने के लिए ट्रिगर सुविधाओं द्वारा धोखा दिया जा सकता है स्थिती के अनुसार हमें दो चीजों का एहसास हो सकता है सबसे पहले स्वचालिद निश्चिद इन जानवरों के क्रिया पैटर्न बहुत अच्छी तरह से काम करते हैं समय उदाहरन के लिए क्योंकि केवल स्वस्थ सामाने टर्की चूजे ही बनाते हैं बेबी तर्की की अजीब औगरीब आवाज यह मदर तर्की के लिए समझ में आता है उस एकल चीप-चीप शोर को मात्रू रूप से प्रतिक्रिया देने के लिए प्रतिक्रिया करके बस उस एक उत्तेजना के लिए औसत मा तर्की लगभग हमेशा रहेगी सही विवहार करें उसे टेप जैसा बनाने के लिए वैग्यानिक की तरह एक चालबाज की जरूरत होती है प्रतिक्रिया मूर खता पूर्ण लगती है समझने वाली दूसरी महित्व पूर्ण बात यह है कि हमारे पास भी हमारे प्रिप्रोग्राम्द टेप हैं और हालांकी वे आम तोर पर हमारे लाब के लिए काम करते हैं उन्हें सक्री करने वाली ट्रिगर विशेशताएं हो सकती हैं हमें उन्हें गलत समय पर खेलने के लिए धोखा देते थे मानव स्वचालित क्रिया का यह समानांतर रूप उप्युक्त रूप से प्रदर्शित होता है हारवर्ड के सामाजिक मनोवै ग्यानिक एलिन लेंगर के एक प्रयोग में एक कुवां मानव विवहार का ग्यात सिध्धान्त कहता है कि जब हम किसी से पूचते हैं हमें एक एहसान करने के लिए अगर हम एक कारण प्रदान करते हैं तो हम और अधिक सफल होंगी लोग बस जो करते हैं उसके लिए कारण रखना पसंद करते हैं लंगर दानव इंतजार कर रहे लोगों से एक छोटा सा एहसान माग कर इस हैरान करने वाली बात का इजहार किया लाइबरेरी कॉपी मशीन का उपयोग करने के लिए लाइन में क्षमा करें, मेरे पास पांच प्रिष्ट हैं मई, मैं जेरोक्स मशीन का उप्योग करता हूँ क्योंकि मैं जल्दी में हूँ, इसकी प्रभाव शीलता, अनुरोध प्लस कारण लगभग कुल था, पूछने वालों में से 84 प्रतिशत, उसे लाइन में उनसे आगे निकलने दें, इस सफलता दर की तुलना परिणामों से करे जब उसने केवल अनुरोध किया, क्षमा करें, मेरे पास 5 प्रिष्ट हैं, क्या मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ, जेरोक्स मशीन, उन परिस्थितियों में उनमें से केवल 60 प्रतिशत, अनुपालन पूछा, पहली नजर में ऐसा प्रतीत होता है, कि महत्वपूर्ण अंतर, द तीसरे प्रकार के अनुरोध का प्रयास किया गया, लेंगर ने दिखाया कि ऐसा नहीं था, ऐसा लगता है, कि यह नहीं था, शब्दों की पूरी श्रिंग खला, लेकिन पहला, क्योंकि, जिसने अंतर बनाया, ENCE, अनुपालन के वास्तविक कारण को शामिल करने के बजाए, लेंगर का तीसरा, अनुरोध के प्रकार में, क्योंकि, शब्द का प्रयोग किया गया, और फिर, कुछ भी नया नहीं जोडा गया, केवल सपष्ट को पुन, स्थापित किया, क्षमा करें, मेरे पास पांच प्रिष्ट हैं, क्या मैं का उप्योग कर सकता हूँ, जे रूक्स मशीन क्योंकि, मुझे कुछ प्रतियां बनानी है, नतीजा यह हुआ की एक बार, फिर से लगभग सभी, 93 प्रतिशत, सहमत हुए, भले ही कोई वास्तविक कारण नहो, नहीं, नई जानकारी, उनके पालन को सही ठहराने के लिए जोड़ी गई थी, बस के रूप में, तरकी के चूजों की, चीप-चीप, ध्वनी ने एक स्वचालित मातरित्व को जन्म दिया, मातरू तरकी से प्रतिक्रियाबले ही यह एक भरवां से निकली हूँ, पोले कैट तो, भी, शब्द, क्योंकि, एक स्वचालित शिकायत को ट्रिगर करता है, लेंगर के विश्यों से प्रतिक्रिया, तब भी जब उन्हें नहीं दिया गया था, पालन करने के लिए बाद का कारण, क्लिक करें, भीर, हालांकि लेंगर के कुछ अतिरिक्त निश्कर्ष बताते हैं, कि, ऐसी कई स्थितिया जिन में मानव व्यवहार एक यंत्र में काम नहीं करता, आइसी एल, टेप सक्रिय तरीका, जो आश्चरेजनक है, वह कितनी बार करता है, के लिए, उदाहरन के लिए, उन गहनों की दुकान के ग्राहकों के अजीब व्यवहार पर विचार करें, जिन्होंने फिरोजा के जब तक कि इसे क्लिक वहिर शब्दों में नहीं देखा जाता है, ग्राहक अधिकतर धनी परेटक जिन्हें कम जानकारी होती है, फिरोजा के एक मानक सिध्धान्त का उप्योग कर रहे थे, एक स्टीरियो टाइप मार्ग दर्शन करने के लिए, उनकी खरीदारी महंगा गया था लेकिन कीमत, गुनवत्ता के लिए केवल कीमत एक ट्रिगर विशेषता बन गई थी, और एक नाटकिये, अकेले कीमत में वृद्धी के कारण विक्री में नाटकिये वृद्धी हुई थी, गुनवत्ता के भूखे खरीदार, क्लिक करें, वहिर, परेटकों को उनक पूर्ण खरीद निर्नेयों के लिए दोश देना आसान है, परंतु, एक नजदी की नजर एक दयालू द्रेश्य प्रस्तुत करता है, ये वे लोग थे जो थे, नियम पर लाया गया, आपको वह मिलता है, जिसके लिए आप भुगतान करते हैं, और किसने देखा था, वह न नियम उनके जीवन में बार-बार पैदा हुआ, बहुत पहले उनके पास था, नियम का अनुवाद महेंगा अच्छा करने के लिए किया, महेंगा अच्छा, स्टीरियोटाइप ने अतीत में उनके लिए काफी अच्छा काम किया था, क्योंकि सामानने रूप से, किसी वस्त क्यान के बिना अच्छे फिरोजा के गहने चाहने का विचार, फिरोजा, वे समझधारी से पुराने स्टैंडबाय फीचर पर निर्भर थे, गहनों की खूबियों को निर्धारित करने की लागत, हाला कि उन्हें शायद इसका एहसास नहीं था, केवल प्रतिक्रिया करके, फिरोजा की कीमत विशेषता, वे का एक शौर्टकट संसकरन चला रहे थे, दाम लगाना, कोशिश करके सभी बाधाओं को अपने पक्षमे करने के बजाए, उन सभी चीजों में महारत हासिल करने के लिए श्रम साध्य रूप से जो इसके मूल्य का संकित देती हैं, उन्हें वह सब कुछ बता देगी जो उन्हें जानना आवशेक था, इस समय क्योंकि किसी ने को टू के लिए गलत समझा, उन्होंने गलत शर्ट लगाई, लेकिन में लंबे समय तक उनके जीवन की सभी अतीत और भविशे की स्थितियों पर सटे बाजी, वे शौर्टकट सबसे तरकसंगत द्रिष्टिकों का प्रतिनिधित्व कर सकते हैं, वास्तव में स्वचालिद, रूरिबद्ध व्यवहार अधिकतर हुभू में प्रचलित है, मानव क्रिया, क्योंकि कई मामलों में यह व्यवहार का सबसे कुशल रूप है, आई इन जी और अन्य मामलों मे यह बस आवशेक है, आप और मैं एक पूर्व में मौजूद हैं, असाधारन रूप से जटिल प्रोतसाहन वातावरन, आसानी से सबसे तेजी से, गतिशील और जटिल जो इस ग्रह पर कभी अस्तित्व में रहा है, साथ सौदा करने के लिए, यह हमें शौर्टकट चाहिए हमसे सभी को पहचानने और उनका विशलेशन करने की उमीद नहीं की जा सकती है, प्रतेक व्यक्ति, घटना और स्थिती में जिन पहलूँ का हम सामना करते हैं, वे भी, एक दिन, हमारे पास इसके लिए समय, उर्जा या क्षमता नहीं है, इसके बजाए, हम, वर्गी कृत क करने के लिए अक्सर हमारे रूरिवादिता, हमारे अंगूटे के नियमों का उप्योग करना चाहिए, कुछ प्रमुख विशेष्टाओं के अनुसार चीजे और फिर बिना सोचे समझे प्रतिक्रिया देने के लिए, जब इनमें से एक या कोई अन्य ट्रिगर सुविधाय कभी कभी अनियंत्रित होने वाला व्यवहार उसके लिए उप्यूक्त नहीं होगा, स्थिती क्योंकि सबसे अच्छी रूरिया और ट्रिगर सुविधाय भी नहीं है, हर बार काम करो, लेकिन हम उनकी अपूरनता को स्विकार करते हैं, क्योंकि वास्तव में है, कोई अन्य विकल्प नहीं, उनके बिना हम जम्य हुए खड़े होंगे, सूची बद्ध करना, मूल ल्यांकन करना, और कैलिब्रेट करना, जैसे जैसे कारवाई का समय दूर दूर तक जाता है, और सभी संकेतों से हम उन पर और भी अधिक भरोसा करेंगे, भविशे में हद तक, जैसे जैसे हमारे जीवन को संतरिप्त करने वाली उत्तेजना बढ़ती जा रही है, अधिक जटिल और परिवर्तनशील, हमें अधिक से अधिक निर्भर रहना होगा, उन सभी को संभालने के लिए हमारे शॉर्ट कट, प्रसिद्ध ब्रिटिश दार्शनिक अलफ्रेड नौर्थ भाइठेड मानते हैं, आधुनिक जीवन के इस अप्रिहारे गुन को पहचाना जब उन्होंने कहा कि, सभेता हमारे द्वारा किये जा सकने वाले कारियों की संख्या को बढ़ा कर आगे बढ़ती है, उनके बारे में सोचे बिना प्रदर्शन करें, उदाहरन के लिए विग करते हुए, हमने किस हद तक ओपरेट करना सीखा है, उस धारना पर यंत्रवत रूप से काम करना अनुभव में सचित्र है, एक आटो मोबाइल टायर कंपनी की मेल आउट कूपन की, की वजह से, एक मुदरन तुटी, जितनी अधिक उत्पादित प्राप्त करताओं को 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 प्रतिक्रिया के रूप में तुटी मुक्त कूपन जो परियाप्त पेशकश करते थे, जमापून जी, यहां सपष्ट लेकिन शिक्षाप्रद बात यह है, कि हम उम्मीद करते हैं कि, डबल ड्यूटी करने के लिए कूपन गिने, न केवल हम उनसे बचाने की उम्मीद करते हैं, हमें पैसा, हम यह भी उम्मीद करते हैं, कि वे हमें समय और मानसिक उर्जा बचाएंगे, यह कैसे करना है, इसके बारे में सोचने की जरूरत है, आज की दुनिया में, हमें सबसे पहले चाहिए, पॉकेट बुक्स ट्रेन को संभालने के लिए लाब, लेकिन हमें दू दूसरा फाइदा चाहिए, संभावित रूप से अधिक महत्व पूर्ण अमस्तिश्क तनाव को संभालने की उम्र, यह अजीब है, कि उनके वर्तमान व्यापक उप्योग और आसन भविशे के बावजूद, महत्व, हम में से अधिकांश अपने स्वचालित व्यवहार के पैटर्ण के लिए एक और नजर, नैतिक ताविदों के काम करम में है, यह पता चला है, कि यह जानवर, उनके रिकॉर्ड किये गए, चीप-चीप्स, और उनके क्लंप के साथ व्यवहारवादी, रंगीन स्तनपंक अकेले नहीं है, जिन्होंने यह खोजा है, कि कैसे, विभिन प्रज जात्तियों के व्यवहार टेप को सक्रिय करने के लिए, का एक समू है, जीव, जिन्हें अक्सर मिमिकरी कहा जाता है, जो दूसरे की क्रिगर विशेशताओं की नकल करते हैं, इन जानवरों को गलती से खेलने के लिए चल करने की कोशिश में जानवर, गलत समय पर सही महिलाओं द्वारा निभाई गई घातक चाल को लें, जुगनू का एक जीनस, फोटुरिस, दूसरे जुगनू जीनस के नर पर, फोटीनस, जाहिर है, फोटीनस नर इमानदारी से बचते हैं, खून की 85 फोटुरिस महिलाओं के साथ संपर्प करें, लेकिन सदियों से, प्रेम्स की प्रजातियां एक दूसरे को बताती हैं, कि वे संभोग के लिए तैयार हैं, किसी तरह, फोटुरिस महिला ने फोटीनस प्रेमालाप कोड को तोड़ दिया है, नकल करके, उसके शिकार के चमकते संभोग संकेत, हत्यारे दावत देने में सक्षम हैं, उन जालित्ता के सबसे गंभीर शोशक प्रतीत होते हैं, उनका शिकार यह असामानने नहीं है, कि उनके पीडितों को धोखे से मौत के घाट उतार दिया जाए, परंतु, शोशन के कम असंगत रूप भी होते हैं, वहा है, के लिए, उदाहरन के लिए, एक छोटी मचली, करिप पांदान तेदार बलेनी, जो इसका लाब उठाती है, सहयोग का एक असामाने कारेकरम दो सदस्यों द्वारा तयार किया गया, मचली की अन्य प्रजैतिया, सहयोगी मचली एक मठ और जेफ टीम बनाती है, एक और एक बड़ी ग्रूपर मचली से मिलकर और एक बहुत छोट दूसरे पर मचली का प्रकार, छोटी मचली बड़े के लिए क्लीनर का काम करती है, एक जो क्लीनर को उसके पास जाने की अनुमती देता है, और यहां तक कि उसके मुन हमें भी प्रवेश करता है, कवक और अन्य पर जीवियों को दूर करने के लिए जो खुद से जुड़े हुए हैं, बड़ी मचली के दानतिया गलफडे, यह एक सुंदर व्यवस्था है, बड़ा ग्रूपर, हानिकारक कीटों से साफ हो जाता है, और स्वच्च मचली को एक आसान रात का खाना मिलता है, बड़ी मचली आम तोर पर किसी भी अन्य छोटी मचली को खा जाती है, जो खुले मुन्ह और लगभग स्थिर तेरता है, एक लहरदार नरीते के जवाब में जो क्लीनर करता है, इस नरीते क्लीनर की ट्रिगर विशेष्टा प्रतीत होता है, जो सक्रिय करता है, बड़ी मचली की नाटकिय निश्क्रियता, यह करिपांदान तेदार भी प्रदान करत एक कोंग के साथ बलेनी स्वाई अनुष्ठान का लाब उठाने का मौका, सहकारिता की, बलेनी नकल करते हुए बड़े शिकारी से संपर्प करेगा, क्लीनर के नरीते की लहरे और स्वचालित रूप से उतपादन करना, बड़ी मचली की शांद, अचल मुद्रा, फिर अपने नाम के अनुरूप, इड़, जल्दी से बड़ी मचली के मांज से एक कोर्चीर देगा और दूर हो जाएगा, इससे पहले कि उसका चौन का शिकार ठीक हो सके, मानव जंगल में एक मजबूत लेकिन दुख्द समानानतर है, हमारे पास भी है, शोशक जो स्वचालित के हमार अपने ब्रांध के लिए ट्रिगर सुविधाओं की नकल करते हैं, जवाब देना गैर के ज्यादात्तर सहज प्रतिक्रिया अनुक्रमों के विप्रीद, मनुशे, हमारे स्वचालित टेप आमत और पर मनोवैग्यानिक से विक्सित होते हैं, सिध्धानतों या रूरियों को हमने स्विकार करना सीखा है, हालांकी वे भिन्न हैं, उनके बल में, इनमें से कुछ सिध्धानतों में जब्रदस्त क्षमता है, प्रतेक्ष्मानव क्रिया, हम इस तरह से उनके अधीन रहे हैं, हमारे जीवन के शुरुआती बिन्दु और उन्होंने हमें इतने व्यापक रूप से आगे बढ़ाया है, तब से, कि आप और मैं शायद ही कभी उनकी शक्ती का अनुभव करते हैं, कि आखों में, अन्व, हालांकी ऐसा प्रतेक सिध्धानत एक पता लगाने योगे और तैयार हतियार है, ए, स्वचालित प्रभाव का हतियार, ऐसे लोगों का एक है, जो अच्छी तरह से जानते हैं, कि हतियार कहा है, स्वच, प्रभाव के जूट और जो उन्हें नियमित रूप से और कुशलता से नियोजित करते हैं, वे जो चाहते हैं, उसे पाने के लिए, वे सामाजिक मुठभेड से सामाजिक मुठभेड तक जाते हैं, दूसरों स उनकी इच्छाओं का पालन करने का अनुरोध करना, उनकी सफलता की आवरित्ती, चमकदार है, उनकी प्रभाव शीलता का रहसे उनकी संगरचना के तरीके में निहित है, उनके अनुरोध, जिस तरह से वे खुद को एक या दूसरे के साथ बांटते हैं, सामाजिक परिवे आनिक सिध्धान्त और एक स्वचालित विवहार टेप सेट करता है, हमारे भीतर घूम रहा है, और मानव शोशकों पर भरोसा करें कि वे जल्दी से ठीक ठीक सीख लें, कि अनुसार यांत्रिक रूप से प्रतिक्रिया करने की हमारी प्रभृत्ती से इलाब कैसे प्राप्त करें, इन सिध्धान्तों, मेरे दोस्त को याद है, गहनों की दुकान का मालिक, हालांकि उसे फाइदा हुआ, पहली बार दूर घटनावश, उसे शोशन शुरू करने में देर नहीं लगी, महेंगा अच्छा, स्टीरियोटाइप नियमित रूप से और जानबूज कर, अभ किल हो गया है, वह, दावा है, कि यह आश्चरेजनक रूप से लागत प्रभावी है, जब यह पर काम करता है, पहले से न सोचा छुट्टियों जैसा कि यह अक्सर होता है, इसका परिणाम एक, भारी लाब मार्जिन, और तब भी जब यह शुरू में सफल नहो, वह, से कम, लेक को चहनित कर सकती है, और उसे उसके मूल स्थान पर बेच सकती है, कीमत अभी भी महेंगी अच्छी, प्रतिक्रिया का लाब उठाते हुए, फुलाए हुए आंकडे तक, महेंगे, के इस अंतिम प्रयोग में किसी भी तरह से मेरा मित्र मूल नहीं है, अच्छा, नियम स तोदा चाहने वालों को फंसाने के लिए, संस्करिति विद और लेखक लियो, रोस्टिन रूबेक भाईयों, सिड और हैरी का उदाहरन देते हैं, जिन्होंने, रोस्टिन के पड़ोस में एक पुरुशों की दरजी की दुकान का मालिक था, जब वह था, 1930 के दशक में मस्या को स्वीकार करते हैं, और जैसा कि वे बात करते हैं, वह बार-बार अनुरूद करें कि आदमी उससे अधिक जोर से बोलें, एक बार ग्राहक के पास, उसे एक सूट मिला जो उसे पसंद था और उसने कीमत मांगी थी, सिड उसे फोन करेगा, भाई, मुखे दर जी, कम में, यह सूट, अपने काम से उपर देख रहे हैं, और बहुत अधिक बढ़ा चढ़ा कर बता रहे हैं, सूट की असली कीमत है, हैरी वापस बुलाएगा, उस खूबसूरत ओलवन के लिए, सूट, 42 डॉलर, नसुनने का नाटक करना और उसकी कपट करना, उसके कान पर हाथ रखा, सिड फिर से पूछेगा, एक बार फिर हैरी जवाब देगा, 42 डॉलर, इस बिंदू पर सिड ग्राहक की ओर रुख करेगा और, रिपोर्ट वह 22 डॉलर कहते हैं, बहुत से आदमी खरीदने की जल्दी करेंगे, अपने महंगे अच्छा के साथ दुकान से सूट और ह था पाई, गरीब सिड ने, गलती, की खोज से पहले सौदा किया, के अधिकांश हतियारों द्वारा साज़ा किये गए कई घटक हैं, इस पुस्तक में वर्नित स्वचालित प्रभाव, हमने पहले ही डिस, उनमें से दो कोशाप दिया लगभग यांतरिक प्रक्रिया जिसके द्वारा शक्ती, इन हतियारों के भीतर सक्रिय किया जा सकता है, और परिणामी शोशन क्षमता, इस शक्ती का कोई भी व्यक्ती जो उन्हें ट्रिगर करना जानता है, एक तिहाई, घटक में जिस तरह से स्वचालित प्रभाव के हतियार शामिल हैं, उनका उप्योग करने बालों को अपना बल दें, ऐसा नहीं है कि हतियार, जैसे, भारी कलबों का एक सेट, एक द्वारा उप्योग किये जाने के लिए एक विशिष्ट शस्त्रागार प्रदान करता है, व्यक्ती को दूसरे को प्रस्तुत करने के लिए उकसाना, प्रक्रिया बहुत अधिक प्रभाव के महान भंडार को ट्रिगर किया जाए, स्थिती में मौझूद हैं और उन्हें इच्छित लक्षे की ओर निर्देशित करते हैं, इसमें अर्थ, द्रिष्टिकोंग जापानी मार्शल आर्ट फॉर्म के विप्रीत नहीं है, जुजित्सु कहा जाता है, जुजि प्रभाव जो हमारे आसपास स्वाभाविक रूप से मौझूद सिद्धान्तों में निहित शक्ती, उत्तोलन, गती और जर्ता, अगर वह जानती है कि कैसे और कहा जाना है, इन सिद्धान्तों की कार्रवाई को समझना, वह आसानी से शारीरिक रूप से हरा सकती है, इन हतियारों की शक्ती का प्रयोग करते समय अपने लक्षे के विरुद्ध उप्योग करने के लिए, थोड़ा व्यक्ति गतबल, प्रक्रिया की यह अंतिम विशेष्टा शोशकों को अनुम्ती देती है, एक बहुत बड़ा अतिरिक्त लाब बिना हेरफेर करने की क्षमता हेरफेर की उपस्थिती, पीडित खुद भी देखने लगते हैं, बलकी प्राकृतिक बलों की कारवाई द्वारा निर्धारित के रूप में उनका अनुपालन, उस अनुपालन से लाब कमाने वाले व्यक्ति के धिजाईनों की तुलना में, एक उदाहरन क्रम में है, मानव सिध्धान, जो हमारे बीच के अंतर को देखने के तरीके को प्रभावित करता है, दो चीजें जो एक के बाद एक प्रस्तुत की जाती हैं, सीधे शब्दों में कहें, अगर दूसरा, आइटम पहले से काफी अलग है, हम इसे और अधिक भिन्न के रूप में देखेंगे, व हम अनुमान लगाएंगे कि दूसरी वस्तु इफ सिभारी होगी, हमने पहले प्रकाश की कोशिश किये बिना इसे उठा लिया था, विप्रीत सिध्धान्त, मनोविज्यान के शेत्र में अच्छी तरह से स्थापित है और सभी प्रकार के लिए लागू होता है, वजन के अल हमें उतनी ही कम आकरशक लगेगी जितनी वह वास्तव में है, वास्तव में, एरिजोना राजे में विप्रीत सिध्धान्त पर किये गए अधेयन और मोंटाना राजे विश्वविद्यालियों का सुझाव है, कि हम इससे कम संतुष्ट हो सकते हैं, जिस तरह से हमारे अपन का मूल ल्यांकन किया, विप्रीत लिंग के सदसे कम आकरशक दिखते हैं, यदि वे पहले थे, कुछ लोकप्रिय पत्रिकाओं में विग्यापनों के माध्यम से देखा, एक अन्य अधेयन में, पुरुष कॉलेज छात्रावास के निवासियों ने संभावित अन्धे की तस जिसने एक अलग शो देखते हुए उसका मूल ल्यांकन किया, जाहिरा तोर पर यह था, अंधी तिथी बनाने वाली एंजिल्स महिला सितारों की असामानने सुन्दरता, कम आकरशक लगते हैं, अवधारनात्मत विप्रीत्ता का एक अच्छा प्रदर्शन कभी-कभी नियो जाता है, पानी, एक ठंडा, एक कमरे के तापमान पर और एक गर्म, रखने के बाद, एक हाथ ठंडे पानी में और एक गर्म पानी में छात्र को बताया जाता है, दोनों को एक साथ गुनगुने पानी में डालने के लिए, खुश नजर, घबराहट जो तुरंत दर्ज हो ज पानि ऐसा लगता है जैसे अब गर्म पानी में है क्यों पानी जैसे इस अब ठंडे पानी में है भात यह है कि वही बात इस उधाहरण में कमरे के तापमान का पानी ऐसा प्रतीत हो सकता है। अपना की प्रकृती के आधार पर बहुत अलग है, जो इससे पहले होती है. आश्वस्त रहे की द्वारा प्रदान किया गया प्रभाव का अच्छा छोटा हतियार. विप्रीत सिध्धान्त का दोहन नहीं किया जाता है. इसका बड़ा फाइदा. सिध्धान्त न केवल यह है, कि यह काम करता है, बलकि यह भी है, कि यह वस्तुत ग्यात नहीं है. योगे, जो लोग इसे नियोजित करते हैं, वे बिना किसी एप के इसके प्रभाव को भुना सकते हैं. स्थिती को अपने पक्ष में संग्रचित करने की उपस्थिती, खुद्रा कपड़ा व्यवसाई, एक अच्छा उदाहरन है. मान लीजिए एक आदमी फैशनेबल पुरुषों की दुकान में प्रवेश करता है, और कहता है कि वह थ्री पीस सूट और स्वेटर खरीदना चाहता है. अगर तुम विक्रेता थे, जिसे आप उसे बनाने के लिए सबसे पहले दिखाएंगे, मानने ग्यान सुझाव दे सकता है. उल्टा, अगर एक आदमी ने सूट खरीदने के लिए बहुत पैसा खर्च किया है, तो वह एक की खरीद पर बहुत अधिक खर्च करने के लिए अनिच्चुक हो सकता है. स्वेटर, लेकिन कपड़े वाले बेहतर जानते हैं, वे के सार व्यवहार करते हैं. कंट्रास्ट सिधान्त क्या सुझाव देगा, पहले सूट बेचो, क्योंकि जब स्वेटर देखने की बारी आती है, तो महंगे वाले भी उनके दाम, तुलना में उतना उंचा नहीं लगेगा. एक आदमी के विचार पर जुक सकता है. एक स्वेटर के लिए 95 खर्च कर रहा है, लेकिन अगर उसने अभी-भी 495 का सूट खरीदा है, तो 95 स्वेटर अत्यधिक नहीं लगता. आदमी पर भी यही सिध्धान्त लागू होता है, जो साथ जाने के लिए सहायक उपकरण, शर्ट, जूते, बेल्ट, खरीदना चाहता है. उसका नय के रूप में, हुबिन और मर्फी कहते हैं, दिल्चस्प बात यह है, कि जब भी आदमी एक कपड़े की दुकान में खरीदारी करने के सपश्ट उद्देश्य से प्रवेश करता है, सूट वह जो भी सामान खरीदता है, उसके लिए वह लगभग हमेशा अधिक भुगतान क पहले, केवल इसलिए नहीं कि ऐसा करने में विफल होने पर का प्रभाव खो जाएगा, विपरीच सिध्धान ऐसा करने में विफल रहने से सिध्धान भी काम करेगा, उनके खिलाफ सक्री रूप से सबसे पहले एक सस्ता उतपाद पेश करना और उसके बाद, इसे किसी महं महंगी वस्तु के साथ कम करने से महंगी वस्तु लगने लगेगी, एक परिणाम के रूप में और भी अधिक महंगाय धिकांश के लिए शायद ही एक वांचनिय परिणाम, विक्री संगठन, तो, जैसे की एक ही बालती बनाना संभव है, तापमान के आधार पर पानी गर्म अधारनात्मक विप्रीत्ता का चतुर उप्योग किसी भी तरह से कपडों तक ही सीमित नहीं है, मुझे एक ऐसी तकनीक का पता चला, जिसमें कंट्रास्ट सिधान्त शामिल था, जबकि आई, जांच कर रहा था, अंदर कवर, अचल संपत्ती की अनुपालन रननी थी, कमप समयन, हम उसे फिल कह सकते हैं, मुझे मदद करने के लिए टिप्स देने थे, मेरे ब्रेक कई अवधी के माध्यम से, एक बात जिस पर मैंने तुरंत गौर किया वह यह थी कि, जब भी फिल ने ग्राहकों की संभावित खरीदारी का एक नया सेट दिखाना शुरू किया, वह कमपनी ने अपनी सूची में एक या दो रन डाउन हाउस को फुलाए हुए बनाए रखा, कीमतें, इन घरों को ग्राहकों को बेचने का इरादा नहीं था बलकि, उन्हें दिखाया जाए, ताकि कमपनी की वास्तविक संपत्ती, तुलना से लाभ होगा, सभी विक्री सेट अप घरों का उप्योग, लेकिन फिल ने किया, उन्होंने कहा कि उन्हें अपना देखना पसंद है, संभावनाओं की आंखें चमक उठती हैं, जब उसने वह स्थान दिखाया जो वह वास्तव में चाहता था, जरजर मकानों को देखने के बाद उन्हें बेचने के लि ये देखा गया, डंप का, आटो मोबाइल डीलर कंट्रास्ट सिधान्त का उप्योग तब तक प्रतीक्षा करके करते हैं, जब तक, एक विकल्प का सुझाव देने से पहले एक नई कार की कीमत पर बातचीत की गई है, एक के बाद एक जो जोड़ा जा सकता है, 15,000 के बाद डॉलर का सोदा, एक एफेम, जैसी सुंदर्ता के लिए आवशेक सो या इतने डॉलर, तुलना में रेडियू लगभग तुच लगता है, के बारे में भी यही सत होगा, टिंटेड विंडू, ग्यूल साइड व्यू मिरर जैसे एक से स्रीज का अतिरिक्त खर्च, रोर्स, भाइट वोल टायर, या विशेश ट्रिम जो विक्रेता सुझा सकता है, क्रम से, चाल एक से स्वतंत्र रूप से अतिरिक्त लाने की है, दूसरा, ताकि प्रतेक छोटी की कीमत की तुलना में छोटी लगे, पहले से ही निर्धारित बहुत बड़ा, जैसा कि अनुभवी कार खरीदार प्रमानित कर सकता है, कई बजट आक कार के अंतिम मूले आंकडे अतिरिक्त से बढ़े हैं, उन सभी प्रतीत होता है, छोटे विकल्पों में से, जबकि ग्राहक खड़ा है, हस्ताक्षरित, हाथ में अनुभंध, सोच रहा था कि क्या हुआ और किसी को नहीं मिल रहा है, दोश लेकिन खुद, कार डीलर की जानने वाली मुसकान मुसकुराते हुए खड़ा है, जुजित्सु मास्टर, पाठक की रिपोर्ट, एक कॉलेज सहशिक्षा के म पिता से, प्रिये मा और पिता जी, जब से मैं कॉलेज के लिए निकला हूँ, मुझे लिखित रूप में याद किया गया है, और न लिखे जाने में अपनी विचारहीनता के लिए मुझे खेद है, आगे का, मैं आपको अभी अप्टू डेट लाऊंगा, लेकिन इससे पहल देख की आप आगे पढ़ें, क्रिपया बैठ जाओ, आपको तब तक आगे नहीं पढ़ना है, जब तक आप बैठे हैं, ठीक है, कैर, अब मैं बहुत अच्छी तरह से घुल मिल रहा हूँ, खोपडी, फ्रेक्चर और जब मैं बाहर कूद गया तो मुझे जो चोट लगी थी, मेरे छात्रावास की खिडकी में जब कुछ ही देर बाद आग लग गई, मेरा यहां आगमन अब बहुत अच्छा हो गया है, मैंने केवल दो खर्च किये, सपताह अस्पताल में और अब मैं लगभग सामाने रूप से देख सकता हूँ और दिन में केवल एक बार उन ब जिन्होंने दमकल विभाग और एंबुलेंस को फोन किया, वह भी अस्पताल में मुझ से मिलने आया और चूंकी मेरे पास रहने के लिए कहीं नहीं था, जले हुए छात्रावास के कारण वह काफी दयालू था, मुझे उसके साथ अपना अपार्टमेंट साज़ा करने के ल पढ़ गए हैं और शादी करने की योजना बना रहे हैं, हमें अभी तक सटीक तारीक नहीं मिली है, लेकिन यह माई से पहले होगी, गर्भावस्था दिखाई देने लगती है, हाँ, मा और पिताजी, मैं गर्भवती हूँ, मुझे पता है कितना, आप दादा दादी बनने के लिए उत्सुक हैं और मुझे पता है, आप बच्चे का स्वागत करेंगे और उसे वही प्यार देंगे और भक्ती और कोमल देखभाल आपने मुझे बच्पन में दी थी, हमारी शादी में देरी का कारण है मेरा बोयफरिंग, एक छोटा सा संक्रमन है, जो हमें अपने पास से गुजरने से रोकता है, प्रीमेरिटल ब्लर टेस्ट और मैंने लाप्रवाही से उससे पकड़ा, अब जब मैं आपको अप्टू डेट लेकर आया हूँ, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, कि कोई छात्रावास में आग नहीं थी, मुझे कोई चोट नहीं थी, य मुझे अमेरिकी इतिहास में, D, मिल रहा है, और A, रसायन शास्त्र में, F, और मैं चाहता हूँ, कि आप उन अंकों को उनके, में देखें, उचित द्रिश्टिकूं, आपकी प्यारी बेटी, शेरून, शेरून रसायन शास्त्र में अस्फल हो सकता है, लेकिन उसे मिलता है, अध्याय दो, विनिमय करना, ओल्ड गिव एंड टे, एंड टे, हर कर्ज चुकाओ, जैसे कि भगवान ने बिल लिखा हो, राल्फ वाल्डो इमर्सन, कुछ साल पहले, एक विश्व विद्याले के प्रोफेसर ने एक छोटा सा प्रयोग किया, उन्होंने अध्भूद, उसे संबोधित होलीडे कार्ड ससे वापस आ रहे थे, जो लोग उनसे न कभी मिले थे और नहीं उनके बारे में सुना था, उनमें से अधिकंश, जिसने कार्ड लोटाया, उसने कभी अग्यात की पहचान नहीं की, प्रोफेसर, उन्हें उनका होलीडे ग्री चक्तिशाली में से एग की कार्रवाई को अच्छी तरह से दिखाता है, हमारे चारों और प्रवाह, पारस्परिक्ता का नियम, नियम कहता है कि हम, किसी अन्यव्यक्ती ने हमें जो प्रदान किया है, उसे चुकाने का प्रयास करना चाहिए, अगर, स्थरी हम पर उपकार कर अगर एक आदमी हमें जन्मदिन का तोहफा भेजता है, हमें उसका जन्मदिन याद रखना चाहिए. हमारा अपना उपहार, अगर कोई जोड़ा हमें किसी पार्टी में आमंतरित करता है, तो हमें यह सुनिश्चित करना चाहिए. उन्हें हम में से एक के लिए आमंतरित करें पारस्परिक्ता नियम के आधार पर हम एहसान, उपहार, निमंत्रन और के भविशे के पुनर्भुगतान के लिए बाध्य है पसंद, रिन की प्राप्ती के साथ होना इतना विशिष्ट है ऐसी बातें की बहुत बाध्य जैसे शब्द का पर्याय बन गया है धन्यवाद, नकेवल अंग्रेजी भाषा में बलकी अन्य में भी पारस्परिक्ता और भावना के लिए नियम का प्रभावशाली पहलून इसके साथ जाने वाला दायत्व मानव संस्कृती में इसकी व्यापकता है यह है इतना व्यापक की गहन अधेयन के बाद एलविन जैसे समाज शास्त्रियों ने गोल्डिनर रिपोर्ट कर सकते हैं कि ऐसा कोई मानव समाज नहीं है जो उप नियम के लेखक और प्रतेक समाज के भीतर भी यह व्यापक लगता है यह हर तरह के आदान प्रदान में प्रवेश करता है वास्तव में यह अच्छी तरह से हो सकता है कि एक डी पारस्परिक्ता के लिए नियम से बहने वाली रिन अग्रस्तता की विक्सित प्रणाली मानव संस्कृती की एक अनूठी संपत्ती है प्रसिद्ध पुरातत्व विद रिचर्ड लीकी उस सार का वर्नन करता है जो हमें पारस्परिक्ता के लिए मानव बनाता है प्रनाली हम इंसान हैं क्योंकि हमारे पूर्वजों ने साज़ा करना सीखा दायत्व के एक सम्मानित नेट्वर्क में भोजन और उनके कोशल वह कहते हैं सांस्कृतिक मानव विज्ञानी लियोनेल टाइगर और रॉबिन फोक्स इस वेब को देखते हैं रेनगरस्तिता मनुशे के एक अद्विती अनुकूली तंत्र के रूप में अल श्रम विभाजन के लिए कम विभिन प्रकार के सामानों का आदान प्रदान विभिन सेवाओं का आदान प्रदान विशेशग्यों के लिए इसे संभव बनाना विकास और अन्यून्याश्रित्ताओं के एक समूह का निर्मान जो बांधता है व्यक्तियों को एक साथ अत्यधिक कुशल इकाईयों में यह दायत्व की भावना में निहित भविशे का उन्मुखी करण है द्वारा वर्नित प्रकार की सामाजिक प्रक्ति उत्पन्न करने की अपनी क्षमता के लिए महत्व पूर्ण है टाईगर और फ्वक्स भविशे के बारे में व्यापक रूप से साज़ा और द्रिलता से आयोजित भावना बंधाव ने मानव सामाजिक विकास में एक बहुत बड़ा अंतर बनाया है जैसे क्योंकि इसका मतलब था कि एक व्यक्ति कुछ दे सकता है उदाहरन के लिए भोजन उर्जा, देख भाल, दूसरे को इस विश्वास के साथ की यह खोया नहीं जा रहा है के लिए विकासवादी इतिहास में पहली बार एक व्यक्ति दे सकता है वास्तव में उन्हें दूर किये बिना विभिन प्रकार के संसाधनों में से कोई भी एनिस परिणाम लेंदेन के खिलाफ प्राकृतिक अवरोधों को कम करना था जिसे एक व्यक्ति द्वारा व्यक्तिगत संसाधन उपलब्ध कराने के द्वारा शुरू किया जाना चाहिए एक और सहायता, उपहार देने, डीग की परिश्कृत और समन्वित प्रणाली बार्ड और व्यापार संभव हो गया, जिससे समाज को अत्यधिक लाब हुआ इट जो उनके पास थी के लिए ऐसे स्पष्ट रूप से अनुकूली परिणामों के साथ संस्कृति यह आश्चरे की बात नहीं है, कि पारस्परिक्ता का नियम इतना गहरा है समाजी करण की प्रक्रिया द्वारा हम में प्रत्यारोपित किया जाता है, जिससे हम सभी गुजरते हैं मुझे इस बात का कोई बेहतर उदाहरन नहीं पता कि पारस्परिक दायत्व कैसे हो सकते हैं की पेचीदा कहानी की तुलना में भविशे में लंबे और शक्तिशाली रूप से पहुँचें पांट हजार डॉलर की राहत सहायता जो 1985 में मेकसिको के बीच भेजी गई थी और एथियोपिया के गरीब लोग 1985 में एथियोपिया नयाय संगत रूप से दुनिया में सबसे बड़ी पीडा और अभाव का दावा करना इसका पर्यावरण नौमिनी बरबाद हो गई थी इसकी खाद्य आपूर्ती वर्षों के सूखे से तबाह हो गई थी और आंतरिक यूद्ध इसके निवासी हजारों की संख्या में मर रहे थे रुग और भुखमरी इन परिस्थितियों में मेरे पास नहीं होगा से पांच हजार डॉलर के राहत दान के बारे में जानकर हैरान रह गए मेक्सिको उस भीशन जरूर्त मंद देश को मुझे याद है मेरी थुड़ी से तकराना मेरी छाती हालां की जब एक संक्षिप्त समाचार पत्र में पढ़ रहा था तो जोर दिया की सहायता विपरीत दिशा में गई थी के मूल निवासी अधिकारी इथियोपियाई रेड क्रोस ने पीडितों की मदद के लिए पैसे भेजने का फैसला किया था मेक्सिको सिटी में उस वर्ष के भूकंपों के बारे में यह व्यक्तिगत अभिशाप्त और पेशेवर आशीरवाद दोनों है कि जब भी मैं मानव व्यवहार के किसी पहलू से भ्रमित हूँ मुझे लगता है कि मैं इसमें प्रेरित हूँ आगे की पुष्टी करें इस उदाहरन में मैं एक फुलर एसी को ट्रेक्ट करने में सक्षम था कहानी की गिंती सवभाग्य से एक पत्रकार जो हत्व प्रभ था जैसा कि मैं इथियोपियाई लोगों की कार्रवाई से स्पष्टी करन मांगा था एनिस उन्हें प्राप्त उत्तर पारस्परिक्ता नियम की वागपटो माननेता प्रदान करता है इथियोपिया में प्रचलित भारी जरूर्तों के बावजूद पैसा था भेजा जा रहा है क्योंकि मेक्सिको ने 1935 में इथियोपिया को सहायता भेजी थी जब वह था इटली द्वारा आक्रमन किया गया इतना सूचेद मैं अचम्भित रह गया लेकिन मैं अब नहीं था एरान पारस्परिक्ता की आवशेक्ता महान सांस्कृतिक भिन्नता को पार कर गई थी इंक्स, लंबी दूरी, तीवर अकाल और ततकाल स्वार्थ अतेंद, बस आधी सदी बाद, सभी विरोधी ताक्तों के खिलाफ, दाय इत्व, जीत गया कोई गलती न करें, मानव समाज वास्तव में महत्व पूर्ण प्रतिसपरधा प्राप्त करता है पारस्परिक्ता नियम से सकारात मकलाब और फलस्वरूप वे बनाते हैं सुनिश्चित करें कि उनके सदस्यों को इसका पालन करने और उस पर विश्वास करने के लिए प्रशिक्षित किया गया है प्रतेक हम में से प्रतेक को नियम के अनुसार जीना सिखाया गया है और हम में से प्रतेक इसके बारे में जानता है सामाजिक प्रतिबंद और उपहास किसी भी व्यक्ति पर लागू होता है जो इसका उलंगन करता है एनिस ऐसे व्यक्ति को हम जो लेबल देते हैं वे नकारात्मक्ता से भरे होते हैं मूचर, इनग्रेट, वेलशर क्योंकि लेने वालों के लिए सामानने अरुची है और बदले में देने का कोई प्रयास नहीं करते हैं हम अक्सर बड़ी लंबाई में जाते हैं उनकी संख्या में से एक माने जाने से बचने के लिए यह उन लंबाई के लिए है कि हमें अक्सर लिया जाएगा और इस प्रक्रिया में व्यक्तियों द्वारा लिया जाएगा जो हमारे रिन से लाब पाने के लिए खड़े हैं यह समझने के लिए कि पारस्परिक्ता के नियम का उप्योग किस प्रकार किया जा सकता है जो इसे प्रभाव के सुरोत के रूप में पहचानता है वह निश्चित रूप से है हम कर सकते है प्रोफेसर डेनिस रेगन द्वारा किये गए एक प्रयोग का बारेकी से परीक्षन करें कॉर्नेल विश्वविद्याले के अधेयन में भाग लेने वाला एक विशय पाया गया खुद रेटिंग एक अन्य विशय के साथ कुछ चित्रों की गुनवत्ता कला प्रशनसा पर एक प्रयोग के भाग के रूप में अन्य रेटर हम कर सकते हैं उसे जो कहते हैं केवल एक साथी विशय के रूप में प्रस्तुत कर रहा था और वास्तव में दो रेगन के सहायक हमारे उद्देशियों के लिए प्रयोग के तहत हुआ था दो अलग अलग शर्तें कुछ मामलों में जो ने एक छोटा अवांचित उपकार किया सच्चे विशय के लिए थोड़े आराम की अवधी के दौरान वह कमरे से एक के लिए निकल गया कुछ मिनट और कोकाकोला की दो बोतलों के साथ लोटा एक के लिए विशय और एक खुद के लिए कह रहा है मैंने उससे प्रयोग करता से पूछा अगर मैं अपने आपको एक कोक प्राप्त कर सकता था और उसने कहा कि यह ठीक है तो मैंने एक खरीदा तुम्हारे लिए भी अन्य मामलों में जो ने विशय को एक पक्ष प्रदान नहीं किया वह बस दो मिनट के ब्रेक से खाली हाथ लोटा सभी में अन्य मामलों में हालांकी जो ने समान व्यवहार किया बाद में पेंटिंग के बाद सभी का मूल ल्यांकन किया गया और प्रयोग करता क्षन भर के लिए कमरे से बाहर निकल गया था जो ने विशय से उसे एक एहसान करने के लिए कहा उसने संकेत दिया कि वह एक नई कार के लिए रफल टिकट बेच रहा था और यदि उसने सबसे अधिक टिकट बेचे वह 50 डॉलर का पुरसकार जीतेगा जो का अनुरोध विशय के लिए 25 सेंट पर कुछ रफल टिकट खरीदने के लिए था कोई भी मदद करेगा जितना बेहतर होगा अधेयन की प्रमुख खोज के तहत जो से खरीदे गए टिकट विशयों की संख्या से संबंधित है दो शर्तें बिना सवाल के जो बेचने में ज्यादा सफल रहा उन विशयों के लिए उनके रफल टिकट जिन्हें उनका पहले का पक्ष मिला था एपी माता पिता को लग रहा था कि उन पर कुछ बकाया है इन विशयों ने खरीदा उन विशयों से दुगना टिकट जिन्हें पहले नहीं दिया गया था करिपादरिष्टी हालांकि रेगन अध्ययन काफी सरल प्रदर्शन का प्रतीनिधित्व करता है पारस्परिक्ता के लिए नियम के कामकाज का यह कई को दर्शाता है नियम की महत्व पूर्ण विशेश्टाई जो आगे विचार करने पर हमें यह समझने में मदद करें कि इसका लाभप्रद उप्योग कैसे किया जा सकता है नियम प्रबल है एक कारण है कि पारस्परिक्ता को एक उपकरन के रूप में इतनी प्रभावी धंग से इस्तेमाल किया जा सकता है दूसरे का अनुपालन प्राप्त करना उसकी शक्ती है नियम में विस्मय है कुछ ताक्रत अक्सर एक अनुरोध के लिए हां प्रतिक्रिया उत्पन करती है सिवाए इसके की रिनग्रस्तिता की मौजूदा भावना के लिए निश्चित रूप से मना कर दिया गया होता नियम का बल किस प्रकार के प्रभाव को प्रबल कर सकता है इसके कुछ प्रमान अन्यकारक जो सामानने रूप से यह निर्धारित करते हैं कि अनुरोध किया जाएगा या नहीं रेगन अधेयन के दूसरे परिणाम में देखा जा सकता है कि अतिरिक्त अनुपालन पर पारस्परिक नियम के प्रभाव में उनकी रुची रेगन इस बात में भी दिल्चस्पी थी कि किसी व्यक्ती के लिए पसंद करने की प्रवरित्ती को कैसे प्रभावित करता है उस व्यक्ती के अनुरोध का पालन करें यह मापने के लिए कि जो की और कितना पसंद किया जा रहा है अपने रैफल टिकट खरीदने के लिए विश्यों के निर्नेयों को प्रभावित किया रेगन के पास था कई रेटिंग पैमानों को भरें जो दर्शाता है कि उन्हें जो पसंद है वह फिर उनकी पसंद की प्रतिक्रियाओं की तुलना उनके द्वारा टिक्टों की संख्या से की गई जो से खरीदा था विश्यों के लिए एक महत्वपूर्ण प्रभृत्ति थी जो से अधिक रैफल टिकट खरीदने के लिए वे उसे उतना ही पसंद करते थे लेकिन यह अकेले शायद ही कोई चौंकाने वाली खोज हो हम मेंसे अधिकांश लोगों ने अनुमान लगाया होगा कि लोग किसी ऐसे व्यक्ती के लिए उपकार करने के लिए अधिक इच्चुक होते हैं जिसे वे पसंद करते हैं हालां कि रेगन प्रयोग के बारे में दिल्चस्प बात यह है कि पसंद और अनुपालन के बीच का संबंध पूरी तरह से मिटा दिया गया था उस स्थिती में जिसके तहत विश्यों को कोक दिया गया था जो उन लोगों के लिए जो उस पर एहसान करते थे इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता था कि वे उसे पसंद करते थे या नहीं उन्होंने उसे चुकाने के लिए दायत्व की भावना महसूस की और उन्होंने किया उस स्थिती में विशय जिन्होंने संकेत दिया कि वे नापसंद करते हैं जो ने अपने जितने टिकट खरीदे उतने ही टिकट खरीदने वालों ने भी खरीदे वे उसे पसंद करते थे पारस्परिक्ता का नियम इतना मजबूत था कि यह बस एक कारक के प्रभाव को अभिभूत कर दिया अनुरोध करता के लिए पसंद की पालन करने के निर्णय को सामानने रूप से प्रभावित करता है निहितार्थ के बारे में सोचो जिन लोगों को हम आमतोर पर नापसंद करते हैं उनसा वोरी या अवांशित बिक्री संचालक, अप्रिय परिचित, प्रतिनिधी अजीब या अलोकप्रिय संगठनों के सदसे बहुत बढ़ सकते हैं मौका है कि हम वह करेंगे जो वे चाहते हैं केवल हमें प्रदान करके उनके अनुरोधों से पहले एक छोटा सा उपकार आईए एक उदाहरन लेते हैं कि अब तक हम मेंसे कई लोगों का सामना करना पड़ा है हरे कृष्णा सोसायटी एक पूर्वी है सदियों पुरानी जड़ों वाला धार्मिक पंथ भारतिय शहर में खोजा जा सकता है कलकता लेकिन इसकी शांदार आधुनिक कहानी 1070 के दशक में घटित हुई जब इसने न केवल अनुयाईयों में बलकी यह भी उलेखनिय वृद्धी का अनुभव किया धन और संपत्ती में आर्थिक विकास को के माध्यम से वित्त पोशित किया गया था गतिविधियों की विविधता, प्रमुख और अभी भी सबसे अधिक दिखाई देने वाली है सारवजनिक रूप से राहगीरों से सोसायटी के सदस्यों द्वारादान के लिए अनुरोध स्थान इस देश में समूह के प्रारंबिक इतिहास के दोरान, याचना योगदान के लिए प्रयास किसी के लिए यादगार फैशन में किया गया था जिसने इसे देखा क्रिश्न भक्तों के समूह अक्सर मुंडासिर के साथ और अनुचित वस्त्र, टागों के लपेटन, मोतियों और घंटियों को पहनना होगा एक शहर की सड़क पर प्रचार करते हैं, जब करते हैं, और भीक मांगते हुए एक स्वर में गुदगुदी करते हैं धन हालांकी ध्यान आकर्शित करने की तकनीक के रूप में अत्यधिक प्रभावी, यह धन उगाहने का रूप विशेश रूप से अच्छा काम नहीं करता था औसत आमेर मैं कृष्ण को अजीब मानता था, कम से कम कहने के लिए, और अनिच्चुक था उन्हें समर्थन देने के लिए धन उपलब्ध कराने के लिए यह जल्दी से समाज के लिए स्पष्ट हो गया कि इसमें जनसंपर्ट की काफी समस्या थी लोग, सदस्यों ने जिस तरह से देखा वह पसंद नहीं आया योगदान के लिए कहा कपडे पहने या अभिने किया यदि समाज एक सामाने व्यावसाइक अंग होता IZATION समाधान सरल होता चीजों को बदल दें जनता को पसंद नहीं है लेकिन कृष्ण एक धार्मिक संगठन है तथा जिस तरह से सदसे दिखते हैं कपडे पहनते हैं और कारे करते हैं वह आंशिक रूप से धार्मिक कारकों से जुड़ा होता है क्योंकि किसी भी संप्रदाय में धार्मिक कारक आमतोर पर प्रतिरोधी होते हैं सांसारिक विचारों के कारण बदलने के लिए कृष्ण ने त्रित्व वास्तविक दुविधा का सामना करना पड़ा एक तरफ विश्वास थे तोर तरीके पोशाग और केश्विन्यास जिनका धार्मिक महत्व था दूसरे पर हाथ संगठन के वित्तिय कल्यान के लिए खत्रा कम थे इन चीजों के प्रती अमेरिकी जनता की सकारात्मक भावनाओं की तुलना में एक संप्रदाय क्या करना है क्रिश्ण का संकल्प शानदार था वे एक धन उगाहने के लिए बदल गए रनीती जिसने लक्षित व्यक्तियों के लिए सकारात्मक अनुभव करना अनावशेक बना दिया धन उगाहने वालों की ओर वे एक दान अनुरोध को नियोजित करने लगे प्रक्रिया जो पारसपरिक्ता के लिए नियम लगाती है जो दानव के रूप में रेगन अधेयन द्वारा निर्धारित के कारक को दूर करने के लिए परियाप्त मजबूत है अनुरोध करता के लिए नापसंद नई रनीती में अभी भी आग्रह शामिल है अधिक पैदल या त्री या तायात के साथ सारवजनिक स्थानों में योगदान हवाई अड़े पसंदी दाहें लेकिन अब दान का अनुरोध करने से पहले लक्षित व्यक्ती एक उपहार दिया जाता है एक किताब आमतोर पर भगवद गीता बैक टू गोड़ेड परपिन किसी भी परिस्थिती में अनुमती नहीं है उसे वापस दे दो, भले ही वह दावा करे कि वह ही से नहीं चाहता नहीं, यह हमारा है आपको उपहार, वकील ने इसे स्वीकार करने से इंकार करते हुए कहा के बाद ही कृष्ण सदसे ने इस प्रकार पारस्परिक नियम के बल को लाया है स्थिती पर सहन करने के लिए एक योगदान प्रदान करने के लिए कहा लक्ष है समाज हितैशी भीखारी की यह रन्नीती बेथाशा सफल रही है हरे कृष्ण समाज के लिए पूर्ण बड़े पैमाने पर आर्थिक लाब का उत्पादन और मंदिरों, व्यवसायों, घरों और संपत्ती के स्वामित्व का वित्व पोशन सन्युक्त राजे अमेरिका और विदेशों में 321 के इंद्रों में एक तरफ यह शिक्षाप्प्रधे की पारस्परिक नियम शुरू हो गया है कृष्ण के लिए इसकी उप्योगिता को रेखांकित करें, इसलिए नहीं की नियम ही कोई है सामाजिक रूप से कम शक्तिशाली, लेकिन क्योंकि हमने इसे रोकने के तरीके खोज लिये हैं स्टेशनों में वकील बचने के लिए अपने रास्ते समायोजित कर रहे हैं एक वकील के उब्भार को दूर करने के लिए एक मुठभेड और पहले से तैयारी करना यद्यपी समाज ने इस बढ़ी हुई सतरकता का मुकाबला करने का प्रयास किया है सदस्यों को आधुनिक शैली में तैयार होने और तैयार होने का निर्देश देना याचना करते समय ततकाल पहचान से बचें कुछ वास्तव में उडान भरते हैं बैद या सूटकेस यहां तक कि भेस भी विशेश रूप से अच्छी तरह से काम नहीं किया है कृष्ण बहुत से लोग अब स्वीकार करने से बेहतर जानते हैं हवाई अड़ों जैसे सारवजनिक स्थानों पर बिना मांगे प्रसाद इसके अलावा हवाई अड़ा प्रशास को ने डिजाइन की गई कई प्रक्रियाओं की शुरुआत की है कृष्ण की असली पहचान और मन्शा से हमें आगाह करने के लिए इस प्रकार यह अब है कृष्ण की याचना गतिविधी को सीमित करने के लिए सामानने हवाई अड़ा अभ्यास हवाई अड़े के कुछ क्षेतरों और संकेतों के माध्यम से घोषना करने के लिए और सारवजनिक संबोधन प्रणाली की कृष्ण वहाँ याचना कर रहे हैं यह एक परीक्षा है पारस्परिक्ता के सामाजिक मूले के लिए संशोधन जिसे हमने लड़ने के लिए चुना है कृष्ण ज्यादात्तर जेलने के बजाय बचने की कोशिश कर रहे हैं उनके उपहार देने की शक्ती पारस्परिक्ता नियम जो उनकी रणनीती को सशक्त बनातता है हमारे लिए इसका उलंगन करने के लिए बहुत मजबूत और सामाजिक रूप से फायदे मन्द है राजनीती एक और अखाडा है जिसमें पारसपरिकता की शक्ती शासन करती है खुद को दिखाता है पारसपरिक रणनीती हर स्तर पर दिखाई देती है शीर्ष पर निर्वाचित अधिकारी, लॉग रोलिंग और विनिमय में संगलगन होते हैं उन एहसानों के लिए जो राजनीती को अजीब ओगरीब बेड़ फेलों की जगह बनाते हैं हमारे निर्वाचित प्रतिनिधियों में से एक का चरित्रहीन वोट अधिल या उपाय को अकसर एक एहसान के रूप में समझा जा सकता है बिल के प्रायोजक लिंडन जोनसन पर राजनीतिक विशलेशक चकित थे अपने कारेकाल के दोरान कांग्रेस के माध्यम से अपने इतने सारे कारेक्रमों को प्राप्त करने की क्षमता प्रारंभिक प्रशासन यहां तक कि कांग्रेस के सदस्य जो सोचा गया था प्रस्तावों का कड़ा विरोध करने के लिए उनके लिए मतदान कर रहे थे बंद करे, राजनीतिक वैग्यानिकों द्वारा जांच में ऐसा नहीं होने का कारण पाया गया है जोनसन की राजनीतिक समझ रखने वाले के रूप में उनके पास बड़े पैमाने पर उपकार थे अपने कई वर्षों के दोरान अन्य विधायकों को प्रदान करने में सक्षम, सदन और सीनेट में शक्ती, राश्ट्रपती के रूप में वह उत्पादन करने में सक्षम थे कॉल करके कम समय में वास्तव में उलेखनिय मात्रा में कानून, उन एहसान, यह दिल्चस्प है कि यह वही प्रक्रिया हो सकती है जिमी कार्टर को अपने कारेक्रमों के माध्यम से प्राप्त करने में समस्याए अपने प्रारंभिक प्रशासन के दौरान कांग्रेस, भारी लोकतांत्रिक के बावजूद, सदन और सीनेट दोनों में बहुमत, कार्टर राष्ट्रपती पद के लिए आए कैपिटल हिल प्रतिष्ठान के बाहर से, उन्होंने अपने पर प्रचार किया बाहरी वाशे इंगटन पहचान, यह कहते हुए कि वह किसी का रिनी नहीं था वहां, पहुँचने पर उनकी अधिकांश विधाई कठिनाई का पता लगाया जा सकता है इस तथे के लिए कि वहां कोई भी उनका रिनी नहीं था दूसरे स्तर पर हम पारस्परिक्ता की माननेता प्राप्त ताकत देख सकते हैं नियाईक प्रदान करने के लिए निगमों और व्यक्तियों की इच्छा में शासन और विधाई अधिकारी उभार और एहसान के साथ और की श्रिंखला में ऐसे उपहारों और एहसानों के खिलाफ कानूनी प्रतिबंध वैद के साथ भी राजनीतिक योगदान, दाइत्वों का भंडार अक्सर अंतरनिहित होता है पसंदीदा उम्मीद्वार का समर्थन करने का घोशित उद्देश है एक नजर कैम में योगदान करने वाली कमपनियों और संगठनों की सूची अहम चुनाव में दोनों प्रमुक उम्मीद्वारों की पीडा सबूत देती है इस तरह के इरादों से एक संशैवादी, जिसे क्विड प्रो के प्रतेक्ष प्रमान की आवश्यक्ता होती है राजनीतिक योगदान करताओं द्वारा ये था अपेक्षित उलेखनीय रूप से देखा जा सकता है चार्ल्स एच कीटिंग, जूनियर द्वारा गंजा सामना वाला प्रवेश, जो बाद में था इस देश की बचत और रिन में दोखादडी के कई मामलों में पीडित आपदा इस सवाल को संबोधित करते हुए कि क्या कोई कनेक्शन मौझूद है 1.3 मिलियन के बीच उन्होंने पांच के अभियानों में योगदान दिया था अमेरिकी सीनेटर और उनकी ओर से संगिये के खिलाफ उनकी बाद की कारवाईया नियामकों ने जोर देकर कहा मैं सबसे सशक्त तरीके से कहना चाहता हूँ मुझे निश्चित रूप से ऐसी उम्मीद है जमीनी स्तर पर स्थानिय राजनीतिक संगठनों ने सीखा है अपने उम्मीद्वारों को पदपर बनाए रखने का मुखे तरीका यह है कि सुनिश्चित करें कि वे मतदात्ताओं को बहुत कम लाब प्रदान करते हैं परवरिश कई शहरों के हीलर्स अभी भी इस तरह से प्रभावी ढंग से काम करते हैं परंतु छोटे के लिए राजनीतिक समर्थन का व्यापार करने वाले आम नागरिक अकेले नहीं है व्यक्तिगत एहसान वन नाइन नाइन टू के राष्ट्रपती के प्रात्मिक अभियान के दोरान अभिनेत्री सैली केल रमैन से पूछा गया कि वह अपना नाम क्यों उधार दे रही हैं और डेमोक्रेटिक उम्मीदवार जेरी ब्राउन की उम्मीदवारी के लिए प्रयास उसके उत्तर बीस साल पहले मैंने दस दोस्तों से मुझे स्थानान तरित करने में मदद करने के लिए कहा था वह केवल वही था जो दिखा बेशक पारसपरिक्ता की शक्ती मर्चेंडाइजिंग में पाई जा सकती है शेत्र भी हालांकी संभावित उदाहरनों की संख्या बड़ी है आईए मुक्त नमूने से प्राप्त परिचित लोगों की एक जोड़ी की जाच करें के तोर पर विपनन तक्नीक नी शुल्क नमूने का एक लंबा और प्रभावी इतिहास है ज्यादातर मामलों में प्रासंगिक उत्पाद की एक छोटी राशी प्रदान की जाती है संभावित ग्राहकों को इसे आजमाने की अनुमती देने के घोशित उद्देशे के लिए यह देखने के लिए कि क्या वे इसे पसंद करते हैं और निश्चित रूप से यह एक वैध इच्छा है निर्मात्ता जनता को उत्पाद के गुनों के बारे में बताने के लिए एनिस नी शुल्क नमूने की सुंदर्ता हालांकि यह भी एक उपहार है और जैसे पारस्परिक्ता नियम संगलगन कर सकते हैं सच्चे जुजित्सु फैशन में प्रमोटर जो नी शुल्क नमूने देता है वह निहित प्राकृतिक रिनी बल को मुक्त कर सकता है एक उपहार में जबकी मासूमियत से केवल सूचित करने का इरादा है नियशुल्क नमूनों के लिए पसंदीदा स्थान सुप्रमार्केट है जहां ग्राहक पनीर की एक निश्चित किस्म के छोटे क्यूब्स अकसर प्रदान किये जाते हैं या मांस कोशिश करने के लिए बहुत से लोगों को के नमूने को स्वीकार करना मुश्किल लगता है हमेशा मुस्कुराते हुए परिचारक केवल दंग्रत खोदनी लोटा दो और चले जाओ इसके बजाए वे कुछ उत्पाद खरीदते हैं भले ही उन्हें पसंद नए आया हो यह विशेश रूप से अच्छी तरह से इस मार्केटिंग प्रक्रिया पर एक अत्यधिक प्रभावी बदलाव द्रहिडन पर में वेंस पैकार्ड द्वारा उध्रित मामले में यूरे का चितरन किया गया है इंडियाना सुप्रमार्केट ओपरेटर के SUADERS जिन्होंने एक आश्चरेजनक बिक्री की एक दिन में कुछ घंटों में एक हजार पॉंड पनीर निकाल कर पनीर और ग्राहकों को अपने लिए स्लाइस काटने के लिए आमंत्रित करना निशल्क नमू ने MV द्वारा नी शुलकन मूना रणनीती का एक अलग संसकरन उप्योग किया जाता है निगम एक तेजी से विकास करने वाली कमपनी जो निर्मान और वित्रन करती है के विशाल राष्ट्रिय नेट्वर्क में घरेलू और व्यक्तिगत देखभाल उतपाद डोर टू डोर पडोस की विक्री कमपनी जो से बढ़ी है एक बेसमें तरन ओप्रेशन कुछ साल पहले डेर अरब तक डॉलर वार्शिक विक्री व्यवसाय एक उपकरन में निहशुलक नमूने का उप्योग करता है बग कहा जाता है बग में एमवे का संग्रह होता है उतपाद, फरनीचर पॉलिश, डिटर्जिन्ट या शैंपू की बोतले, स्प्रे, डियोडो राइजर, कीट नाशक या विंडो क्लीनर के कंटेनर ले जाया गया विशेश रूप से डिजाइन की गई ट्रे या सिर्फ एक पॉलिएथाईल में ग्राहक के घर पर इन बै गोपनी एमवे करियर मैनुआल तब निर्देश देता है विक्रेता को ग्राहक के साथ बग छोड़ने के लिए 24, 48 या 72 घंटों के लिए उसके लिए किसी भी कीमत या दायत्व पर नहीं बस उसे बताएं कि आप चाहेंगे किवह कोशिश करे उत्पाद यह एक ऐसा प्रस्ताव है जिसे कोई मना नहीं कर सकता परीक्षन के अंत में अवदी के दोरान एमवे प्रतिनिधी वापस लोटता है और उनके लिए औरडर लेता है ग्राहक जिन उत्पादों को खरीदना चाहता है चूंकी कुछ ग्राहक ऐसे में उत्पाद कंटेनर में से किसी एक की समपूर्ण सामगरी का उप्योग करें थोड़े समय के बाद विक्रेता शेश उत्पाद ले सकता है लाइन के नीचे अगले संभावित ग्राहक को बग में भाग या सड़क के पार और फिर से प्रक्रिया शुरू करें एमवे के कई प्रतिनिधी आईवस के पास एक समय में अपने जिलों में कई बग घूम रहे हैं बेशक अब तक आप और मैं जानते हैं कि जिस ग्राहक ने स्विकार किया है टेड और इस्तेमाल किये गए बग उत्पादों को प्रभावित करने में वंस गया है पारस्परिक्ता का नियम ऐसे कई ग्राहक की भावना के लिए उपजते हैं विक्रेता के उन उत्पादों को ओर्डर करने का दायत्व जो उनके पास है कोशिश की और इस तरह आंशिक रूप से सेवन किया और जाहिर है अब तक एम जिस तरह से निगम जानता है कि मामला होना चाहिए यहां तक की एक कमपनी में एमवे के रूप में उत्कृष्ट विकास रिकॉर्ड के रूप में बग डिवाइस ने एक बनाया है बड़ी हलचल राजे वित्रकों द्वारा मूल कमपनी रिकॉर्ड को रिपोर्ट अ उलेखनिय प्रभाव अविश्वस्निय ऐसा उत्साह हमने कभी नहीं देखा उत्पाद है अविश्वस्निय गती से आगे बढ़ रहा है और हमने अभी शुरुआत ही की है स्थानिय वित्रकों ने बगस लिया और हमारे पास एक अविश्वस्निय था बिक्री में वृद्धी इलिनोई स्वित्रक से सबसे शांदार खुद्रा विचार हमारे पास कभी रहा है औस तन ग्राह को ने लगभग खरीदा बग की कुल राशी का आधा जब उठाया जाता है एक में शब्द जब्रदस्त हमने अपने पूरे में कभी कोई प्रतिक्रिया नहीं देखी इस तरह का संगठन मैसा चुसेट्स वित्रक से एमवे के वित्रक हत्व प्रभ है खुशी की बात है लेकिन फिर भी हत्व प्रभ बग की चौंकाने वाली शक्ती से बेशक अब तक आपको और मुझे नहीं होना चाहिए पारस्परिक्ता नियम विशुद रूप से पारस्परिक की कई स्थितियों को नियंत्रित करता है प्रकृती जहां ने तो पैसा और नहीं वानिजेक विनिमय जारी है प्रती से उपलब्ध विशाल बल का मेरा पसंदीदा चित्रन है प्रभाव का पारस्परिक हतियार ऐसी स्थिति से आता है एनिस यूरोपिय वैग्यानिक इबलई बेस फेल्ड एक जर्मन का विवरन प्रदान करते हैं प्रथम विश्व युद्ध के दोरान सैनिक सामने की पंक्तियों के बीच लेकिन सिंगल के लिए इतना मुश्किल नहीं था सैनिक को रेंगने और दुश्मन की खाई की स्थिति में खिसकने के लिए एनिस महान यूद्ध की सेनाओं के पास ऐसे विशेशगे थे जो नियमित रूप से कबजा करने के लिए ऐसा करते थे एक दुश्मन सैनिक जिसे फिर पूछताच के लिए वापस लाया जाएगा हमारे खाते के जर्मन विशेशगे ने अकसर सफलता पूर्वक पूरा किया था अतीत में इस तरह के मिशन और दूसरे पर भेजे गए थे एक बार फिर वह मोर्चों के बीच के शेत्र में कुशलता से बातचीत की और एक अकेले दुश्मन को चौनका दिया उसकी खाई में सैनिक पहले से नसोचा सिपाही जो खा रहा था समय आसानी से निरस्त्र कर दिया गया था भैभीत बंदी केवल एक तुपडे के साथ उसके हाथ में रोटी की फिर वह प्रदर्शन किया जो सबसे ज्यादा हो सकता था उनके जीवन का महत्व पूर्ण कारे उसने अपने शत्रु को कुछ रोटी दी तो अफ इस उपहार से जर्मन प्रभावित हुआ कि वह अपना गलत काम पूरा नहीं कर सका सायन वह अपने उपकार से मुकर गया और नोमैन सलेंद को फिर से पार कर गया अपने वरिष्ठों के क्रोध का सामना करने के लिए खाली हाथ पारस्परिक्ता की शक्ती के संबंध में समान रूप से सम्मोहक बिंदू आता है एक ऐसी महिला के खाते से जिसने उपहार देकर नहीं अपनी जान बचाई कबजा कर लिया सैनिक किया लेकिन एक उपहार और शक्तिशाली दायत्व से इंकार करके जो इसके साथ चला गया महिला डायने लुई की निवासी थी जोनस टाउन गोयाना नवंबर 1971 में जब इसके नेता जिम जोनस सभी निवासियों की सामुहिक आत्महत्या का आहवान किया जिनमें से अधिकांश ने अनुपालन किया पी लिया और जहर से भरे कूलेड की एक बालती से मर गया डायने लुई हालांकि जोनस के आदेश को खारिज कर दिया और उसे जोनस टाउन से बाहर कर दिया और जंगल में वह ऐसा करने की अपनी इच्छा का श्रेह उसे पहले देती है जरूरत पढ़ने पर उससे विशेश उपकार लेने से इंकार कर दिया वह बीमार होने पर उसके विशेश भोजन के प्रस्ताव को ठुकरा दिया क्योंकि मुझे पता था एक बाल उसने मुझे वे विशेश अधिकार दिये तो वह मेरे पास होगा मैं देना नहीं चाहता था उसे कुछ नहीं नियम बिन बुलाई रिन लागू करता है पहले हमने सुझाव दिया था कि पारसपरिक्ता नियम की शक्ती ऐसी है कि पहले हम पर एक एहसान करके अजीब नापसंद या दूसरों को नापसंद कर सकते हैं इस संभावना को बढ़ाएं कि हम उनके अनुरोधों में से एक का पालन करेंगे हाला कि नियम का एक और पहलू है उसकी शक्ती के अलावा वह अल होने वाली इस घटना को कम करता है एक और व्यक्ति एक भावना को ट्रिगर कर सकता है हमें एक बिन बुलाए उपकार करके रिन अग्रस्तता का याद रखे किनियम केवल यह कहता है कि हमें दूसरों को उनके द्वारा किये जाने वाले कारियों को प्रदान करना चाहिए हमें प्रदान किया है, हमारे पास जो कुछ है, उसके लिए हमें पूछने की आवश्यक्ता नहीं है चुकाने के लिए बाध्य महसूस करने के लिए प्राप्त किया उदाहरन के लिए विकलांग अमेरिकी वयोवरिद संगठन रिपोर्ट करता है कि इसकी सरल मेल अपील के लिए दान लगभग 18 प्रतिशत की प्रतिक्रिया दर पैदा करता है लेकिन जब मेलिंग में एक अवांचित उपहार भी शामिल है गम्यूक्त, व्यक्तिगत, विग्यापन ग्रेस लेबल, सफलता दर लगभग दो गुनी होकर 35 प्रतिशत हो जाती है यह नहीं यह कहने के लिए कि हम वापस लोटने के लिए दायत्व की एक मजबूत भावना महसूस नहीं कर सकते हैं एहसान हमने मांगा है सिर्फ इतना कि ऐसा अनुरोध जरूरी नहीं है हमारी रिन अग्रस्तिता उत्पन करते हैं यदि हम एक पल के लिए पारसपरिक्ता के सामाजिक उत्देशे के बारे में सोचते हैं नियम, हम देख सकते हैं कि ऐसा क्यों होना चाहिए करने के लिए नियम स्थापित किया गया था व्यक्तियों के बीच पारसपरिक संबंधों के विकास को बढ़ावा देना ताकि एक व्यक्ति बिना किसी डर के इस तरह के रिष्टे की शुरुआत कर सके नुकसान का यदि नियम उस उद्देशे की पूर्ती के लिए है तो एक बिन बुलाए पहला उपकार एक दायत्व बनाने की क्षमता होनी चाहिए याद करो यह भी कि पारसपरिक रिष्टे संस्कृतियों पर एक असाधारन लाब प्रदान करते हैं कि उन्हें बढ़ावा दे और इसके परिणाम स्वरूब उन पर मजबूत दबाव होगा सुनिश्चित करें की नियम अपने उद्देशे की पूर्ती करता है थोड़ा आश्चरे तो कि प्रभाव शाली फ्रांसीसी मानव विज्यानी मारसेल मौस का वर्णन करते हुए मानव संस्कृति में उपहार देने की प्रक्रिया के आसपास के सामाजिक दबाव कह सकते हैं देने का दायत्व है प्राप्त करने का दायत्व है और चुकाने का दायत्व हालंकी चुकाने का दायत्व पुनर्भुगतान का सार है प्रोसिटी नियम यह प्राप्त करने का दायत्व है जो नियम को इतना आसान बनाता है शोशन करने के लिए प्राप्त करने का दायत्व किसको चुनने की हमारी क्षमता को कम करता है हम रिनी होना चाहते हैं और उस शक्ती को दूसरों के हाथों में रखते हैं आई ये पहले के उदाहरणों की एक जोड़ी की पुन जांच करें ताकि यह समझ सकें की कैसे प्रक्रिया काम करती है सबसे पहले आई ये रेगन अधेयन पर लोटते हैं जहां हम पाते हैं की रफल टिक्टों की संख्या को दो गुना करने के लिए पक्षकारपुर जो से पीछा किया गया वह नहीं था जिसे उन्होंने अनुरोध किया था जो स्वेच्छा से था कमरा छोड़ दिया और एक कोक अपने लिए और एक कोक के साथ लोटा विशह एक भी विशह ऐसा नहीं था जिसने कोक को मना किया हो यह आसान है यह देखने के लिए कि जो के पक्ष को ठुकराना अजीब क्यों होता जो पहले ही अपना पैसा खर्च कर चुका था एक शीतल पे एक उप्यूक्त पक्ष था स्थिती खास कर जब से जो खुद एक था यह हो गया होता जो की विचारशील कारवाई को अस्वीकार करने के लिए असभे माना जाता है फिर भी पुन उस कोक की रसीद ने एक रिन अग्रस्तता उत्पन की जो स्वयं प्रकट हुई स्पष्ट रूप से जब जो ने कुछ हैफल टिकट बेचने की अपनी इच्छा की घोशना की सूचना यहां महत्वपूर्ण विश्मतास भी वास्तव में मुक्त विकल्प थे जो है उन्होंने प्रारंभिक उपकार का रूप चुना और उन्होंने का रूप चुना वापसी एहसान बेशक कोई कह सकता है कि विशय के पास विकल्प था जो कि दोनों प्रस्तावों को ना कहने के लिए लेकिन वे कठिन होते विकल्प किसी भी बिंदू पर ना कहने के लिए विशय की आवशेक्ता होती पारस्परिक विवस्था के पक्ष में प्राकृतिक सांस्कृतिक ताक्तों के खिलाफ जाने के लिए जिसमें जुजित्सु जो ने खुद को गठबंधन किया था जिस हद तक एक बार अवांचित उपकार भी प्राप्थ हो सकता है उत्पादन रिन अग्रस्तिता को उप्यूक्त रूप से सोलिसिटिंग तक्नीक में चित्रित किया गया है हरे कृष्णा सोसायटी हवाई अर्डे के व्यवस्थित अवलोकन के दोरान कृष्ण की रणनीती की याचना करते हुए मैंने कई तरह की प्रतिक्रियाएं दर्ज की है लक्षित व्यक्तियों से सबसे नियमित में से एक निम्नानुसार होता है हवा पूर्थ विजिटर एक व्यवसाई मान ले जल्दबाजी में साथ चल रहा है घनी आबादी वाले इलाके से होकर कृष्ण वकील के सामने कदम रखते हैं उसे और उसे एक फूल सौम पता है आदमी आश्चरे के साथ प्रतिक्रिया करता है इसे लेता है लगभग तुरंथ ही वह यह कहते हुए वापस देने की कोशिश करता है कि वह नहीं करता फूल चाहते हैं कृष्ण सदसे ने उत्तर दिया कि यह उनकी ओर से एक उपहार है कृष्ण समाज और वह है जो मनुशे को रखना है हाला कि एक दान समाज के अच्छे कारियों को आगे बढ़ाने के लिए सराहना की जाएगी फिर से लक्षित विरोध मुझे यह फूल नहीं चाहिए यहाँ ले लो और फिर से सॉलिसिटर ने मना कर दिया यह आपको हमारा उपहार है सर पर दिखाई देने वाला विरोध है व्यवसाई का चेहरा क्या उसे फूल रखना चाहिए और चले जाना चाहिए बदले में कुछ दिये बिना या उसे दबाव में आना चाहिए गहराई से निहित पारस परिक्ता नियम और योगदान प्रदान करते हैं द्वारा अब उनके चेहरे से लेकर उनके हावभाव तक द्वंद्व फैल गया है वह जुक जाता है अपने उपकार से ऐसा प्रतीत होता है कि मुक्त होने वाला है केवल खींचा जाने वाला है नियम के खींचाव से फिर से वापस एक बार फिर उसका शरीर जुक जाता है लेकिन इसका कोई उप्योग नहीं वह छूट नहीं सकता इस तीफे की मंजूरी के साथ उन्होंने मचली पकड़ी उसकी जेब और एक या दो डॉलर के साथ हाता है जिसे करिपा पूर्वक स्विकार किया जाता है अब वह स्वतंत्र रूप से चल सकता है और वह हात में उपहार करता है जब तक कि वह इन एक बेकार कंटेनर को काउंटर करता है जहां वह फूल फेंकता है विशुद रूप से दुर घटना से मुझे एक ऐसा द्रिश्य देखने को मिला जो दर्शाता है कि क्रिश्न अच्छी तरह से जानते हैं कि उनके उपहार कितनी बार अन जो लोग उन्हें प्राप्त करना चाहते हैं एक दिन बिताने के दौरान शिकागो के ओहरे इंटरनेशनल में एक याचना करने वाले क्रिश्ना समूह की सेवा कर रहे हैं कुछ साल पहले हवाई अड़े पर मैंने देखा कि समूह के सदस्यों में से एक होगा अकसर के इंद्रिय शेत्र को छोड़ दे और अधिक फूलों के साथ वापस आएं उसके साथियों को प्लाई करो जैसे ही हुआ, मैंने बस एक ब्रेक लेने का फैसला किया था जब वह अपने एक आपूर्ती मिशन पर जा रही थी कहीं नहीं हो ना जाओ, मैंने पीछा किया उसकी यात्रा एक कच्रा मार्ग बन गई वह चली गई क्रेश कैन से ट्रेश कैन तक ततकाल शेत्र से परे सभी को पुनेह प्राप्त करने के लिए जिन फूलों को क्रिश्न ने फेंका था उन्हें निशाना बनाया वह फिर बरामद फूलों के कैश के साथ बदल गया कुछ जिन्हें पुनर्नवीनी करन किया गया था कौन जानता है कि कितनी बार और उन्हें लाभप्रद होने के लिए वित्रित किया एक बार फिर पारस्परिक प्रक्रिया के माध्यम से साइकिल चलाई जो बात वास्तव में मुझे इस सब के बारे में प्रभावित किया था कि अधिकांश छोड़े गए फूल उन लोगों से दान लाया था जिन्होंने उन्हें फेंक दिया था एनिस पारस्परिक्ता नियम की प्रक्रिती ऐसी है कि एक उपहार इतना अवांचित है कि वह था पहले अवसर पर जेल जाना अभी भी प्रभाविता और शोशक दायत्व की भावना उत्पन करने के लिए बिन बुलाए उपहारों की क्षमता फिर से है क्रिश्न के अलावा विभिन संगटनों द्वारा माननेता प्राप्त है कितने कई बार हम में से प्रतेक को मिलके माध्यम से छोटे छोटे उपहार मिले हैं व्यक्तिगत इजड़ पता लेबल, ग्रीटिंग कार्ड, चाभी के छले, धर्मार्थ एजेंसियों से जो संगलगन नोट में धन की मांग करता है मुझे बस में पांच मिले हैं पिछले साल, विकलांग दिगगजों के समूहों से दो और अनिसे मिशनरी स्कूल या अस्पताल प्रतेक मामले में एक आम था साथ में संदेश में धागा जो सामान संगलगन थे संगठन से एक उपहार माना जाना था और कोई पैसा आई भेजने की इच्छा को भुगतान के रूप में नहीं बलकी वापसी के रूप में माना जाना चाहिए भिन जैसा की एक मिशनरी कारेकरम के पत्र में कहा गया है मुझे भेजे गए ग्रीटिंग कार्ड के पैकेट के लिए सीधे भुगतान नहीं किया जाना था के लिए कार्डों को मेर के बजाई उपहार के रूप में देखा जाना चाहिए चंदीस एक उपहार के बदले में एक मजबूत संस्कृतिक दबाव है यहां तक की एक अवांचित लेकिन अवांचित खरीदने का ऐसा कोई दबाव नहीं है वानिजेक उतपाद नियम अनुचित एक सचेंजों को ट्रिगर कर सकता है पारसपरिक्ता नियम की एक और विशेशता है जो इसे होने की अनुम्ती देती है लाब के लिए शोशन किया विरोधाभासी रूप से समान को बढ़ावा देने के लिए नियम विक्सित किया गया भागीदारों के बीच आदान प्रदान फिर भी इसका उपयोग निश्चित रूप से लाने के लिए किया जा सकता है असमान परिणाम नियम की मांग है कि एक प्रकार की कार्रवाई की जाए इसी तरह की कार्रवाई के साथ एक एहसान दूसरे एहसान के साथ मिलना है यह उपेक्षा के साथ नहीं मिलना चाहिए और निश्चित रूप से हमले के साथ नहीं लेकिन भीतर समान क्रिया सीमाउं काफी लची लेपन की अनुमती है ए छोटे प्रारंभिक पक्ष उप से सहमत होने के लिए दायत्व की भावना पैदा कर सकते हैं काफी बड़ा रिटर्न एहसान चुंकि जैसा की हम पहले ही देख चुके हैं नियम एक व्यक्ती को पहले रिनी की प्रकृती चुनने की अनुमती देता है और रिन रद्द करने की प्रकृती वापसी पक्ष हम आसानी से जोड़ तोड़ कर सकते हैं उन लोगों द्वारा अनुचित विनिमे में शामिल किया गया जो शोशन करना चाहते हैं नियम एक बार फिर हम सबूत के लिए रेगन प्रयोग की और रुख कर सकते हैं पुनेह उस अधेयन में सदसे ने कहा कि जो ने विश्यों के एक समूह को एक बोतल दी कोका कोला एक पहल उफार के रूप में और बाद में सभी विश्यों को कुछ खरीदने के लिए कहा उसके रफल टिक्टों में से 25 सेंट की दर से मेरे पास अब तक क्या नकारात्मक है उलेक करने के लिए चुना गया है कि अधेयन 1960 के दशक के अंत में किया गया था जब एक कूप की कीमत एक पैसा थी औसत विश्यों जिसे दिया गया था 10 प्रतिशत पेये ने जो के दो रैफल टिकट खरीदे हालांकि कुछ ने खरीदा साथ के रूप में कई भले ही हम औसत विशय को ही देखें हालांकि हम बता सकते हैं कि जो ने काफी डील की निवेश पर 500 प्रतिशत रिटर्न वास्तव में सम्मान जनक है लेकिन जो के मामले में 500 प्रतिशत प्रतिफल भी केवल 50 के बराबर था सेंट क्या पारस परिक्ता नियम सार्थक रूप से बड़े अंतर पैदा कर सकता है एक सचेंज किये गए एहसानों के आकार में सही परिस्थितियों में यह निश्चित रूप से कर सकते हैं उदाहरन के लिए मेरे चोर के एक छात्र का लेखा जो खा लें एक दिन याद करते हुए वह बुरी तरह याद करती है लगभग एक साल पहले मैं अपनी कार शुरू नहीं कर सका जब मैं वहा बैठा था पारकिंग में एक आदमी आया और अंत में कूदना शुरू कर दिया कार मैंने कहा धन्यवाद और उन्होंने कहा कि आपका स्वागत है जैसा वह था जाते हुए मैंने कहा कि अगर उसे कभी रुखने के लिए किसी एहसान की जरूरत हो इसके बारे में महीने बाद उस आदमी ने मेरा दर्वाजा खट-खटाया और उधार लेने को कहा मेरी कार दो घंटे के लिए जैसे उसकी दुकान में थी मुझे कुछ बाध्यता महसूस हुई ठके हुए लेकिन अनिश्चित क्योंकि कार बहुत नई थी और वह दिख रहा था बहुत छोटा बाद में मुझे पता चलाग कि वह कम उम्र का था और उसके पास नहीं था बीमा वैसे भी मैंने उसे कार उधार दी थी उन्होंने इसे कुल किया ऐसा कैसे हो सकता है कि एक बुद्धिमान युवती मान जाएगी अपनी नई कार को एक आभासी अजनभी और उस पर एक नौजवान को चालू करने के लिए क्योंकि उसने एक महीने पहले उस पर एक छोटा सा उपकार किया था या अधिक जीन वास्तव में ऐसा क्यों होना चाहिए कि छोटे पहले पक्ष अक्सर बड़े को प्रोच साहित करते हैं एहसान वापस करो एक महत्व पूर्ण कारण स्पष्ट रूप से अप्रिय की चिंता करता है रिन अग्रस्तता की भावना की विशेष्टा हम मेंसे अधिकांश लोग इसे अत्यधिक निराशाजनक पाते हैं दायत्व की स्थिती में रहने के लिए सहमत यह हम परभारी पढ़ता है और मंदियों को हटाना है इस भावना के स्रोट का पता लगाना मुश्किल नहीं है क्योंकि मानव सामाजिक व्यवस्था में पारस्परिक व्यवस्था बहुत महत्वपूर्ण है हमें देखने पर असहज होने के लिए वातानुकूलित किया गया है हम अगर दूसरे के प्रारंभिक पक्ष को वापस करने की आवश्यक्ता को धीरे धीरे अंदेखा करना था हम एक पारस्परिक अनुक्रम को मृत कर देगा और इसकी संभावना कम कर देगा कि हमारा उपकार भविशे में ऐसे उपकार करेगा न तो घटना समाज के सर्वोत्तम हित में है नतीज तन हमें से प्रशिक्षित किया जाता है बचपन से जगडना भावनात्मक रूप से दायत्व की काठी के नीचे के लिए अकेले इस कारण से हम एक बड़ा प्रदर्शन करने के लिए सहमत होने के इच्चुक हो सकते हैं हमें प्राप्त हुआ अनुग्रह केवल मनोवै ज्यानिक से खुद को मुक्त करने के लिए कर्ज का बोज लेकिन एक और कारण भी है एक व्यक्ति जो आरई आई का उलंगन करता है के अच्छे कृत्यों को वापस करने का प्रयास किये बिना स्वीकार करके प्रोसिटी नियम दूसरों को सामाजिक समूह द्वारा सक्री रूप से नापसंद किया जाता है अपवाद निश्चित रूप से तब होता है जब व्यक्ति को परिदी के कारणों से चुकौती करने से रोका जाता है स्थिती या क्षमता अधिकांश भाग के लिए हालांकि एक वास्तविक अरुची है उन व्यक्तियों के लिए जो पारस्परिक्ता के निर्देशों का पालन करने में विफल रहते हैं नियम मूचर और वेलशर बेहुदा लेबल हैं जिन्हें इमानदारी से किया जाना चाहिए त्याग दिया वे इतने अवांचनिय हैं कि हम कभी कभी सहमत होंगे उन्हें चक्मा देने के लिए असमान विनिमय सन्योजन में आंतरिक असुविधा की वास्तविक्ता और संभावना बाहरी शर्म के कारण भारी मनोवैग्यानिक कीमत चुकानी पड़ सकती है जब देखा इस लागत के आलोक में यह इतना हैरान करने वाला नहीं है कि हम अक्सर वापस दे देंगे पारस्परिक्ता के नाम पर हमें जितना मिला है उससे कहीं अधिक ऐसा भी नहीं है अजीब है जैसा की विश्व विद्याले में किये गए एक प्रयोग में दिखाया गया था पिटसबर्ग के लोग अक्सर एक आवशेक एहसान मांगने से बचेंगे यदी वे चुकाने की स्थिती में नहीं होगा मनोवै ग्यानिक लागत बस हो सकती है भौतिक हानी से अधिक है अन्य प्रकार के नुकसान का जोखिम भी लोगों को इसके लिए राजी कर सकता है कुछ उपहारों और लाबों को अस्वीकार करें महिलाएं अक्सर टिपणी करती है दायित्व की असहज भावनावे के एहसान वापस करने के लिए महसूस कर सकते है एक आदमी जिसने उन्हें एक महंगा उपहार दिया है या एक महंगे के लिए भुगतान किया है यहां तक की एक पे की कीमत जितनी चोटी चीज भी पैदा कर सकती है कर्ज की भावना मेरी एक कक्षा में एक छात्र ने इसे काफी व्यक्त किया सपश्ट रूप से एक पेपर में उसने लिखा कठिन तरीके से सीखने के बाद मैं अब नहीं हूँ एक क्लब में मिलने वाले लड़के को मेरे पे खरीदने दें क्योंकि मुझे इन में से कोई भी नहीं चाहिए हमें यह महसूस करने के लिए कि मैं यह उन रूप से बाद्य हूँ शोध से पता चलता है कि वहा है उसकी चिंता का आधार यदि उनके लिए स्वय भुगतान करने के बजाए एक महिला एक आदमी को उसके पे खरीदने की अनुमती देता है उसे तुरंट आंका जाता है दोनों द्वारा पुरुष और महिला उसके लिए अधिक यह उन रूप से उपलब्ध है पारस्परिक रियायते किसी को पाने के लिए पारस्परिक तानियम को नियोजित करने का दूसरा तरीका है एक अनुरोध का पालन करें यह कि प्रतेक्ष मार्ग से अधिक सूक्षम है उस व्यक्ति को एक एहसान प्रदान करना और फिर बदले में एक मांगना फिर भी कुछ मायनों में यह सीधे सीधे की तुलना में अधिक विनाशकारी रूप से प्रभावी है वार्ग द्रिष्टि कुण कुछ साल पहले मेरे पास एक व्यक्तिगत अनुभव था जिसने मुझे दिया था यह अनुपालन तक्नीक कितनी अच्छी तरह काम करती है इसका प्रतेक्ष प्रमान मैं सड़क पर चल रहा था जब एक ग्यारह ने मुझसे संपर्ट किया या बारह साल का लड़का के हिसाब से कोई खरीदना चाहता हूँ चुँकि मैं शनिवार की शाम बिताना चाहता था इसलिए अंतिम स्थानों में से एक था बोई स्काउट्स के साथ मैंने मना कर दिया ठीक है उन्होंने कहा यदि आप नहीं चाहते हैं कोई भी टिकट खरीदें हमारे कुछ बड़े चौकलेट बार खरीदने के बारे में क्या वे केवल एक डॉलर प्रतेक है मैंने एक जोड़ा खरीदा और तुरंद एहसास हुआ कि कुछ उलेखनिय हुआ था मुझे पता था कि ऐसा होना चाहिए क्योंकि A. मुझे चौकलेट बार पसंद नहीं है B. मुझे डॉलर पसंद है C. मैं था अपने दो चौकलेट बार के साथ वहा खड़ा था और D. वह चल रहा था मेरे दो डॉलर के साथ वास्तव में क्या हुआ था यह समझने की कोशिश करने के लिए मैं अपने कार्याले गया और मेरे शोध सहायकों की एक बैठक बुलाई स्थिती की चर्चा में हमने यह देखना शुरू किया कि कैसे पारस्परिक्ता नियम को माई में फनसाया गया था कैंडी बार खरीदने के अनुरोध का अनुपालन सामान्य नियम कहते हैं कि एक व्यक्ती जो हमारे प्रती एक निश्चित तरीके से कारे करता है वह हकदार है समान वापसी का रवाई हम पहले ही देख चुके हैं कि इसका एक परिणाम नियम हमें प्राप्त किये गए एहसानों को चुकाने का दायत्व है एक और नियम का परिणाम हालांकि एक रियायत करने का दायत्व है किसी के लिए जिसने हमें रियायत दी है मेरे शोध समूह के रूप में इसके बारे में सोचा हमने महसूस किया कि वास्तव में बोई स्काउट की स्थिती थी, मुझे अंदर रखा था, उनका अनुरोध है कि मैं कुछ एक डॉलर की चोकलेट खरीदूं, उसकी ओर से रियायत के रूप में सलाखों को रखा गया था, वह था, उनके अनुरोध से पीछे हटने के रूप में प्रस्तुत किया गया कि मैं कु चुके हैं, एक ऐसी धार ना थी, सायन, जब वह बदल गया तो मैं गैर अनुपालक से आग्याकारी में बदल गया, एक छोटे से अनुरोध के लिए एक बड़ा, भले ही मुझे वास्तव में कोई दिल चस्पी नहीं थी, या तो उन चीजों में से जो उसने पेश की थी, यह इस बात का एक उत्कृष्ट उदाहरन था कि स्वचालित प्रभाव का हतियार कैसे हो सकता है, अपनी शक्ती के साथ अनुपालन अनुरोध का संचार करें, मुझे खरीदने के लिए ले जाया गया था, वस्तु के प्रती किसी अनुकूल भावना के कारण नहीं, बलकि, क्योंकि खरीद अनुरोध इस तरह से प्रस्तुत किया गया था जो आकरशित हुआ, पारस्परिक्ता नियम से बल, कोई फर्क नहीं पढ़ता था कि मुझे पसंद नहीं है, चोकलेट के बार, बोई स्काउट ने मुझे एक रियायत दी थी, क्लिक करें, और, वर, मैंने कामलों में सभी लोगों पर, प्रभाव के हतियारों में से कोई भी नहीं, इस पुस्तक में पक्षिय वह मजबूत है, हाला कि मेरे विनिमय में, बोई स्काउट, मुझे अंदर छोडने की प्रवरित्ती पर्याप्त रूप से शक्तिशाली थी, अवांचित और अधिक कीमत वाली कैंडी बार की एक जोड़ी का रहसे में कब जा, मुझे रियायत का बदला लेने के लिए दबाव क्यों महसूस करना चाहिए, उत्तर, समाज के प्रती इस तरह की प्रवरित्ती के लाब में एक बार फिर ठिकी हुई है, यह अंदर है, किसी भी मानव समुआ के हितों क के लिए उसके सदसे एक साथ काम कर रहे हैं, सामाने लक्षियों की प्राप्ती के लिए, हालांकि कई सामाजिक में प्रतिभागियों की बातचीत आवशेक्ताओं और मांगों के साथ शुरू होती है, जो एक दूसरे के लिए अस्वी कारे हैं, इस प्रकार समाज को व्यव किया जाता है कि समझोते को बढ़ावा देना, पारस्परिक रियायत ऐसी एक महत्व पूर्ण प्रक्रिया है, यूरे, पारस्परिक नियम दो तरह से पारस्परिक रियायत लाता है, पहला स्पष्ट है, यह पहले से बने कौन के प्राप्त करता पर दबाव डालता है, तरह से जवाब देने के लिए सत्र, दूसरा, जबकि इतना स्पष्ट नहीं है, मुख्य रूप से है, जरूरी, जैसे एहसान, उपहर या सहायता के मामले में करने का दायत्व, एक रियायत का आदान प्रदान सामाजिक रूप से वांचनिय के निर्मान को प्रोचसाहित करता है, यह सुनिश्चित करके व्यवस्था करें कि ऐसी व्यवस्था शुरू करने की इच्छा रखने वाला कोई भी व्यक्ती का शोशन नहीं होगा, आखिर, अगर कोई सामाजिक दायत्व नहीं थे, रियायत का बदला लेने के लिए, पहला बलिदान कौन करना चाहेगा, ऐसा क करने के लिए कुछ छोडने और कुछ नपाने का जोखिम उठाना होगा, वापस, हालांकि इस नियम के प्रभावी होने से हम पहला बनाने में सुरक्षित महसूस कर सकते हैं, हमारे साथी के लिए बलिदान, जो एक वापसी बलिदान देने के लिए बाध्य है, क्योंकि पा तकनीक एक सरल है, जिसे हम कह सकते हैं, अस्वी करिती फिर पीछे हटने की तकनीक, मान लीजिए आप चाहते हैं, कि मैं इसके लिए सहमत हो जाऊं, एक निश्चित अनुरोध, अपने अवसरों को बढ़ाने का एक तरीका सबसे पहले होगा, मुझसे एक बड़ा पी है, बशर्तिक की आपने अपनी संग्रचना की है, अनुरोध कुशलता से, मुझे आपके दूसरे अनुरोध को रियायत के रूप में देखना चाहिए, मेरे लिए और मेरी खुद की रियायत के साथ जवाब देने के लिए इच्चुक महसूस करना चाहिए, केवल एक ही मैं तुरंत अपने लिए खोलूंगा अनुपालन, आपका दूसरा अनुरोध, क्या इसी तरह बॉइ स्काउट ने मुझे अपनी कैंडी बार खरीदने के लिए कहा था, उसका था, पांच डॉलर के अनुरोध से एक डॉलर के अनुरोध से पीछे हटना एक कृत्रिम, एक जिसे जानबूज कर कैंडी बार बेचने के लिए डिजाइन किया गया था, एक के रूप में जिसके पास है, फिर भी मैंने अपना पहला स्काउट मेरिट बैज छोड़ने से इनकार कर दिया, मैं वास्तव में, उमीद ना करो, लेकिन बड़े अनुरोध फिर छोटे अनु किया जा सकता है, और किया जाएगा, कुछ लोगों द्वारा अपना रास्ता पाने के लिए, आईए पहले देखें कि यह कैसे है, एक विश्वसनिय अनुपालन उपकरन के रूप में रन्नीती का उप्योग किया जा सकता है, बाद में हम देखेंगे कि कैसे, यह पहले से ही इस्तेमाल किया जा रहा है, अन्त में हम अलपग्यात जोड़ी की ओर मुड सकते हैं, तकनीक की विशेष्टाएं जो इसे सबसे व्यापक रूप से प्रभावित करने वालों में से एक बनाती है, संभावित अनुपालन रन्नीती उपलब्ध है, याद रखें कि बोई स्का सबूत खाने के लिए, असल में हमने और किया, उस से जादा, हमने इसकी प्रभावशीलता का परेक्षन करने के लिए एक प्रयोग तयार किया है, एक बड़े प्रारंभिक पुन के बाद वांचित अनुरोध पर जाने की प्रक्रिया, खोज से इनकार कर दिया था, संचालन में हमारे दो प्रात्मिक उद्देशे थे, प्रयोग, सबसे पहले हम यह देखना चाहते थे कि क्या यह प्रक्रिया काम करती है, मेरे अलावा लोगों पर, यानि यह निश्चित रूप से लग रहा था कि रन्नीती थी, दिन में पहले मुझ पर आजमाय जाने पर काफी काम करती है, लोगों को अनुपालन प्राप्त करने के लिए इसे एक उप्योगी प्रक्रिया बनाने के लिए, यदि ऐसा है, तो निश्चित रूप से भविशे में जागरूख होने के लिए कुछ होगा, अधेयन करने का हमारा दूसरा कारण यह निर्धारित करना थ कि कैसे, एक शक्तिशाली अनुपालन उपकरन तकनीक थी, क्या यह ला सकता है, वास्तव में बड़े अनुरोध का अनुपालन, दूसरे शब्दों में, किया, छोटा अनुरोध जिसके लिए अनुरोध करता पीछे हट गया है, उसे एक छोटा पुन अनुरोध करना होगा खोज, अगर तकनीक के प्रभावी होने के कारण के बारे में हमारी सोच, सही था, दूसरा अनुरोध वास्तव में छोटा नहीं होना चाहिए था, यह केवल, प्रारंभिक की तुलना में छोटा होना चाहिए, यह हमारा संदेह था कि, अनुरोध करता के बड़े से छोटे पक्ष में पीछे हटने के बारे में महत्वपूर्ण बात, एक रियायत के रूप में इसकी उपस्थिती थी, तो दूसरा अनुरोध हो सकता है, वस्तुनिष्ठ रूप से बड़ा, जब तक कि यह पहले पुन से छोटा था, खोज और तकनीक अभी भी काम करेगी, थोड़ सोचने के बाद, हमने एक अनुरोध पर तकनीक को आजमाने का फैसला किया, कि हमें लगा कि कुछ लोग प्रदर्शन करने के लिए सहमत होंगे, प्रतिनिधी के रूप में प्रस्तुत करना, काउंटी यूथ काउंसलिंग प्रोग्राम के तहित, हमने कॉलेज से संपर्ट क परिसर में घूमते हुए छात्रों ने पूछा कि क्या वे इसके लिए तैयार होंगे, चिडिया घर की एक दिन की यात्रा पर किशोर अपराधियों के एक समूह की निगरानी करें, एनिस, अनपेक्षित किशोर अपराधियों के एक समूह के लिए जिम्मेदार होने का के सारवजनिक स्थान पर घंटों तक उम्र का हवाला देना शायद ही कोई आमंतरन था। इन छात्रों के लिए एक जैसा कि हमें उम्मीद थी विशाल बहुमत 83 प्रतिशत मना कर दिया। फिर भी हमने एक समान नमूने से बहुत अलग परिणाम प्राप्त किये। कॉलेज के चात्रों से जिनसे एक ही सवाल पूछा गया था। अंतर इससे पहले कि हम उन्हें अवैतनिक संग्रक्षत के रूप में सेवा करने के लिए आमंतरित करें। चिडियाघर की यात्रा हमने उनसे और भी बड़ा उपकार करने के लिए कहा दो घंटे बिताने के लिए। प्र कि हमने छोटा चिडियाघर यात्रा अनुरोध किया। चिडियाघर यात्रा प्रस्तूत करके हमारे प्रारंभिक अनुरोध से पीछे हटने के रूप में हमारी सफलता दर नाट किये रूप से बढ़ी। समान रूप से तीन गुना ज्यादा चात्र इस तरह पहुंचे। चिडियागर के संग्रक्षक के रूप में सेवा करने के लिए स्वेच्छा से, आश्वस्त रहे की अनुपालन के प्रतिशत को तीन गुना करने में सक्षम कोई भी रणनी थी, एक परियाप्त अनुरोध के साथ हमारे में 17 प्रतिशत से 50 प्रतिशत तक, प्रयोग को अकसर व वास्तव में जीतने की उम्मीद नहीं करते हैं, लेकिन से, जिसके लिए वेधिजाइन की गई प्रतिशत होने वाली रियायतों की एक श्रिंखला में पीछे हट सकते हैं, विरोधी पक्ष्ट से वास्तविक रियायते प्राप्त करें, दिखाई देगा, तब प्रारंभिक अनुरोध जितना बड़ा होगा, प्रक्रिया उतनी ही प्रभावी होगी, क्योंकि ब्रामक रियायतों के लिए अधिक जगह उपलब्ध होगी, यह है, हाला कि केवल एक बिंदु तक ही सठ है, बारैलान यूनी में किया गया शोध, इजराइल में अस्वी करिती फिर पीछ पीछे हटने की तकनीक से पता चलता है, कि यदि मांगों का पहला सेट इतना चरम है, कि इसे अनुचित के रूप में देखा जा सकता है, रननीती उल्टा, ऐसे मामलों में जिस पार्टी ने हद कर दी है, पहले अनुरोध को अच्छे विश्वास में सौदे बाजी के रू पारस्परिक नहीं है, वास्तव में प्रतिभाशाली नेगो, तो वह है जिसकी प्रारंबिक स्थिती अनुमती देने के लिए पर्याप्त रूप से अतिरंजित है, पारस्परिक रियायतों की एक श्रिंखला के लिए जो एक वांचनिय अंतिम प्रस्ताव देगा, ग्रांट टिंकर और गैरी मार्शल के रूप में इस कला के अपने निगो में उस्ताध हैं नेटवर्क सेंसर के साथ संबंध टीवी गाइड के साथ एक स्पष्ट साक्षातकार में लेखक ढेक रसेल दोनों ने स्वीकार किया की जानबूज कर पंक्तियों को सम्मिलित करना स्क्रिप्ट जो एक सेंसर को कुलहाडी मारने के लिए निश्चित है ताकि वे फिर से पीछे हट सकें वे लाइने जिन्हें वे वास्तव में शामिल करना चाहते थे मार्शल विशेश रूप से सक्रिय दिखाई देता है इस संबंध में उदाहरन के लिए रसेल के निमनलिखित उद्धरनों पर विचार करें लेक लेकिन मार्शल नकेवल अपनी चालों को स्वीकार करता है वह इसमें रहस्योद घाटन करता है उन्हें उनके ततकालीन, ट्रोप्रेटेड लावर्न और शरली के एक एपिसोड पर श्रिंग खला उदाहरन के लिए वे कहते हैं हमारे पास एक ऐसी स्थिती थी जहां स्क्विगी का अपने अपार्टमेंट से बाहर निकलने और उपर कुछ लड़कियों से मिलने की हडबड़ी में वह कहता है, क्या तुम मेरी वासना खोने से पहले जल्दी करोगी, लेकिन लिपी में हम कुछ और मजबूत करते हैं, यह जानकर किस सेंसर कट जाएगा यह उन्होंने किया, तो हमने मासूमियत से पूछा, ठीक है, कैसे, लूज माए, के बारे में हवस यह अच्छा है, उन्होंने कहा कभी कभी आपको, टीम, पर जाना होगा पिछडा पी डेज सीरीज में, सेंसर्शिप की सबसे बड़ी लड़ाई खत्म हो गई थी हम शब्द को साथ बार में रखते हैं, उमीद करते हैं, कि वे चह काट देंगे और एक रखो, वो कर गया काम हमने फिर से उसी पैटर्न का इस्तेमाल किया शब्द, गर्भवती मैंने रिजेक्शन फे रिट्रीट तकनीक का एक और रूप देखा डोर टू डोर विक्री संचालन की मेरी जंच ये संगठन, रन्नीती के कम इंजीनियर, अधिक अवसरवादी संचकरन का इस्तेमाल किया का, बेशक, एक डोर टू डोर विक्रेता के लिए सबसे महत्व पूर्ण लक्षे है विक्री करना हालांकि, प्रतेक कंपनी के प्रशिक्षन का रेक्रम मैंने जांच की इस बात पर जोर दियाक की दूसरा महत्व पूर्ण लक्षे प्राप्त करना था संभावनाओं से रेफरल के नाम, मित्र, संबंधी या पडोसी जिन पर हम कॉल कर सकते थे कई कारणों से हम में चर्चा करेंगे अध्याय फाइव, सफल डोर टू डोर बिक्री का प्रतिशत बढ़ता है प्रभावशाली धंग से जब बिक्री ओपरेटर के नाम का उलेक करने में सक्षम होता है परिचित व्यक्ती जिसने बिक्री यात्रा की, अनुशनसिद, की थी एक बिक्री प्रशिक्षू के रूप में मुझे कभी नहीं सिखाया गया था कि बिक्री पिच को मना कर दिया जाए कि मैं फिर रेफरल के अनुरोध के लिए पीछे हट सकता हूँ ऐसे कई प्रो ग्राम, हालांकि मुझे इस अवसर का लाब उठाने के लिए प्रशिक्षित किया गया था ग्राहक के खरीद से इनकार करने पर सुरक्षित रेफरल की पेशकर्श ठीक है, अगर यह है आपको लगता है कि विश्वकोश का एक अच्छा सेट इस पर आपके लिए सही नहीं है समय, शायद आप मुझे कुछ अन्य लोगों के नाम देकर मेरी मदद कर सकते हैं जो हमारी कमपनी के शांदार ओफर का लाब उठाना चाहें क्या? क्या आप इन में से कुछ लोगों के नाम होंगे जिन्हें आप जानते हैं कई भारतिये, VID, UALS जो अन्य था अपने दोस्तों को उच्छ दबाव के अधीन नहीं करेंगे बिकरी प्रस्तोती अनुरोध होने पर रेफरल की आपूर्ती करने के लिए सहमत होती है एक खरीद अनुरोध से रियायत के रूप में प्रस्तोत किया गया है जो उन्होंने अभी अभी फिर से किया है जुडा हुआ हम पहले ही अस्वीकृती की सफलता के एक कारण पर चर्चा कर चुके हैं ततकालीन रिट्रीट तकनीक पारस्परिक्ता नियम का समावेश इस बड़े फिर छोटे अनुरोध की रननीती अन्य की एक जोड़ी के लिए प्रभावी है कारण भी पहला अवधारनात्मक विप्रीच सिध्धान्त की चिंता करता है हम अध्यायवन मेर सामने आया उस सिध्धान्त के लिए जिम्मेदार है अन्य के बीच चीजें एक आदमी की स्वेटर पर अधिक पैसा खर्च करने की प्रवरित्ती निम्नली खित है पहले की तुलना में एक सूट की खरीद को कम करना के संपर्क में आने के बाद बड़ी वस्तु की कीमत, कम खर्चीली की कीमत छोटी दिखाई देती है तुलना से उसी तरह बड़े फिर छोटे अनुरोध समर्थक सीडर छोटा अनुरोध करके कंट्रास्ट सिधान्त का उपयोग करता है बड़े वाले की तुलना में और भी छोटे दिखें अगर मैं चाहता हूँ कि आप मुझे पांच डॉलर उधार दो, मैं इसे पहले एक छोटे अनुरोध की तरह बना सकता हूँ आप मुझे दस डॉलर उधार देने के लिए कह रहे हैं इस युक्ती की सुन्दर्ता में से एक है कि पहले दस डॉलर का अनुरोध करके और फिर पांच डॉलर पर वापस आकर आई पारस्परिकता नियम के बल को एक साथ लगाया होगा और विप्रीत सिध्धांत इतना ही नहीं मेरा पांच डॉलर का अनुरोध देखा जाएगा पारस्परिक रूप से दी जाने वाली रियायत के रूप में यह आपको एक छोटे की तरह भी दिखेगी अनुरोध की तुलना में अगर मैंने अभी इसके लिए सीधे कहा था सन्योजन में पारस्परिकता और अवधारनात्मक विप्रीत्ता के प्रभाव एक भयानक शक्तिशाली शक्ति पेश कर सकता है अस्वीकृती में सन्निहिद फिर पीछे हटने का करम उनकी सन्यूक्त उर्जा वास्तव में सक्षम है आश्चरेजनक प्रभाव यह मेरी भावना है कि वे केवल वास्तव में प्रदान करते हैं हमारी सबसे चौंकाने वाली राजनीतिक कारवायों में से एक की प्रशनसनिय व्याक्या समय डेमोक्रेटिक के वाटरगेट कारयालियों में सेंड लगाने का निरने राश्ट्रिय समिती जिसने रिचर्ड निकसन के राश्ट्रपती पद को बरबाद कर दिया उस निरने में भाग लेने वालों में से एक जेब स्टु आर्ट मैड रूडर पहली बार यह सुनकर की वाटरगेट चोरों को पकड़ लिया गया था ने जवाब दिया उचित विस्मय हम इतने मूर्ख कैसे हो सकते थे में कर्म कैसे यह समझने के लिए कि यह कितने बीमार लोगों के लिए एक विचार था निक्सन प्रशासन ब्रेक कैन करने के लिए समीक्षा करना आवशेक है कुछ तथे यह विचार जी गोर्डन लेड़ी का था जो बुद्धी के प्रभारी थे अधेक्ष के पुनर निर्वाचन के लिए समिती के लिए जनसभास भासंचालन ENT, CRP लेड़ी ने प्रशासन के बीच ख्याती प्राप्त कर ली थी एक परत के रूप में उच्च अप और इसके बारे में प्रशन थे उसकी स्थिर्ता और निर्ने लेड़ी का प्रस्ताव बेहद महंगा था जिसके लिए 2500 के बजट की आवशेक्ता थी अपराप्ते नकदी में मार्च के अंत में जबकी बैठक में प्रस्ताव को मंजूरी दी गई थी CRP निदेशक, जोन मिशेल और उनके सहायक मैगरूडर और फ्रेडर IC के LARUE, नवंबर के चुनाव में निकसन की जीत के लिए द्रिश्टिकुंग उज़वल नहीं हो सकता था एडमंड मुस्की, एक मात्र घोशित जल्दी चुनाव कराने वाले उम्मीद्वार ने दिया था अध्यक्षपद को बेदखल करने का मौका E&T ने प्राइमरी में खराब प्रदर्शन किया था यह बहुत अच्छा लग रहा था जैसे सबसे हारे हुए उम्मीद्वार जोर्ज मैक गवर्न अपनी जीत हासिल करेंगे पार्टी का नामांकन एक रिपब्लिकन जीत सुनिश्चित लग रही थी ब्रेकईन योजना अपने आप में एक अत्यधिक जोखिम भरा ओप्रेशन था जिसके लिए निम्न की आवशेक्ता होती है दस पुरुषों की भागीदारी और विवे डेमोक्रेटिक नेशनल कमेटी और उसके अध्यक्ष लोरेंस ओब्रायन जिसका वाटरगेट कारियाले में सेंधमारी और बगावत की जानी थी मौजूदा राष्ट्रपती को हराने के लिए पर्याप्थानिकारक जानकारी नहीं थी पहचान नहीं उन्हें कोई मिलने की संभावना थी जब तक की प्रशासन ने नहीं किया कुछ बहुत बहुत मूर्क उपरोक्त कारणों की स्पष्ट सलाह के बावजूद महेंगा एक ऐसे व्यक्ती का चंचल वेर्थ और संभावित रूप से विपत्ति पूर्ण प्रस्ताव जिसका निर्ने संदिक्ध होने के लिए जाना जाता था अनुमोदित किया गया था यह कैसे हो सकता है मिशेल और मैडरूडर की प्राप्ती के बुद्धिमान पुरुष बने कुछ बहुत ही मूर्क खता से करेंगे शायद इसका उत्तर में है अलपचर्चित तथे उन्होंने जिस 2500 की योजना को मंजूरी दी वह लेड़ी की नहीं थी पहला प्रस्ताव वास्तव में यह उनकी ओर से एक महत्वपूर्ण रियायत का प्रतिनिधित्व करता है पहले के दो प्रस्तावों से विशाल अनुपात में इनमें से पहला दो महीने पहले मिशेल मैडरूडर के साथ बैठक में बनाई गई योजनाए और जोन डीन ने आई मिलियन के एक कारेकरम का वर्नन किया जिसमें शामिल था इसके अतिरिक्त है वाटरगेट की बगिंग के लिए एक विशेश रूप से सुसजजित संचार चेस प्लेन, ब्रेकईन, अपहरन और लूट पार्ट करने वाले दस्ते और एक नौका डेमोक्रेटिक राजनेताओं को ब्लेकमेल करने के लिए उच्च श्रेनी की कॉल गर्ल की विशेश था दूसरी लिड़ी योजना, एक सप्ताह बाद मिशेल के उसी समूह को प्रस्तुत की गई मैड्रूडर और डीन ने कुछ कारेकरम को समाप्त कर दिया और कम कर दिया डॉलर फाइव जीरो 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 की लागत इन प्रारंभिक प्रस्तावों को अस्वीकार किये जाने के बाद ही मिशेल ने कहा कि लिडडी ने अपनी नंगेहडगियों को डॉलर टू फाइव जीरो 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 की योजना प्रस्तुत की इस उदाहरन में मिशेल, मैड्रूडर और फ्रेडरिक लारू को इस समय, योजना अभी भी मूर खतापूर्ण लेकिन पिछले वाले की तुलना में कम को मंजूरी दी गई थी क्या ऐसा हो सकता है कि मैं एक लंबे समय से पागल और जोण मिशेल एक कठूर और चतूर राजनेता हो सकता है कि दोनों को इतनी आसानी से बदल दिया गया हो एक ही अनुपालन रननीती द्वारा खराब सौदे आई एक बोई स्काउट द्वारा कैंडी बेचने वाला और वह राजनीतिक आपदा बेचने वाले व्यक्ती द्वारा अगर हम जेब मैड रोडर की गवाही की जांच करते हैं जिसे ज्यादातर लोग मानते हैं वाटरगेट जांच करताओं का सबसे वफादार खाता प्रदान करने के लिए महत्वपूर्ण बैठक जिस पर अन्ततह लिड़ी की योजना को स्विकार कर लिया गया वहा है कुछ शिक्षाप्रद सुराग सबसे पहले मैं ग्रूडर रिपोर्ट करता है कि कोई भी कंकन नहीं था पूरी तरह से परियोजना से अभिभूत लेकिन ग्रैंड में शुरू करने के बाद डॉलर वन मिलियन की राशी हमने सोचा था कि शायद डॉलर टू फाइव जीरो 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 एक होगा हम उसे बिना कुछ लिए भेजने से हिचक रहे थे मिशेल यह महसूस कर रही थी कि हमें लेड़ी को थोड़ा छोड़ देना चाहिए कुछ इस पर यह कहने के अर्थ में हस्ताक्षर किये ठीक है चलो उसे देते हैं एक मिलियन डॉलर का एक चौथाई और देखते हैं कि वह क्या लेकर आ सकता है लिड़ी के शुरुआती चरम अनुरोधों के संदर्भ में ऐसा लगता है कि एक मिलियन डॉलर का चौथाई हिस्सा थोड़ा सा कुछ हो गया था वापसी रियायत के रूप में छोड़ दिया पश्च दरिष्टी द्वारा प्रदान की गई स्पश्टता के साथ मा गुरूडर ने लिड़ी के दरिष्टी कों को संक्षेप में एक उदाहरन के रूप में याद किया है रिजेक्शन फे रिट्रीक तकनीक जैसा मैंने कभी सुना है यदि उसने किया होता शुरू में हमारे पास आये और कहा मेरे पास सेंधमारी करने की योजना है और वाइरटेप लेरी ओब्रायन के कार्याले हमने इस विचार को खारिज कर दिया होगा हाथ इसके बजाए वह अपनी विस्तरित कॉल गर्ल अपहरन के साथ हमारे पास आया पिंग मगिंग तोड़ फोड़ वाइर टैपिंग योजना उसने मांगा था पूरी रोटी जब वह आधे या यहां तक की एक के लिए बसने के लिए काफी संतुष्ट था त्रिमास यह भी शिक्षाप्रद है की हाला की उसने अंततर अपने बॉस के लिए टाल दिया निर्नय समूह के केवल एक सदसे फ्रेडरिक लारू ने विक्त किया प्रस्ताव का कोई सीधा विरोध स्पष्ट सामान्य के साथ कह रहे हैं भावना मुझे नहीं लगता की यह जोखिम के लायक है उसने सोचा होगा की क्यों उनके सहयोगियों मिशेल और मैडरूडर ने अपना द्रिष्टिकों साज़ा नहीं किया का बेशक एले आर्यूई और अन्य के बीच कई अंतर हो सकते हैं दो पुरूश जिनके बारे में उनकी अलग अलग राय हो सकती है लेड़ी की योजना की उप्यूक्तता लेकिन एक बाहर खड़ा है तीन में से केवल एले आर्यूई पिछली दो बैठकों में मौझूद नहीं था जहां लेड़ी अपने बहुत अधिक महत्वाक कांक्षी कारेक्रमों की रूप रेखा तयार की थी शायद तब केवल एले आर्यूई कलंकर के तीसरे प्रस्ताव को देखने में सक्षम था की यह था और पारस्परिक्ता और अवधारनात्मक से अप्रभावित निश्पक्ष रूप से प्रतिक्रिया करने के लिए दूसरों पर कारे करने वाली विप्रीत शक्तिया कुछ समय पहले हमने कहा था कि Rejection for Retreat तकनीक में पारस्परिक्ता नियम के अलावा इसमें काम करने वाले अन्यकारकों की एक जोड़ी करिपादरिष्टी हम उन कारकों में से पहले पर चर्चा कर चुके हैं धारना तुल कंट्रास्ट सिध्धान्त तकनीक का अतिरिक्त लाब है वास्तव में एक मनोवेग्यानिक सिध्धान्त नहीं है जैसा कि अन्यदो के मामले में है कारक यह अनुरोध अनुकरम की विशुद रूप से संग्रचनात्मत विशेश्टा है आईए एक बार फिर से कहें कि मैं आपसे पांच डॉलर उधार लेना चाहता हूँ द्वारा दस डॉलर के अनुरोध के साथ शुरुआत करते हुए मैं वास्तव में हार नहीं सकता यदि आप सहमत है यह मुझे आपसे दो गुनी राशे मिल जाएगी जो मैंने तै की होगी के लिए दूसरी और यदि आप मेरे प्रारंभिक अनुरोध को ठुकरा देते हैं तो मैं पीछे हट सकता हूँ पांच डॉलर के एहसान के लिए जो मैंने शुरू से और के माध्यम से चाहा था पारस्परिक्ता और विप्रीत सिध्धानतों की कारवाई मेरे को बहुत बढ़ाती है सफलता की संभावना किसी भी तरह से मुझे फाइदा होता है यह मेरे जीतने वाले सिर का मामला है पूंच तुम खो देते हो बड़े फिर छोटे अनुरोध के इस पहलू का सबसे सपष्ट उप्योग अनुकरम खुद्रास्टोर विकरी अभ्यास में होता है शीर्ष पर बात करना रेखा यहां संभावना को हमेशा पहले डीलक्स मोडल दिखाया गया है ग्राहक खरीदता है तो दुकान के केक पर फ्रोस्टिंग होती है हालांकि यदि ग्राहक अस्विकार करता है विक्रेता प्रभावी रूप से एप के साथ प्रतिप्रस्ताव करता है अधिक उचित मूले मोडल इसकी प्रभाव शीलता के कुछ प्रमान प्रक्रिया विक्री प्रबंधन पत्रिका में एक रिपोर्ट से आती है पुनर मुद्रिद उपभोकता रिपोर्ट में टिपपणी के बिना यदि आप एक बिलियर्ड टेबल डीलर होते तो आप किसका विग्यापन करते $329 मोडल या $3000 मोडल संभावना है कि आप समर्थक होंगे कम कीमत वाली वस्तो को मोटा करें और ग्राहक को व्यापार करने की उमीद करें जब वह खरीदने आता है लेकिन जी वारिन केली नया व्यापार प्रचार ब्रंसविक के प्रबंधक का कहना है कि आप गलत हो सकते हैं उसे साबित करने के लिए बिंदू, केली के पास एक प्रतिनिधी स्टोर से वास्तविक बिक्री के आंकड़े है पहले सप्ताह के दोरान ग्राहकों को का निम्न अंत दिखाया गया था लाइन और फिर अधिक महंगे मोड पर विचार करने के लिए प्रोच साहित किया एल्स, पारंपरिक व्यापार अपद्रिष्टिकूं और सट टेबल बिक्री वह सप्ताह 550 था हालांकी, दूसरे सप्ताह के दोरान कस्टम ERS को तुरंथ 3000 तालिका में ले जाया गया चाहे वे कुछ भी हों देखना चाहता था और फिर बाकी लाइन में खरीदारी करने की अनुमती दी कीमत और गुन्वत्ता में गिरावट का करम बित्वाली का नतीजा 1000 से अधिक की ओसत बिक्री थी अस्वी करिती फिर पीछे हटने की उलेखनिय प्रभावशीलता को देखते हुए तकनीक, कोई सोच सकता है की एक बड़ा नुकसान हो सकता है उम्र भी रननीती के शिकार होने से नाराज हो सकते हैं अनुपालन में लगा हुआ है नाराजगी एक जोडे में खुद को दिखा सकती है तरीकों से सबसे पहले पीडित मौखिक रूप से नहीं जीने का फैसला कर सकता है अनुरोधकर्ता के साथ किया गया समझोता दूसरा पीडिता आ सकती है हेरफेर करने वाले अनुरोधकर्ता पर अविश्वास करें उसके साथ कभी भी विवहार न करने का निरने लें फिर यदि इन में से कोई एक या दोनों घटनाए किसी आवरित्ती के साथ घटित हुई हो तो अनुरोधकर्ता इसके उपयोग के बारे में गंभीर दूसरा विचार देना चाहेगा अस्वीकरिती फिर पीछे हटने की प्रक्रिया हालांकि अनुसंधान इंगित करता है कि ये पीडित प्रतिक्रियाएं बढ़ी हुई आवरित्ती के साथ नहीं होती है जब अस्वीकार तियनतत कालीन रिट्रीट तकनीक का उपयोग किया जाता है कुछ आश्चरेजनक रूप से ऐसा प्रतीत होता है कि वे वास्तव में कम बार होते हैं समझने की कोशिश करने से पहले ऐसा क्यों है? आई ये पहले सबूतों को देखें कनाडा में प्रकाशित एक अधेयन के प्रश्न पर प्रकाश डालता है क्या अस्वीकरिति फिर पीछे हटने की रन्नीती का शिकार होगा? अनुरोध करता के दूसरे पक्ष को करने के लिए समझोते के साथ इसके साथ, साथ यह रिकॉर्ड करने के लिए कि लक्षित व्यक्तियों ने वांचित अनुरोध के लिए हा या ना कहा था एक सामुदाइक मानसिक स्वास्थे में एक दिन में दो अवैतनिक घंटे काम करने के लिए एजेंसी इस प्रयोग ने यह भी दर्ज किया कि क्या उन्होंने तक दिखाया वादी के अनुसार अपने कर्तवियों का पालन करें हमेशा की तरह शुरू करने की प्रक्रिया एक बड़े अनुरोध के साथ प्रती सप्ताह दो घंटे के काम के लिए स्वयन सेवा करने के लिए एजेंसी कम से कम दो वर्षों के लिए ने अधिक मौखिक समझोता किया पूछने की प्रक्रिया की तुलना में छोटा रिट्रीट अनुरोध 76 प्रतिशत था अकेले छोटे अनुरोध के लिए 29 प्रतिशत महत्वपूर्ण परिणाम हालां की स्वेच्छा से काम करने वालों की शोअप दर से संबंधित और फिर से पुल्ण इंजेक्षन फे रिट्रीक प्रक्रिया अधिक प्रभावी थी 85 प्रतिशत बनाम 50 प्रतिशत एक अलग प्रयोग ने जांच की कि क्या अस्वी करिती फेर पीछे हटना अनुकरम ने पीडितों को इतना हेर फेर महसूस कराया कि वे मना कर देंगे कोई और अनुरोध इस अध्ययन में लक्षे कॉलेज के छात्र थे जिनमें से प्रतिश को वार्शिक क्यम के हिस्से के रूप में रक्त का एक पिंट देने के लिए कहा गया था मबाद रक्थड्राइव लक्षियों के एक समूह को पहले एक पिंट देने के लिए कहा गया था हर छह सप्ताह में कम से कम तीन साल तक रखते अन्य लक्षे केवल एक पिंट खून देने के लिए कहा गया था दोनों समूहों के जो एक पिंट रखत देने के लिए सहमत हुए और जो बाद में रक्त में दिखाई दिये तब केंद्र से पूछा गया कि क्या वे अपना फोन देने को तैयार होंगे ताकि उन्हें भविशे में फिर से दान करने के लिए बुलाया जा सके लगभग सभी छात्र जो के रूप में एक पिंट रक्त देने वाले थे अस्वी करिती फिर पीछे हटने की तक्नीक का परिणाम फिर से दान करने के लिए सहमत हुआ बाद में 84 प्रतिशत जबकी अन्य छात्रों के आधे से भी कम जो आवेदन करते हैं रक्त केंद्र में नाशपाती ने ऐसा किया 43 प्रतिशत भविशे के उपकार के लिए भी अस्वी करिती फिर पीछे हटने की रणनीती बेहतर साबित हुई अजीब तरह से ऐसा लगता है कि अस्वी करिती फिर पीछे हटने की रणनीती लोगों को नकेवल एक वांचित अनुरोध के लिए सहमत होने के लिए बलकी वास्तव में ले जाने के लिए प्रेरित करता है अनुरोध को पूरा करने के लिए और अंत में आगे के अनुरोध करने के लिए स्वयन सेवा करने के लिए उस तकनीक के बारे में क्या हो सकता है जो ऐसे लोगों को बनाती है जिनके पास है अनुपालन में दोखा दिया गया है इसलिए जारी रहने की संभावना है पालन करना एक उत्तर के लिए हम अनुरोध करता के रियायत के कारे को देख सकते हैं आईओन, जो प्रक्रिया का दिल है, हम पहले ही देख चुके हैं कि, जब तक इसे पारदर्शी चाल के रूप में नहीं देखा जाता, तब तक रियायत दी जाएगी, संभावित रूप से एक वापसी रियायत को प्रोथ साहित करें, लेकिन जिसकी हमने अभी तक जांच नही की है, रियायत के अधिनियम के सकारात्मक उपउत्पादों की एक अलपग्यात्त जोड़ी है, व्यवस्था के लिए अधिक जिम्मेदारी और संतुष्टी की भावना, मिन, यह मीठे साइड इफेक्ट सका यह सेठ है, जो तकनीक को सक्षम बनाता है, अपने पीडितों को अपने समझोतों को पूरा करने और आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करें, इस तरह के समझोते, बातचीत के दोरान रियायत देने के वांचनिय दुष्प्रभाव, किसी अन्यव्यक्ती के साथ लोगों के तरीके के अधेयन में अच्छी तरह से दिखाया गया है, आपस मे सौदे बाजी, सामाजिक मनोविग्यान द्वारा किया गया एक प्रयोग, UCLI के लोजिस्टिक्स विशेश रूप से उप्यूक्त प्रदर्शन प्रस्तुत करते हैं, में एक विशे, उस अधेयन को एक बातचीत विरोधी का सामना करना पड़ा और कहा गया कि उसके साथ सौ कि यदि एक निश्चित अवधी के बाद कोई आपसी समझोता नहीं किया जा सकता है, सौदे बाजी के दोर में किसी को पैसा नहीं मिलेगा, के लिए अग्यात, विशे, प्रतिदवंद्वी वास्तव में एक प्रयोगात्मक सहायक था जिसने, पहले तीन में से एक में इसा खुद को सौंपना और हट पूर्वक, बातचीत के दोरान उस मांग पर कायम रहे, दूसरे के साथ, विश्यों के समूह, प्रतिदवंद्वी ने एक मांग के साथ शुरुआत की जोक की मामूली थी, खुद के अनुकूल, उन्होंने भी यहां से हटने से दरिरता पू पीछे हट गया, सौदेबाजी के दोरान अधिक उदारवादी, इस प्रयोग में तीन महत्व पूर्ण निशकर्ष थे जो हमारी मदद करते हैं, यह समझने के लिए कि अस्वी करिती फिर पीछे हटने की तकनीक इतनी प्रभावी क्यों है, सबसे पहले, दो अनिद्रिष् अधिक उदारवादी की ओर पीछे हटना, इसका उप्योग करने वाले व्यक्ति के लिए सबसे अधिक धन का उत्पादन किया, लेकिन यह परिणाम नहीं है, हमारे द्वारा देखे गए पिछले साक्षियों के आलोक में बहुत आश्चरेजनक, लाबदायक बनाने के जिम्मेदारी, विरोधी का सामना करने वाले वे विशे जिन्होंने पुनह प्रयोग किया, इलाज की रनीती ने अंतिम सौधे के लिए सबसे अधिक जिम्मेदार महसूस किया, बहुत अधिक, उन विश्यों की तुलना में जिन्होंने एक अप्रिवर्तनिय वारता प्रति प्रयोग करता ने अपने प्रतिदवंद्वी को निर्देश दिया था, अपनी प्रारंभिक मांग से धीरे धीरे पीछे हटने के लिए चाहे कोई भी विशे क्यों नहों किया था, लेकिन इन प्रजा को ऐसा लगा कि उन्होंने विरोधी बना लिया है, परिवर्तन कि उन्हो होता है, पिछले को सपष्ट करने के लिए इस खोज से अधिक छलांग की आवश्यक्ता नहीं है, रहसे क्यों अस्वी करिती फिर पीछे हटने की तकनीक अपने लक्षे का कारण बनती है, इतनी आश्चरेजनक आवरित्ती के साथ अपने समझोतों पर खरा उत्रने के वहाँ, तकनीक में साधक की रियायत न केवल लक्षे को कहने का कारण बनती है, हाँ अधिक बार, यह उन्हें होने के लिए और अधिक जिम्मेदार महसूस करने का कारण बनता है, अंतिम समझोता, निर्धारित, इस प्रकार अस्वी कृती की अद्भुत क्षमता, अपने लक्षियों को अपनी प्रतिबधताओं को पूरा करने के लिए फिर से पीछे हटने की तकनीक हो, समझ में आता है, एक व्यक्ति जो शर्तों के लिए जिम्मेदार महसूस करता है, एक अनुबंद के उस अनुबंद पर खरा उत्रने की अधिक संभावना होगी, संतुष्ट हालांकि उन्होंने उस्तन सबसे ज्यादा पैसा दिया, उन विरोधियों के लिए जिन्होंने रियायतों की रन्नीती का इस्तेमाल किया, जो विशह, क्या इस रन्नीती के लक्षे फाइनल से सबसे अधिक संतुष्ट थे, व्यवस्था ऐसा प्रतीत होता है, कि एक समझोता जिसके माध्यम से जाली बनाई गई है, किसी के विरोधी की रियायतें काफी संतोष जनक होती हैं, इसे ध्यान में रखकर, हम पहले की दूसरी है, हैरान करने वाली विशेष्टा की व्याख्या करना शुरू कर सकते हैं अस्वी करिती फिर पीछे हटने की रणनीती अपने पीडितों को सहमत होने के लिए प्रेरित करने की एक्षमता, आगे के अनुरोधों के लिए, चुँकि रणनीती के बारे में लाने के लिए एक रियायत का उपयोग करता है, अनुपालन, पीडित को व्यवस्था से अध चुक होने की अधिक संभावना है ऐसी व्यवस्था कैसे कहें नहीं जब एक अनुरोधकर्ता के खिलाफ जो पारसपरिक्ता के लिए नियम को नियोजित करता है आप और मैं एक दुर्जे शत्रू का सामना करते हैं चाहे हमें एक आध्याक्षर के साथ प्रस्तुत करके पारसपरिक्ता नियम के आगे जुक जाते है या हम पालन करने से इंकार कर सकते हैं और इस तरह नियम का खामियाजा भूगत सकते हैं निश्पक्षता और दायत्व की हमारी गहरी वातानुकूलित भावनाओं पर बल आत्मसमर्पन करे या भारी हताहत हों वास्तव में उत्साहीन संभावनाई सवभाग्य से ये हमारी एक मात्र पसंद नहीं है उचित अंडर के साथ हमारे प्रतिद्वंद्वी की प्रकृती के आधार पर हम इससे दूर आ सकते हैं अनुपालन यूद्ध के मैदान को चोट नहीं पहुंची और कभी कभी पहले से भी बेहतर यह पहचानना आवशेक है कि अनुरोध करता जो पारसपरिक्ता का आहवान करता है हमारा अनुपालन हासिल करने के लिए नियम या प्रभाव का कोई अन्य हतियार है असली प्रतिद्वंद्वी नहीं ऐसे अनुरोध करता ने जो जित्सु बनना चुना है योद्धा जो पारसपरिक्ता की व्यापक शक्ती के साथ खुद को संग्रेखित करता है और फिर केवल पहला पक्ष या चुनाव प्रदान करके उस शक्ती को मुक्त करता है अगर हमें इसका दुरूप योग नहीं करना है हमें इसकी उर्जा को निश्क्रिय करने के लिए कदम उठाने चाहिए लेकिन कोई सामाजिक नियम जैसे कि प्रभाव को बैसर करने के बारे में कैसे जाता है कि पारसपरिक्ता के लिए यह बचने के लिए बहुत व्यापक और बहुत मजबूत लगता है एक बार सक्री होने के बाद इसे प्रबल करने के लिए तो शायद इसका उत्तर रोकथाम करना है इसकी सक्रियता शायद हम नियम के साथ तक्राव से बच सकते हैं अनुरोधकर्ता को हमारे खिलाफ अपना बल लगाने की अनुम्ती देने से इंकार कर रहा है पहले स्थान पर शायद अनुरोधकर्ता के प्रारंभिक पक्षिया रियायत को अस्वीकार करके हमारे लिए हम समस्या से बच सकते हैं शायद लेकिन फिर शायद नहीं इन्वारी, किसी पक्षिया बलिदान कारियों के अनुरोध करता के प्रारंभिक प्रस्ताव को उचित रूप से अस्वी कार करना, विवहार की तुलना में सिध्धान्त में बेहतर, सबसे बड़ी समस्या यह है कि जब पहली बार प्रस्तुत किया गया, यह जानना मुश्किल है कि क्या ऐसा प्रस्ताव इमानदार है, या क्या यह शोशन के प्रयास का प्रारंभिक चरण है, अगर हम हमेशा सबसे खराब मान लें, तो इसका लाब प्राप्त करना संभव नहीं होगा, ऐसे व्यक्तियों ध्वारा दी जाने वाली कोई भी वैध उपकार या रियायते जिनके पास था, पारस्परिक्ता नियम का शोशन करने का कोई इरादा नहीं है, मेरा एक सहकर्मी है, जो गुस्से से याद करता है, कि कैसे उसका दस साल का था, बेटी की भावनाओं को एक ऐसे शक्स ने बहुत ठेस पहुचाई, जिसका तरीका, पारस्परिक्ता के नियम के जबडे से बचना उसे अचानक मना करना था, दयालुता, उसकी कक्षा के बच्चे स्कूल में एक खुले घर की मेजबानी कर रहे थे, अपने दादा दादी के लिए और उसका काम प्रतेक आगंतुक को एक फूल देना था, स्कूल के मैदान में प्रवेश, लेकिन वह प प्रतीफिर से केवल उसे यह जानने की मांग करने के लिए है, कि उसे क्या करना है, बदले में देना, जब उसने कमजोर जवाब दिया, कुछ नहीं, यह एक उपहार है, उन्होंने तै किया, उसे अविश्वासी चकाचोंद के साथ, जोर देकर कहा कि वह, उसके खेल, को प हटाना पड़ा, मेंट, जिसका उसने प्यार से अनुमान लगाया था, यह जानना कठिन है, कि किसे, यहां अधिक दोश उस असमवेदनशील आदमी या शोशकों को है, जिन्होंने दुर्वेभार किया था, जब तक उनकी प्रतिक्रिया नहीं होती, तब तक उपहार देने कि उनकी यांतरिक प्रवरित्ती, एक यांतरिक इनकार के लिए खटा, कोई फर्क नहीं पढ़ता कि आप किसे अधिक पाते हैं, निंदनी ये, सबक्स पष्ठे, हम हमेशा प्रामानिक रूप से मिलेंगे, उदार व्यक्तियों के साथ साथ कई लोग जो निश्पक्ष रू आसों को अस्वीकार करता है, सामाजिक घर्षन और अलगाव अच्छा परिणाम दे सकता है, तब कंबल अस्वीकृती की नीती लगती है, बीमार सलाह दी, एक और समाधान अधिक वादा रखता है, यह हमें डी को स्वीकार करने की सलाह देता है, दूसरों की पहली केवल उसी के लिए स्वीकार करने के लिए जो वे करते हैं, मौलिक रूप से हैं, न कि उनके लिए जो प्रतिनिधित्व किया जाता है, यदि कोई व्यक्ती, हमें एक अच्छा उपकार प्रदान करता है, मान लीजिए, हम इसे स्वीकार करते हुए अच्छी तरह से स्वीक उस व्यक्ति द्वारा पारसपरिक्ता के लिए नियम के माध्यम से बिलकुल इसके विप्रीत यह दायित्व के सम्मानित नेटवर्क में निश्पक्ष रूप से भाग लेना है कि भूर से व्यक्तिगत और सामाजिक दोनों रूप से हमारी बहुत अच्छी सेवा की है मानवत का हाला कि यदि प्रारंभिक पक्ष एक उपकरन के रूप में सामने आता है तो ट्रिक विशेश रूप से हमारे अनुपालन को प्रोच साहित करने के लिए डिजाइन किया गया एक आर्टिफिस एक बड़ा रिटर्न एहसान यह एक अलग कहानी है यहा हमारा साथी नहीं है दाता लेकिन एक मुनाफाखोर और यहीं पर हमें उसका जवाब देना चाहिए ठीक उनहीं शर्तों पर का रवाई एक बार हमने यह निर्धारित कर लिया है कि उसका प्रारंभिक प्रस्ताव एक एहसान नहीं बलकि एक अनुपालन रणनीती थी हमें केवल उस पर प्रतिक्रिया करने की आवशेक्ता है तदनुसार इसके प्रभाव से मुक्त हो जब तक हम समझते हैं और परिभाशित करते हैं एक एहसान के बज़ाए एक अनुपालन उपकरन के रूप में उसकी कारवाई उसके पास अब नहीं है एक सहयोगी के रूप में पारसपरिक नियम, नियम कहता है कि एहसान पूरा किया जाना है एहसान के साथ यह आवशेक नहीं है कि तरकीबों को एहसानों से पूरा किया जाए एक व्यावहारिक उदाहरन चीजों को और अधिक ठोस बना सकता है मान लीजिये कि एक महिला ने एक दिन फोन किया और खुद को के सदसे के रूप में पेश किया आपके शहर में ग्रिह अगनी सुरक्षा संग मान लीजिये उसने फिर पूछा यदि आप घरेलू अगनी सुरक्षा के बारे में सीखने में रुची रखते हैं तो आपके घर ने आग के खत्रों के लिए जाच की और एक घर में आग बुझाने के लिए जी यू आई ये सेची आर सभी नी शूल आई ये आगे मान लें कि आप रुची रखते थे इन चीजों में और इनमें से किसी एक के लिए शाम की नियुक्ती की उन्हें उपलब्ध कराने के लिए एसोसियेशन के निरेक्षक आते हैं जब वह पंहुचा उसने आपको एक छोटा हाथ बुझाने वाला यंत्र दिया और संभव की जांच करने लगा आपके घर की आग का खत्रा बाद में उन्होंने आपको कुछ दिल्चस्प दिया हालांकी भयाव सामाने आग के खत्रों के बारे में जानकारी साथ ही आपके घर की भेदेता का आकलन अंत में उन्होंने सुझाव दिया कि आपको एक होम फायर वार्निंग सिस्टम मिलता है और छोड़ दिया जाता है घटनाओं का ऐसा सेट असंभव नहीं है विभिन शहरों और कस्बों में गैरलाबकारी संग आमत और पर अगनिश्मन विभाग के कर्मियों से बने होते हैं अपने समय पर काम कर रहे हैं जो मुफ्त घर अगनी सुरक्षा निरेक्षन प्रदान करते हैं इस प्रकार की यदि ये घटनाए घटित होती तो आपके पास स्पष्ट रूप से होता निरेक्षक द्वारा एक एहसान किया गया है पारस्परिक्ता के अनुसार नियम यदि आप थे तो आपको वापसी पक्ष प्रदान करने के लिए और अधिक तयार रहना चाहिए भविशे में किसी बिंदू पर उसे सहायता की आवशेक्ता देखने के लिए का एक आदान प्रदान इस तरह के पक्ष पारस्परिक्ता नियम की सर्वोत्तम परंपरा में होंगे घटनाओं का एक समान सेट हालां की एक अलग अंत भी होगा संभव हो वास्तव में अधिक संभाव ना है सिफारिश के बाद जाने के बजाए आगर अलार्म प्रणाली में निरीक्षक बिक्री शुरू करेगा प्रस्तुती का उद्देशे आपको एक महंगी गर्मी खरीदने के लिए राजी करना है उन्होंने जिस कंपनी का प्रतिनिधित्व किया उसके द्वारा निर्मित अलार्म सिस्टम को ट्रिगर किया डोर टू डोर होम फायर अलार्म कंपनियां अकसर इस एप का इस्तेमाल करेंगी प्रचार आम तोर पर उनका उत्पाद जबकी पर्याप्त प्रभावी होता है खत्म हो जाएगा कीमत यह विश्वास करते हुए कि आपकी खुद्रा लागतों से परिचित नहीं होंगे ऐसी प्रणाली और कि यदि आप एक खरीदने का निर्ने लेते हैं तो आप बाधे महसूस करेंगे उस कंपनी को जिसने आपको निहशुल्क अगनिशामक और घर प्रदान किया है यदि आप स्वयम को ऐसी स्थिती में बोध के साथ पाते हैं कि इंस्पेक्टर के दोरे का प्रात्मिक मकसद आपको महंगा बेचना था अलार्म सिस्टम आपकी सबसे प्रभावी अगली कारवाई एक सरल निजी होगी पैंतरे बाजी इसमें पुनर परिभाशित का मानसिक कारे शामिल होगा केवल परिभाशित करें आपको निरीक्षक से जो कुछ भी मिला है बुझाने वाला यंत्र, सुरक्षा सूचना, जोखिम निरीक्षन, उपहार के रूप में नहीं बलकि विक्री उपकरणों के रूप में और, आप उसके खरीद प्रस्ताव को बिना सम के अस्वीकार या स्वीकार, करने के लिए स्वतन्त्र होंगे पारस्परिक्ता नियम से एक रस्साक्षी एक एहसान, ठीक से एक एहसान का अनुसरण करता है नहीं बिक्री रन्नीती का टुकडा और अगर वह बाद में आपके इनकार का जवाब देता है यह प्रस्ताव देकर कि आप कम से कम उसे अपने कुछ मित्रों के नाम तो दें कॉल कर सकते हैं उस पर फिर से अपने मानसिक युद्धा भ्यास का उप्योग करें उसके पीछे हटने को परिभाशित करें इस छोटे से अनुरोध के लिए क्या इस अध्याय को पढ़ने के बाद आशा की जाती है आप इसे एक अनुपालन रन्नीती मानते हैं एक बार हो जाने के बाद वहा होगा वापसी रियायत के रूप में नामों की पेशकश करने का कोई दबाव नहीं है क्योंकि उनकी कमी हुई है अनुरोध को वास्तविक रियायत के रूप में नहीं देखा जाएगा इस बिंदू पर अनुचित रूप से ट्रिगर किये गए दायत्व की भावना से बाधित आप कर सकते हैं एक बार फिर से अपनी इच्छानुसार आग्याक कारी या गैरहनुपालक बने बशर्ते आप इतने इच्छुक हों आप अपना हतियार भी बदल सकते हैं उसके खिलाफ प्रभाव का याद रखे की पारसपरिक्ता के नियम का अधिकार है एक व्यक्ती जिसने एक ही चीज की एक खुराक के लिए एक निश्चित तरीके से कारे किया है अगर आपने निर्धारित किया है कि अगनी निरीक्षक के उपहारों का उप्योग किया गया था न की वास्तविक उपहार लेकिन आप से लाब कमाने के लिए तो आप शायद अपना लाब कमाने के लिए उनका उप्योग करें बस जो कुछ भी ले लो स्पेक्टर प्रदान करने के लिए तैयार है सुरक्षा की जानकारी घर में आग लगाना एर उसे विनम्रता से धन्य एवाद दें और उसे दर्वाजे से बाहर दिखाए आखिर रेकी प्रोसिटी रूल का दावा है कि अगर इंसाफ करना है तो शोशन के प्रयास शोशन किया जाना चाहिए पाठक की रिपोर्ट एक पूर्व टीवी और स्टीरियो विक्रेता से काफी समय तक मैंने उनके टेली विजन में एक प्रमुख रिटेलर के लिए काम किया और स्टीरियो विभाग इस विभाग में सेल्स पर्सन को एक कौम पर भुगतान किया जाता है मिशन के आधार हालांकी निरंतर रोजगार था और अभी भी आधारित है माल के बजाए सेवा अनुबंध बेचने की क्षमता पर कंपनी नीती यह थी कि आपके द्वारा की गई प्रतेक दस बिक्री के लिए आपको कम से कम बेचना होगा चार सेवा अनुबंध आपकी सेवा अनुबंध बिक्री को ऊपर लाने में विफलता लगात्तार दो महीनों के लिए अपक्षित स्तर के परिणामस्वरूप खत्रे, पुनेह, उधरन, या समाप्ती एक बार जब मैंने अपने बिक्री अनुबंध को पूरा करने के महत्व को पहचान लिया कोटा, मैंने एक योजना तयार की जिसमें रिजेक्शन फे रिट्रीट तकनीक का इस्तेमाल किया गया था हाला कि मुझे उस समय इसका नाम नहीं पता था, एक ग्राहक के पास अवसर था सेवा अनुबंध कवरेज के एक से तीन साल के मूले से खरीदने के लिए ट्यूनी बिक्री के समय, अधिकांश बिक्री कर्मचारियों ने सिर्फ बेचने का प्रयास किया एक साल की नीती, एक साल से मेरा भी यही इरादा था अनुबंद को मेरे कोटे में तीन साल के अनुबंद के बराबर ही गिना गया किया था प्रारंब में हालां की मेरी बिक्री पिछ बनाते समय मैं वकालत करूंगा सबसे लंबी और सबसे महंगी योजना यह महसूस करते हुए कि अधिकांश लोग करेंगे इतना खर्च करने को तैयार नहीं लगभग 140 लेकिन इसने मुझे एक उत्करिष्ट अफसर बाद में मेरे इमानदार प्रयास में खारिज होने के बाद तीन साल की योजना को बेचने के लिए एक साल के विस्तार के लिए पीछे हटने के लिए और उसके अप एक शाग करित छोटा 34.95 मूले जिसे पाकर मैं रोमांचित था यह साबित हुआ अत्यधिक प्रभावी क्योंकि मैंने विक्री अनुबंदों को औस्तन 70 प्रतिशत पर बेचा था मेरे ग्राहकों में से जो खरीदारी के दौरान बहुत संतुष्ट लग रहे थे मेरे विभाग में अन्य लोगों ने लगभग 40 प्रतिशत का समूह बनाया मैंने कभी नहीं बताया किसी को भी मैंने इसे अब तक कैसे किया ध्यान दें की जैसा की आम तोर पर होता है अस्वी करिती फिर पीछे हटने का उप्योग कैसे करें रन्नीती विप्रीट सिध्धान्त की कारवाई को भी शामिल करती है इतना ही नहीं 140 का प्रारंभिक अनुरोध 3 4.95 के अनुरोध को पीछे हटने जैसा लगता है यह बना दिया की दूसरा अनुरोध भी छोटा लगता है अध्याय 3 प्रतिबद्धता और संगता मन के होब गोबलिंस अन्त की तुलना में शुरुआत्त में विरोध करना आसान है लियोनार्डो दाविंसी कनाडा के मनोवै ग्यानिकों की एक जोडी द्वारा किये गए एक अध्यर नेरे सट्रैक में लोगों के बारे में कुछ आकरशक उजागर किया इसके ठीक बाद एक शर्ट लगाते हुए वे अपने घोडे की संभावनाओं के बारे में अधिक आश्वस्त हैं जीतने की तुलना में वे उस शर्ट को लगाने से ठीक पहले हैं का बेशक घोडों की संभावनाओं के बारे में कुछ भी वास्तव में नहीं बदलता है यह ऐसा ही है, घोडा उसी रास्ते पर, उसी मैदान में, लेकिन उनके मन में, सटे बाजों, टिकट खरीदने के बाद इसकी संभावनाओं में काफी सुधार होता है, हालांकि पहली नजर में थोड़ा हिरान करने वाला नाटकिय होने का कारण, परिवर्तन का सामाजिक प्रभाव के अन्व हतियार, यह हमारे भीतर गहराई से निहित है, हमारा निर्देशन करता है, शांत शक्ती के साथ का रवाई, यह काफी सरलता से हमारी लगभग जुनूनी इच्छा है, जो हम पहले ही कर चुके हैं, उसके अनुरूप होना और प्रकट होना, एक बार, हम ने चुनाव कर लिया है, या स्टैंड ले लिया है, हम व्यक्तिगत रूप से मिलेंगे, और उस प्रतिबधता के साथ लगात्तार व्यवहार करने के लिए पारसपरिक दबाव, मिन, वे दबाव हमें उन तरीकों से प्रतिक्रिया करने के लिए प्रेरित करेंगे जो हमें उचित ठहराते हैं, पूर्व निरने, रे सट्रैक प्रयोग में 60 बाजों को लें, 30 सेकंड पहले, अपना पैसा नीचे रखते हुए, वे अनिश्चित और अनिश्चित थे, 30 कारे के कुछ सेकंड बाद, वे काफी अधिक आशावादी और आत्म आश्वासन दिया, अंतिम पहले की आवश्यक्ता ने इन लोगों पर जो महसूस किया उसे लाने के लिए दबाव डाला और जो वे पहले ही कर चुके थे, उसके अनुरूप विश्वास किया, वे बस चुनाव, स्वयम को विश्वास दिलाया कि उन्होंने सही चुनाव किया है, और निस संदेह, यह स बेहतर लगा, इस से पहले की हम इस तरह के आत्मगरम को रेसट्रैक आदत के लिए अदवितिय देखें, हम, मेरी पड़ोसी सारा और उसके लिवईन बॉयफरिंड की कहानी देखनी चाहिए, तिम, वे एक अस्पताल में मिले जहां उन्होंने एक सरे तकनीशियन के रूप में, तिम के खोने के बाद भी उन्होंने कुछ समय के लिए डेट किया, नौकरी और अंततह वे एक साथ चले गए, चीजें कभी सही नहीं थी, सारा के लिए वह चाहती थी कि तिम उससे शादी करे और उसका भारी शराब पीना बंद करे, तिम ने दोनों विचारों का विर एक पुराना बॉय फ्रिंड सालों बाद शहर लोटा और फोन किया, उसके वे एक दूसरे को सामाजिक रूप से देखने लगे और जल्दी ही गंभीर हो गए, शादी की योजना बनाने के लिए परियाप्त है, वे एक तारीक तै करने के लिए इतनी दूर चले गए थे और जब तिम ने फोन किया तो निमंतरन जारी किया, उसने पच्चताया था और चाहता था, वापस अंदर चले जाओ, जब सारा ने उसे अपनी शादी की योजना बताई, तो उसने उससे भीक मागी, उसका मन बदलने के लिए वह पहले की तरह उसके साथ रहना चाहता था, प लकिन उसने फिर भी कहा कि वह दूसरे प्रेमी को पसंद करती है, अंत में टिम ने स्वेच्छा से शराब पीना छोड़ दिया, अगर वह केवल भरोसा करती, यह महसूस करते हुए कि उन परिस्थितियों में टिम के पास बढ़त है, सारा ने फैसला किया, उसकी सगाई तो और दो, शादी रद्ध करो, निमंतरन वापस लो, और तिम को उसके साथ वापस जाने दें, एक महीने के भीतर, तिम ने सारा को बताया कि उन्हें नहीं लगता कि उन्हें इसकी जरूरत है, आखिरकार उसका शराब पीना बंद कर देना, एक महीने बाद, उन्होंने फैसल किया था कि वे, शादी करने से पहले इंतजार करना और देखना चाहिए, दो साल हो गए हैं, बीतने के टिम और सारा पहले की तरह ही साथ रहते हैं, वह अभी भी पीता है, अभी भी शादी की कोई योजना नहीं है, फिर भी सारा अधिक समर्पित है, टिम के लिए वह पहले स कहीं ज्यादा थी वह कहती है कि सिखाया चुनने के लिए मजबूर किया जा रहा है उसे किटिम वास्तव में उसके दिल में नंबर एक है तो टिम को चुनने के बाद अपने दूसरे बॉय फ्रिंड की तुलना में सारा उसके साथ खुश हो गई भले ही जिन परिस्थितियों म कठिन विकल्प की शुद्धता पर विश्वास करना वास्तव में हम सभी समय समय पर अपने विचारों को रखने के लिए खुद को बेवकूफ बनाते हैं और जो हम पहले ही कर चुके हैं या तै कर चुके हैं उसके अनुरूप विश्वास मनो वैग्यानिकों ने लंबे सम जो नियू कॉम्ब ने इच्छा को देखा है हमारे विवहार के केंद्रिय प्रेरक के रूप में निरंतर्ता के लिए लेकिन क्या यह प्रवरित्ती है हम जो करते हैं उसे करने के लिए हमें मजबूर करने के लिए परियाप्त रूप से लगातार मजबूत होने की क्षमता आम तोर पर नहीं करना चाहेंगे इसमें तो कोई संदेह ही नहीं है एनिस लगातार होने और देखने के लिए ड्राइव का एक अत्यधिक शक्तिशाली हथियार है सामाजिक प्रभाव अक्सर हमें ऐसे तरीकों से कारे करने के लिए प्रेरित करता है जो सपष्ट रूप से विपरीत होते हैं हमारे अपने सर्वोत्तम हित के लिए सबूत के तौर पर लीजिए क्या हुआ जब मनोवैग्यानिक थॉमस मोरियार्टी यह देखने के लिए कि क्या दर्शक जोखिम उठाएंगे नियू योर्क शहर के समुद्रतट पर चोरी का मंचन किया अपराद को रोकने के लिए व्यक्तिगत नुकसान अधेयन में एक शोध सहयोगी एक दोड़े के कंबल से 5 फीट नीचे एक समुद्रतट कंबल डाल देंगे प्रमुक रूप से चुने गए व्यक्ति प्रयोगात्मत विशह एक दो के बाद कंबल पर मिनट आराम और संगीत सुनने में बिताए पोर्टेबल रेडियो साथ ही खड़ा होगा और कंबल छोड़ देगा समुद्रतट पर तहलने के लिए कुछ मिनट बाद एक दूसरा शोद करता चोर होने का नाटक करते हुए संपर्ट करता, रेडियो पकड़ता और कोशिश करता इसके साथ जल्दी करो जैसा कि आप अनुमान लगा सकते हैं सामानने परिस्थितियों में विशय चाल द्वारा खुद को नुकसान पहुचाने के लिए बहुत अनिच्चुक थे चोर को फांसी देना बीस बार में केवल चार लोगों ने ऐसा किया कि चोरी का मंचन किया गया लेकिन जब उसी प्रक्रिया को एक और बीस करने की कोशिश की गई थी कई बार थोड़े से मोड के साथ परिणाम बहुत अलग थे इन में घटनाए तहलने से पहले साथी बस पूछेंगे मेरी बातों पर चोकस रहने के अधिन जिसे करने के लिए उनमें से प्रतेक नेहामी भरी अब संगती के नियम से प्रेरित 20 में से 19 प्रजा आभासी सतर्क हो गई चोर के पीछे भागना और रोकना सपश्टी करन की मांग करना और अकसर चोर को शारीरिक रूप से रोकना या रेडियो छीन रहा है यह समझने के लिए कि निरंतर्ता इतना शक्तिशाली मकसद क्यों है यह आयात है चीन्टी यह पहचानने के लिए कि ज्यादातर परिस्थितियों में स्थिर्ता को महत्व दिया जाता है और अनुकूली असंगती को आमत और पर अवांचनिय माना जाता है व्यक्तित्व गुन जिस व्यक्ति की आस्था वचन और कर्म नहीं मैच को अनिरनायक, भ्रमिद, दोमुनह वाले या मानसिक रूप से भी देखा जा सकता है बीमार दूसरी तरफ उच्चस्तर की स्थिर्ता सामाने रूप से जुड़ी होती है व्यक्तिगत और बौधिक शक्ति के साथ यह तर्प के केंद्र में है राशन स्थिर्ता स्थिर्ता और इमानदारी महान अंग्रेजों के लिए जिम्मेदार एक उधरन रसायन अगे माईकल फेराडे सुझाव देते हैं कि किस हद तक संगत है स्वीक्रित है कभी कभी सही होने से अधिक एके बाद पूछे जाने पर व्याख्यान अगर उनका मतलब यह था कि एक नफरत वाला अकादमिक प्रतिदवंद्वी हमेशा था गलह फेराडे ने प्रश्नकरता की ओर देखा और उत्तर दिया वह ऐसा नहीं है एक जैसा निश्चित रूप से हमारे में अच्छी व्यक्तिगत स्थिर्ता का अत्यधिक मिहत्व है संस्कृती और अच्छा होना चाहिए यह हमें एक उच्चित और प्रदान करता है दुनिया के लिए लाभकारी अभी विन्यास अधिकांश समय हम बेहतर रहेंगे अगर चीजों के प्रती हमारा दृष्टिकों निरंतर्ता के साथ अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है इसके बिना हमारा जीवन कठिन, अनिश्चित और असंबध होगा लेकिन क्योंकि यह आम तोर पर हमारे सर्वोत्तम हित में है कि हम लगातार बने रहें, हम परिस्थितियों में भी आसानी से अपने आप होने की आदत में पढ़ जाते हैं जहां यह समझधार तरीका नहीं है जब यह बिना सोचे समझे घटित होता है संगती विनाशकारी हो सकती है फिर भी अंधी संगती में भी है इसके आकर्शन सबसे पहले स्वचालित प्रतिक्रिया के अधिकांश अन्य रूपों की तरह यह प्रदान करता है आदूनिक जीवन के घनत्व के माध्यम से शौर्टकट एक बार हमने बना लिया एक मुद्दे के बारे में हमारे दिमाग जिद्दी स्थिर्ता हमें एक बहुत ही अपील की अनुम्ती देती है विलासिता में हमें वास्तव में इस मुद्दे के बारे में अब और सोचने की जरूरत नहीं है हमारे सामने आने वाली सूचनाओं के जंजावात से निकलने की जरूरत नहीं है प्रासंगिक तत्यों की पहचान करने के लिए हर दिन हमें मानसिक खर्च करने की जरूरत नहीं है पेशेवरों और विपक्षों को तोलने की उर्जा हमें और कुछ नहीं करना है कड़े फैसले इसके बजाए हमें बस इतना करना है कि का सामना करना पड़े मुद्दा हमारे consistency tape को चालू करने का है और हम जानते हैं कि क्या है विश्वास करना, कहना या करना हमें केवल विश्वास करने, कहने या करने की जरूरत है जो कुछ भी है हमारे पहले के फैसले के अनुरूप ऐसी विलासिता का आकर्शन कम से कम नहीं होना चाहिए यह हमें अनुम्ती देता है से निपटने के लिए सुविधाजनक, अपेक्शाकरित सरल और कुशल तरीका जटिल दैनिक वातावरण जो हमारे मानसिक पर गंभीर मांग करते है उर्जा और क्षमता फिर यह समझना कठिन नहीं है कि स्वचालित क्यों आईसी स्थिर्ता पर अंकुष लगाने के लिए एक कठिन प्रतिक्रिया है यह हमें बचने का एक रास्ता प्रदान करता है निरंतर विचार की कठोरता और जैसा कि सर जोशुआ रेनोल्डस ने कहा ऐसा कोई उपाय नहीं है जिसका कोई आदमी वास्तविक से बचने के लिए सहारा नहीं लेगा सोच का श्रम हमारे संगती टेप के संचालन के साथ हम कर सकते हैं हमारे व्यवसाय के बारे में सोचने के लिए परिश्रम से खुशी-खुशी छूटे बहुत अधिक यांत्रिक स्थिर्ता का दूसरा अधिक विकृत आकर्शन है भी कभी-कभी यह कठिन संग्यानात्मक कारे का प्रयास नहीं होता है जो बनाता है हम विचारशील गतिविधी से बचते हैं लेकिन उस गतिविधी के कटोर परिणाम कभी-कभी यह शापित रूप से सपष्ट और अवांशित उत्तरों का सेट होता है सीधी सोच द्वारा प्रदान किया गया जो हमें मानसिक रूप से सुस्त बनाता है वहां कुछ परेशान करने वाली चीजें जिन्हें हम महसूस नहीं करना चाहते हैं चुँकि यह प्रतिक्रिया देने का एक पूर्व घ्रमादेशित और नास्मज तरीका है स्वचालिद संगती परेशान करने वालों से एक सुरक्षित छिपने की जगह प्रदान कर सकती है कारवाई कठोर स्थिर्ता के किले की दीवारों के भी तरसील हम हो सकते हैं कारण की गेराबंदी के लिए अभिद्धे क्रांसेंडेंटल द्वारा दिये गए एक परिच्यात्मक व्याख्यान में एक रात ध्यान, टी-ेम, कारेक्रम मैंने एक अच्छा उदाहरन देखा कि कैसे लोग से खुद को बचाने के लिए स्थिर्ता की दीवारों के अंदर छिप जाएगा सोच के दुश्परिणाम व्याख्यान की अध्यक्षता स्वयंकी दो बयाना युवकों द्वारा और नए भर्ती करने के लिए डिजाइन किया गया था कारेक्रम में सदसे कारेक्रम ने दावा किया कि यह एक अध्वितिय सिखा सकता है ध्यान का वह ब्रांड जो हमें सभी प्रकार की मनोकामनाय प्राप्त करने की अनुमती देगा सरल आंतरिक शांती से लेकर अधिक शांदार तक सक्षम चीजें कारेक्रम के उन्नत और परदीवारों से उड़ने और गुजरने की क्षमता अधिक महेंगा, चरण मैंने इस तरह के अनुपालन का पालन करने के लिए बैठक में भाग लेने का फैसला किया था इस तरह के भरती व्याख्यान में इस्तेमाल की जाने वाली रणनीती और साथ लाई थी एक इच्छुक मित्र, एक विश्व विद्याले के प्रोफेसर जिनकी विशेश गेता के शेत्र सांकेकी और प्रतिकात्मक तर्क थे जैसे जैसे बैठक आगे बढ़ी और व्याख्याताओं ने टी-म के पीछे के सिध्धान्त को समझाया मैंने अपने तरकशास्त्री मित्र पर ध्यान दिया अधिक बेचैन होता जा रहा है अधिक से अधिक दर्द और देख रहे हैं अपनी सीट पर लगातार इध्र उधर घूमते हुए वह अंततह विरोध करने में असमर्थ रहा जब व्याख्यान के पूरा होने पर नेताओं ने प्रशन पूछे उसने अपना हाथ उठाया और धीरे से लेकिन निश्चित रूप से प्रस्तुती को ध्वस्त कर दिया हमने अभी सुना था दो मिनट से भी कम समय में उन्होंने ठीक ठीक बता दिया व्याख्यात्ताओं का जटिल तर्ट कहा और क्यों विरोधा भासी था इल तारकिक और असमर्थ निये चर्चा नेताओं पर प्रभाव था विनाशकारी ब्रमित चुक्पी के बाद प्रतेक ने केवल एक कमजोर उत्तर का प्रयास किया अपने साथी से बात करने के लिए बीच में ही रुकना और अंत में यह स्वीकार करना की माई सहकर्मी के अंक अच्छे थे आगे के अधेयन की आवशेकता है मेरे लिए अधिक दिल्चस्प हालां की बाकी पर प्रभाव था दर्शक प्रश्न अवधी के अंत में दो भरती करता थे अपने 75 प्रस्तुत करने वाले दर्शकों के सदसियों के क्रश का सामना करना पड़ा टीम कारेकरम में प्रवेश के लिए डॉलर डाउन पेमेंट कुहनी मारना भुगतान लेते समय एक दूसरे को सिकोड़ना और एक दूसरे को हसाना भरती करने वालों ने घबराहट के संकेतों को धोखा दिया किस एप के बाद उनके वर्तमान का शर्मनाक गुरूप से सपष्ट पतन होना प्रतीत होता है तशन बैठक किसी तरह एक बड़ी सफलता में बदल गई उत्पन्न दर्शकों से रहसे मैं धंग से उच्चस्तर का अनुपालन यद्यपी थोड़ा अधिक हैरान होकर मैंने असफलता के लिए दर्शकों की प्रतिक्रिया को चाक्चा अबंद किया मेरे सहयोगी के तरकों के तरक को समझने के लिए जैसा की यह निकला हाला की मामला बस उल्टा था बैठक के बाद व्याख्यान कक्ष के बाहर हमसे संपर्ट किया गया दर्शकों के तीन सदसे जिनमें से प्रतिक ने डाउन पे दिया था व्याख्यान के तुरंत बाद वे जानना चाहते थे कि हमारे पास क्यों था सत्र में आओ हमने समझाया और हमने वही प्रशन पूछा उन्हें एक-एक महत्वाक कांक्षी अभिनेता था जो सफल होने के लिए बेताब था अपने शिल्प पर और बैठक में यह जानने के लिए आया था कि क्या टीम अनुम्ती देगा उसे कला में महारत हासिल करने के लिए आवशेक आत्मनी अंतरन प्राप्त करने के लिए भरती करने वाले उसे आश्वासन दिया था कि होगा दूसरे ने खुद को गंभीर बताया अनिद्रा से ग्रस्त व्यक्ती को उम्मीद थी कि टीम उसे एक रास्ता प्रदान करेगा आराम करो और रात में आसानी से सो जाओ तीसरे ने अनौपचारिक के रूप में कारे किया प्रवक्ता उन्हें नेंद से जुड़ी समस्या भी थी वह कॉलेज में फेल हो रहा था क्योंकि पढ़ाई के लिए परियाप्त समय नहीं लगता था वह आया था बैठक यह पता लगाने के लिए कि क्या टीम उसे कम जरूरत के लिए प्रशिक्षन देकर मदद कर सकता है हर रात सोने के घंटे इसके बाद अतिरिक्त समय का उप्योग किया जा सकता है अध्ययन यह ध्यान रखना दिल्चस्प है कि भर्ती करने वालों ने उन्हें भी सूचित किया अनिंद्रा के रूप में ट्रांसेंडेंटल मेडिटेशन तक्नीक हल कर सकती है उनकी संबंधित, हालांकी विप्रीत, समस्याएं अभी भी सोच रहा था कि तीनों ने साइन आप किया होगा क्योंकि उन्होंने नहीं किया था मेरे तर्कशास्त्री मित्र की बातों को समझ गया, मैं प्रश्न करने लगा उनके तर्क के पहलूओं के बारे में मेरे आश्चरे के लिए मैंने पाया कि वे उनकी टिपपणियों को अच्छी तरह समझ गया था वास्तव में, सब ठीक है वह था ठीक उनके तर्क की द्रिलता जिसने उन्हें साइन आप करने के लिए प्रेरित किया कारेकरम मौके पर प्रवक्ता ने इसे सबसे अच्छा रखा ठीक है, मैं नहीं था आज रात किसी भी पैसे को नीचे रखने जा रहा हूँ क्योंकि मैं वास्तव में काफी तूट गया हूँ तुरंद, मैं अगली बैठक तक इंतजार करने जा रहा था लेकिन जब आपका दोस्त ने बात करना शुरू कर दिया मुझे पता था कि अब मैं उन्हें अपने पैसे दे दूंगा या मैं घर जाता और उसके बारे में सोचना शुरू कर देता और कभी साइन आप नहीं करता एक बार में चीजें समझ में आने लगी ये असली वाले लोग थे समस्या और वे कुछ हद तक एक रास्ता खोज रहे थे उन समस्याओं का समाधान करें वे साधक थे जो यदी हमारे चर्चा के नेता विश्वास किया जाना था टीएम में एक संभावित समाधान मिल गया था द्वारा संचालित उनकी जरूरतें वे बहुत विश्वास करना चाहते थे कि टीएम उनका जवाब था अब मेरे सहयोगी के रूप में कारण की आवाज में घुसपैट करता है उनके नए समाधान के अंतरनी हिट सिधान्त को निराधार दिखाना घबराहट तर्प के टोल लेने से पहले एक बार में कुछ किया जाना चाहिए और उन्हें फिर से बिना उम्मीद के छोड़ देता है जल्दी जल्दी कारण के खिलाफ दीवारें जरूरत है और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जो किला बनाया जाना है वह है जल्दी विचार से छिपने की जगह ये लो ये पैसे वाह समय रहते सुरक्षित मुद्दों के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है लंबा निर्ने हो चुका है और अब से निरंतरता पर जब भी आवशे खोटे बजाया जा सकता है तीम निष्चित रूप से मुझे लगता है की यह होगा मेरी मदद करो निष्चित रूप से मैं जारी रखने की उमीद करता हूं निष्चित रूप से मैं टीम में विश्वास करता हूँ मैं पहले से ही इसके लिए अपना पैसा नीचे रख दिया ना, आ, आराम की, ना समज संगती, मैं यहीं कुछ देर विश्राम करूंगा, यह बहुत अधिक है, उस कठिन, कठिन खोज की चिंता और तनाव से बेहतर, यदि, जैसा की प्रतीत होता है, स्वचालित स्थिर्ता एक धाल के रूप में कारे करती है, सोचा, यह आश्चरे की बात नहीं होनी चाहिए, कि ऐसी संगती भी हो सकती है, उन लोगों द्वारा शोशन किया जाता है, जो पसंद करते हैं, कि हम बहुत ज्यादा नहीं सोचते हैं, हमारे अनुपालन के लिए उनके अनुरोधों का जवाब, शोशकों के लिए, जिनके, उनके लिए एक हैं, कि वे हमें हमारी संगती टेप चलाने की विवस्था कर रहे हैं, जब इससे उन्हें लाब होता है, कि हम शायद ही कभी महसूस करते हैं, कि हमें ले जाया गया है, ठीक जुजित्सु में, फैशन, वे हमारे साथ अपनी बातचीत की संगरचना करते हैं, ताकि हमारी प्रिष्टिकों का उप्योग करते हैं, मौसमी खरीदारी पैटर्न के कारण एक समस्या, बेशक, भूम, खिलोनों की विकरी का समय क्रिस्मस की छुट्टियों के समुद्र से पहले और उसके दोरान होता है, बेटा, इस अवधी के दोरान खिलोना कमपनिया मोटा कमाती हैं, उनका समस्या यह है कि खिलोने की विकरी फिर अगले जोडे के लिए एक भयानक मंदी में चली जाती है, महीनों का, उनके ग्राहक पहले ही पूरी राशी अपने में खर्च कर चुके हैं, खिलोना बजट और अधिक के लिए अपने बच्चों की दलीलों के लिए कठोर प्रतिरोधी हैं, यहां तक कि उन बच्चों को भी जिनका जन्म दिन चुट्टियों के तुरंत बाद आता है, हाल ही में क्रिसमस की होड के कारण कम खिलोने, तो खिलोना निर्माताओं को एक दुविधा का सामना करना पड़ता है, बिकरी कैसे रखें, पीक सीजन के दौरान उच्च और साथ ही स्वस्थ बनाए रखें, तुरंत बाद के महीनों में खिलोनों की मांग, उनकी कटिनाई, निश्चित रूप से हमारे स्वाभाविक रूप से अत्रिप्त संतानों को समझाने में जूट नहीं है, नए मनोरंजन का निरंतर प्रवाह चाहते हैं आकरशक टेलीविजन की एक श्रिंखला, शनिवार की सुबह कार्टून शो के बीच रखे गए विग्यापनों में होगा, सामाने मात्रा में भीक मांगना, रोना धोना और घर घराहत पैदा करना, बात जब वर्ष के दोरान प्रकट होती है, नहीं, समस्या मों में नहीं है क्रिस्मस के बाद बच्चों को अधिक खिलोने चाहने के लिए प्रेरित करना, समस्या चुट्टी के बाद व्यतित हो चुके मातापिता को पहुचने के लिए प्रेरित करने में है, अपने पहले से ही खिलोनों से भरे एक और खिलोने की कीमत के लिए नीचे, बच्चे, ख उसरों ने सुस्त अवधी के दोरान कीमतों में कमी की है, लेकिन उन मानक विक्री उपकर्णों में से कोई भी सफल सावित नहीं हुआ है, न सिर्फ दोनों ही हथकंडे महंगे हैं, लेकिन दोनों बढ़ाने में भी अप्रभावी रहे हैं, वांचित स्तर पर विक्री, माताप पिता बस खिलोना खरीदने के मूर में नहीं हैं, और विग्यापन या कम खर्च के प्रभाव पर्याप्त नहीं हैं, उस पत्थर के प्रतिरोध को हिलाने के लिए, हालांकि कुछ बड़े खिलोना निर्माताओं को लगता है कि उन्हें एक मिल गया है, समाधान, यह एक सरल विग्यापन है, जिसमें सामाने विग्यापन से अधिक कुछ नहीं है, खर्च करना और जरूरत के शक्तिशाली खिंचाव की समझ, स्थिर्ता के लिए, खिलोना कमपनियों की रणनीती कैसे काम करती है, इसका मेरा पहला संकेत, जब मैं इसके लिए गिर गया और फिर सच् परी का महीना था, और मैं शहर के सबसे बड़े खिलोनों की दुकान में था, पुर के बाद, एक महीने पहले अपने बेटे के लिए बहुत सारे उपहारों का पीछा करते हुए, मैंने शपत ली थी, उस जगह या उसके जैसे किसी भी लंबे, लंबे समय तक प्रवेश न क करें, फिर भी मैं न केवल शैतानी जगह पर था, बलकि माई को खरीदने की प्रक्रिया में भी था, बेटा एक और महंगा खिलोना एक बड़ा, इलेक्ट्रिक रोडरे सेट के सामने, सडक दोड का प्रदर्शन मैं एक पूर्व पडोसी से मिला, जो था, अपने बेटे को वही खिलोना खरीदना, अजीब बात यह थी कि हम लगभग कभी नहीं, अब एक दूसरे को देखा, दर असल, आखिरी बार उसमें एक साल पहले था, वही दुकान जहां हम दोनों अपने बेटों को महंगी पोस्ट खरीद रहे थे, क्रिसमस उपहार, उस समय एक रोबोट जो चलता था, बात करता था, और बरबाद हो जाता था, हम एक दूसरे को केवल एक बार देखने के अपने अजीब पैटर्न के बारे में हसे, एक साल एक ही समय में, एक ही जगह पर, एक ही काम करते हुए, उस दिन बाद में, मैंने एक मित्र को सन्योग का उलेक किया, जो ब देखो, उन्होंने कहा, मैं आपसे सडक के बारे में कुछ प्रशन पूछता हूँ, रेस सेट जो आपने इस साल खरीदा था, सबसे पहले, क्या आपने अपने बेटे से वादा किया था कि वह, क्रिस्मस के लिए एक प्राप्त करें, ठीक है, हाँ, मैंने किया, मैंने खुद कुछ विग्यापपन देखे और यह मजेदार लग रहा था, तो मैंने कहा ठीक है, स्ट्राइक वन, उन्होंने घोशना की, अब मेरे दूसरे प्रशन के लिए, कब, तुम एक खरीदने गए थे, क्या तुमने सभी दुकानों को बिक पाया, यह सही है, मैंने क दुकानों ने कहा कि उन्होंने कुछ ओर्दर किया था लेकिन नहीं किया, पता है कि वे कब और अधिक प्राप्त करेंगे, इसलिए मुझे क्रिस्टोफर को कुछ खरीदना पड़ा, रोडरेस सेट के लिए अन्यखिलों ने, लेकिन तुम्हें कैसे पता चला, दो हड़ता उन्होंने कहा, बस मुझे एक और सवाल पूछने दो, क्या यह नहीं, एक साल पहले रोबोट टॉय के साथ भी ऐसा ही होता था, एक मिनट रुको, तुम सही हो, बस यही हुआ, इसमें है, विश्वसनी आप कैसे जानते हो, कोई मानसिक शक्ती नहीं, मुझे अभी पता चल है, कि कितने बड़े, खिलोना कमपनियों ने अपनी जनवरी और फरवरी की विक्री बढ़ा दी है, उन्होंने आरंब किया, क्रिसमस से पहले कुछ विशेश खिलोनों के लिए आकरशक टीवी विग्यापनों के साथ, एनेस, बच्चे, स्वाभाविक रूप से, वही चाह वे खिलोनों के साथ दुकानों को कम आपूर्ती करते हैं, उन्होंने मातापिता को वादा किया है, अधिकांश मातापिता उन चीजों को ढूंधते हैं, बेजा जाता है, और समान मूले के अन्य खिलोनों को प्रतिस्थापित करने के लिए मजबूर किया जाता है, खिलोना निर्माता निश्चित रूप से दुकानों को आपूर्ती करने का एक बिंदू बनाते हैं इन विकल्पों में से बहुत सारे फिर क्रिस्मस के बाद कम्पनियां शुरू होती हैं दूसरे विशेश खिलोनों के लिए फिर से विध्यापपन चलाना जो बच्चों को रस देता है उन खिलोनों को पहले से कहीं ज्यादा चाहते हैं वे दोड़ते हुए अपने माता पिता के पास जाते हैं रोना तुमने वादा किया था तुमने वादा किया था और वे स्क्रौन्द रहे हैं उनके शब्दों पर कर्तवे प्रायनता से जीने के लिए दुकान के लिए रवाना कहा, मैंने कहा, अब देखना शुरू करते हुए, वे अन्य मातापिता से मिलते हैं उन्होंने एक साल से एक ही चाल के लिए गिरते हुए नहीं देखा, एहना सही, उह, तुम कहा जा रहे हो, मैं उस रोडरेस सेट को वापस स्टोर पर ले जा रहा हूँ इवास, इतना गुस्सा कि मैं लगभग चिला रहा था रुकना, पहले एक मिनट सोचो, आपने इसे आज सुबह क्यों खरीदा क्योंकि मैं क्रिस्टोफर को निराश नहीं करना चाहता था और क्योंकि मैं चाहता था, उसे सिखाने के लिए किवादों को पूरा करना है अच्छा, क्या इनमें से कोई बदल गया है देखो, अगर तुम उसका खिलोना अभी ले जाओ वह नहीं समझेगा क्यों तो, आप मुझे बता रहे हैं कि वे पिछले दो वर्षों से मुझे पर अपना लाब दो गुना कर दिया और मैंने कभी भी नहीं किया पता था, और अब जब की मैं करता हूँ मैं अभी भी फंसा हुआ हूँ, अपने ही शब्दों से इसलिए, जो आप वास्तव में मुझे बता रहे हैं वह है, स्ट्राइक थ्री उसने सिर हिलाया, और तुम बाहर हो प्रतिबधता कुंजी है एक बार जब हमें पता चलता है कि निर्देशन में निरंतर्ता की शक्ती दुर्जे है मानव क्रिया, एक महत्व पूर्ण व्यावहारिक प्रशन तुरंत उठता है कैसे? क्या वह बल लगा हुआ है? वहिर को सक्रिय करने वाले क्लिक को क्या उत्पन करता है? शक्ति शाली स्थिर्टा टेप की सामाजिक मनोवै ज्यानिक सोचते हैं कि वे जानते हैं उत्तर, प्रतिबधता lyrics meaning अगर मैं आप एक प्रतिबधता बनाने के लिए प्राप्त कर सकते हैं एक stand लेने के लिए, record पर जाने के लिए मैंने आपके लिए मन्च तैयार किया होगा उस पहले की प्रतिबधता के साथ स्वचालित और गैर्विचारित संगती एक बार स्टेंड लेने के बाद तरीकों से व्यवहार करने की एक स्वाभाविक प्रवरित्ती होती है जो स्टेंड के अनुरूप हैं जैसा कि हम पहले ही देख चुके हैं केवल सामाजिक मनोवैग्यानिक ही नहीं है जो प्रतिबधता और निरंतर्ता के बीच संबंध को समझें प्रतिबधता रणनीतियों का लक्षे अनुपालन पेशेवरों द्वारा किया जाता है लगभग हर प्रकार प्रतेक रणनीती का उद्देशे हमें लेने के लिए प्राप्थ करना है कुछ कारवाई या कुछ बयान जो हमें बाद में अनुपालन में फंसाएगा निरंतर्ता दबाव के माध्यम से बनाने के लिए डिजाइन की गई प्रक्रियाएं प्रतिबधता विभिन रूप लेती है कुछ काफी सीधे हैं अनुप सबसे सूक्षम अनुपालन युक्तियों में से एक हैं जिनका हम सामना करेंगे उदाहरन के लिए मान लीजिए कि आप लोगों की संख्या बढ़ाना चाहते हैं आपके शेत्र में जो घर-घर जाकर चंदा लेने के लिए सहमत होंगे अपने पसंदीदा दान के लिए द्रिष्टिकों का अधेयन करना आपके लिए बुद्धिमान होगा सामाजिक मनोवै ग्यानिक स्टीवन जे शेर में ध्वारा लिया गया उन्होंने बस कहा ब्रूमिंगटन, इंडियाना, निवासियों का नमूना एक सर्वेक्षन के हिस्से के रूप में वह था लेने और उनसे भविशेवानी करने के लिए कहा कि अगर उन्हें खर्च करने के लिए कहा जाये तो वे क्या कहेंगे अमेरिकन कैंसर सोसाइटी के लिए तीन घंटे धन एक कत्रित करना का बेशक सर्वेक्षन लेने वाले या करने के लिए अचूत नहीं दिखना चाहते हैं स्वयन, इनमें से कई लोगों ने कहा कि वे स्वयन सेवा करेंगे इनिस, इस धूर्थ प्रतिबधता प्रक्रिया का परिणाम सेवन जीरो जीरो प्रतिशत था स्वयन सेव को में खरीज, जब कुछ दिनों बाद, का एक प्रतिनिधी अमेरिकन कैंसर सोसाइटी ने कॉल किया और पडोस के कैंवसर्स के लिए कहा उसी रणनीती का उप्योग करते हुए, लेकिन इस बार कोलम्बस, ओहियो, निवासियों से पूछ रहे हैं यह अनुमान लगाने के लिए कि क्या वे चुनाव के दिन मतदान करेंगे, शोध की एक टीम एंथोनी ग्रीनवल्ड के नेत्रित्व में E.R.S. उलेखनीय रूप से वृद्धी करने में सक्षम थे अमेरिकी राष्ट्रपती चुनाव में मतदान करने वालों के बीच मतदान हुआ शायद इससे भी अधिक चालाग प्रतिबधता तकनीक दी हाल ही में चैरिटी के लिए टेलीफोन सॉलिसिटर द्वारा विक्सित किया गया आपने ध्यान दिया कि कॉल करने वाले आपसे किसी न किसी कारण से योगदान करने के लिए कह रहे हैं आपके वर्तमान स्वास्थे के बारे में पूछताच करके दिन शुरू होने लगते हैं और हाल चाल नमस्कार मिस्टर सुश्री टारगेट परसन वे कहते हैं आप कैसे हैं आज शाम महसूस कर रहा हूँ या आज आप कैसे हैं फोन करने वाले में इस प्रकार के परिचे के साथ तंबू केवल मित्रवत प्रतीत नहीं होता है और देखभाल करने वाला या आपको जवाब देने के लिए है जैसा कि आप आमतर पर ऐसे विनम्र लोगों के साथ करते हैं सथी पूछताच अपनी खुद की विनम्र सथी टिपपनी के साथ बस ठीक है या असली अच्छा या मैं बहुत अच्छा कर रहा हूँ धन्यवाद एक बार आपके पास है सारवजनिक रूप से कहा कि सब ठीक है वकील के लिए यह बहुत आसान हो जाता है उन लोगों की सहायता करने के लिए जिनके लिए सब कुछ ठीक नहीं है मुझे खुशी है इसे सुने क्योंकि मैं यह पूछने के लिए कॉल कर रहा हूँ कि क्या आप एक बनाने के इच्छुक हैं कि दुर्भाग्य पूर्ण पीडितों की मदद के लिए दान इस रणनीती के पीछे सिध्धान्त यह है कि जिन लोगों ने अभी अभी दावा किया है कि वे एक मिलनसार व्यक्ती के नियमित भाग के रूप में भी कर रहे हैं ठीक महसूस कर रहे हैं विनिमे प्रिनाम स्वरूप इसमें कंजूस दिखना अजीब लगेगा अपने स्वयम के स्वीकारे रूप से पसंदीदा परिस्थितियों के संदर्भ में अगर यह सब लगता है थोड़ा दूर की कोडी उपभोकता शोध करता डेनियल के निशकर्शों पर विचार करें हावर्ण जिन्होंने सिध्धान्त का परीक्षन किया डलास, टेकसास, निवासियों को बुलाया गया फोन पर और पूछा कि क्या वे एक प्रतिनिधी को अनुमती देने के लिए सहमत होंगी भूख राहत समिती की ओर से उन्हें बेचने के लिए उनके घर आने के लिए कुकीज, जिससे होने वाली आय का उप्योग भोजन की आपूर्ती के लिए किया जाएगा गरीब, जब अकेले प्रयास किया गया, तो वह अनुरोध, मानक अनुरोध 80 ION द्रिष्टिकुम ने केवल 18 प्रतिशत समझोता किया हालांकि, अगर, फोन करने वाले ने शुरू में पूछा, आज शाम आप कैसा महसूस कर रहे हैं और इंतजार किया मानक द्रिष्टिकुम पर आगे बढ़ने से पहले उत्तर के लिए, कई नोट योगे बाते हुई सबसे पहले, बुलाए गए 120 व्यक्तियों में से, सबसे अधिक 108 प्रतागत अनुकूल उत्तर दिया, अच्छा, ठीक है, असली अच्छी तरह से, आदी दूसरा, 32 प्रतिशत लोग जिन हैं, आप कैसा महसूस कर रहे हैं राद, प्रश्न कुकी विक्रेता को उनके घरों पर प्राप्त करने के लिए सहमत हुए, लगभग मानक याचना द्रिष्टिकों की सफलता दर का दो गुना तीसरा, सच संगती सिध्धान्त के लिए, लगभग हर कोई जो इस तरह से सहमत है विजिट ने, वास्तव में, घर पर संपर्ट किये जाने पर कुकी की खरीदारी की, 89 प्रतिश्राद, यह सुनिश्चित करने के लिए कि यह रणनीती अपनी सफलताओं को सरलता से उत्पन्न नहीं करती है क्योंकि एक वकील जो इसका उप्योग करता है, वह अधिक चिंतित और विनम्र लगता है जो इसका उप्योग नहीं करता है, हववर्ड ने एक और अधेयन किया इस समय कॉल करने वालों ने या तो इस सवाल के साथ शुरुआत की, आप यह कैसा महसूस कर रहे हैं संध्या और आगे बढ़ने से पहले प्रतिक्रिया की प्रतीक्षा की या के साथ कथन, मुझे आशा है कि आप आज शाम अच्छा महसूस कर रहे हैं और फिर आगे बढ़े मानक आगरह द्रिष्टिकों के लिए इस तथे के बावजूद की कॉलर प्रतेक्प्रकार की बातचीत की शुरूआत गर्म जोशी और मैत्री पूर्ण टिपपणी के साथ की आप कैसा महसूस कर रहे हैं तकनीक अब तक अपने प्रतिद्वंद्वी से बेहतर थी 33 प्रतिशत बनाम 15 प्रतिशत अनुपालन क्योंकि इसने अकेले शोशन किया अपने लक्षियों से सक्षम सार्वजनिक प्रतिबधता ध्यान दे की प्रतिबधता उन लक्षियों से भी दो गुना अनुपालन प्राप्त करने में सक्षम था हाला कि जिस समय यह हुआ था वह उन्हें पूरी तरह से लग रहा होगा एक पूरी तरह से सथी प्रशन का असंगत उत्तर फिर भी एक और काम पर सामाजिक जुजित्सु का बढ़िया उदाहरण एक प्रतिबधता को प्रभावी बनाने का प्रशन एक संख्या है उत्तरों का विभिन प्रकार के कारक प्रतिबधता की क्षमता को प्रभावित करते हैं हमारे भविशे के व्यवहार को बाधित करें के लिए डिजाइन किया गया एक बड़े पैमाने का कारेक्रम अनुपालन का उत्पादन अच्छी तरह से दिखाता है कि कितने कारक काम करते हैं इस कारेकरम की खास बात यह है कि यह व्यवस्थित रूप से आयोजित किया गया था दशकों पहले इन कारकों को नियोजित करना वैग्यानिक अनुसंधान से बहुत पहले था उनकी पहचान की कोरियाई युद्ध के दोरान पकड़े गए कई अमेरिकी सैनिकों को मिला चीनी कॉमरेड दोरा चलाये जा रहे कैदी ओफवोर पाउ, शिविरों में खुद को मुनिस्ट संघर्ष की शुरुआत में ही यह सपष्ट हो गया कि चीनियों ने व्यवहार किया बंदी अपने सहयोगियों उत्तर कोरियाई लोगों की तुलना में काफी अलग थे जिन्होंने अनुपालन हासिल करने के लिए जंगलीपन और कठोर सजा का समर्थन किया विशेश रूप से कुरूरता की उपस्थिती से बचने के लिए लाल चीनी किसमें लगे हुए हैं उन्होंने अपनी उदार नीती की संक्या दी जो वास्तव में एक थोस और उनके बंदियों पर परिश्कृत मनोवैग्यानिक हमला यूद्ध के बाद अमेरिकी मनोवैग्यानिकों ने लोटने वाले कैदियों से की ग्यहन पूछ ताज यह निर्धारित करने के लिए कि क्या हुआ था ग्यहन मनोवैग्यानिक जंच कुछ लोगों की अस्थिर सफलता के कारण कुछ हद तक कारवाई हुई चीनी कारेक्रम की ताकत उदाहरन के लिए चीनी बहुत प्रभावशाली थे अमेरिकियों को एक दूसरे को सूचित करने के लिए हड़ताली चुनाव में दुईतिय विश्व यूद्ध में अमेरिकी पाउज के विवहार पर भरोसा करें इसके लिए कारण दूसरों के बीच भागने की योजना जल्दी से उजागर हो गई थी और भागने के प्रयास लगभग हमेशा अस्फल होते हैं जब एक एस किप्ट हुआ था एक प्रमुक अमेरिकी निवेश दो एडगर स्कीन ने लिखा कोरिया में चीनी शिक्षा कारेकरम के प्रवर्तक चीनी आम तोर पर किसी को भी चावल का थैला देकर आदमी को आसानी से ठीक कर लेता है उसे अंदर कर रहा है वास्तव में चीनी में लगभग सभी अमेरिकी कैदी कहा जाता है कि शिविरों ने दुश्मन के साथ एक या एक रूप में सहयोग किया है अन्व चीनी जेल शिविर कारेकरम की एक परीक्षा से पता चलता है कि इसकी कार्मिक प्रतिबधता और निरंतर्ता के दबावों पर बहुत अधिक निर्भर थे कैदीयों से वांशित अनुपालन प्राप्त करें बेशक पहली समस्या चीनीयों का सामना करना यह था कि किस तरह से कोई सहयोग प्राप्त किया जाए अमेरिकी ये वे पुरुष थे जिन्हें प्रशिक्षित किया गया था कि वे कुछ भी नहीं प्रदान करें नाम, रैंक और सीरियल नंबर शारीरिक प्रूरता की कमी, कैसे? क्या बंदी ऐसे लोगों को सैन्ने जानकारी देने की उम्मीद कर सकते हैं? साथी कैदियों में बदलो, या सारवजनिक रूप से अपने देश की निंदा करो एनिस चीनी उत्तर प्रात्मिक था, छोटे से शुरू करें और निर्मान करें उदाहरण के लिए, कैदियों को अकसर बयान देने के लिए कहा जाता था मामूली रूप से अमेरिकी विरोधी या कम्यूनिस्ट समर्थक के रूप में अपरासंगिक प्रतीत होने के लिए सन्युक्त राजे अमेरिका परिपूर्ण नहीं है एक कम्यूनिस्ट देश में, यूए नियम प्लॉयमंद कोई समस्या नहीं है लेकिन एक बार ये मामूली अनुरोध थे अनुपालन, पुरुषों ने खुद को संबंधित को प्रस्तुत करने के लिए प्रेरित पाया अभी तक अधिक वास्तविक अनुरोध एक आदमी जो अभी अभी उसकी बात से सहमत था चीनी पूछताच करता कि संयुक्त राजे अमेरिका सही नहीं है तो हो सकता है कुछ तरीकों को इंगित करने के लिए कहा जिसमें उन्होंने सोचा था कि यह था मामला एक बार जब उसने खुद को इतना स्पष्ट कर लिया तो उसे एक बनाने के लिए कहा जा सकता है इन अमेरिका के साथ समस्याओं की सूची और उसके नाम पर हस्ताक्षर करने के लिए बाद में उसे अन्य लोगों के साथ चर्चा समूह में अपनी सूची पढ़ने के लिए कहा जा सकता है कैदी आखिरकार यह वही है जो आप वास्तव में मानते हैं अभी भी बाद में वह अपनी सूची का विस्तार करते हुए और चर्चा करते हुए एक निबंध लिखने के लिए कहा जा सकता है इन समस्याओं को अधिक विस्तार से चीनी तब उनके नाम और उनके निबंध का इस्तेमाल एक विरोधी में कर सकते हैं अमेरिकी रेडियो प्रसारन न केवल पूरे शिविर में प्रसारित हुआ, बलकि उत्तर कोरिया में अन्यपाउ शिविरों के साथ साथ अमेरिकी सेनाओं के लिए दक्षिन कोरिया अचानक वह खुद को एक सहयोगी, पाता, जिसके पास शत्रु को सहायता प्रदान की पता है कि उन्होंने निबंद बिना लिखा था कोई भी मजबूत धमकी या जब्रदस्ती कई बार एक आदमी बदल जाता खुद की छवी विलेक के अनुरूप होने के लिए और नए कॉल मजदूर लेबल जिसके परिणामस्वरूप अक्सर सहयोग के और भी व्यापक कारे होते हैं भोजन इस प्रकार जबकी केवल कुछ पुरुष सहयोग से बचने में सक्षम थे पूरी तरह से दो शीन के अनुसार बहु संखेक एक में सहयोग करते हैं समय या कोई अन्वे ऐसी चीजें करके जो उन्हें तुच लगती थी लेकिन जो चीनी अपने फाइदे के लिए मुड़ने में सक्षम थे यह बराबर था स्वी का रोकती, आत्म आलोचना और जानकारी प्राप्त करने में विशेश रूप से प्रभावी पूचताच के दोरान, यदी चीनी इस द्रिष्टिकों की सूक्षम शक्ती के बारे में जानते हैं, तो उसे आश्चरे की बात नहीं है कि अनुपालन में रुची रखने वाले लोगों का एक और समुह इसकी उप्योगिता से भी वाकिफ है कई व्यावसाइक संगठन इसे नियोजित करते हैं नियमित तोर पर, विक्रेता के लिए रन्नीती एक बड़ी खरीद प्राप्त करने की है एक छोटे से शुरू, लगभग कोई भी छोटी विक्री करेगी, क्योंकि उस छोटे से लेंदेन का उद्देशे लाब नहीं है यह प्रतिबद्धता है आगे खरीद, यहां तक की बहुत बड़ी खरीद से स्वाभाविक रूप से प्रवाहित होने की उम्मीद है प्रतिबद्धता व्यापार पत्री का अमेरिकन सेल समयन में एक लेग इसे संक्षेप में कहें सामान ने विचार पूरन अपंक्ती वित्रन के लिए मार्ग प्रशेस्ट करना है एक छोटे से आदेश से शुरू इसे इस तरह से देखें, जब कोई व्यक्ति आपके व्यापार के लिए एक आदेश पर हस्ताक्षर किये हैं भले ही लाब इतना छोटा है कि इसे बनाने में लगने वाले समय और प्रयास की शायद ही भरपाई हो पाती है कॉल, वह अब एक संभावना नहीं है, वह एक ग्राहक है अंततह प्राप्ट करने के लिए एक छोटे से अनुरोध के साथ शुरू करने की रणनी थी संबंधित बड़े अनुरोधों के अनुपालन का एक नाम है फुटेइनद दर्वाजा तकनीक सामाजिक वैग्यानिकों को सबसे पहले इसकी प्रभावशीलता के बारे में पता चला वन नाइन सिक्स जीरू के दशक के मधे में जब मनो वैग्यानिक जोनाथन फ्रीड मैन और स्कॉट फ्रेजर ने डेटा का एक आश्चरेजनक सेट प्रकाशित किया उन्होंने परिणामों की सूचना दी एक प्रयोग जिसमें एक शोद करता, एक स्वयन सेवक कारे करता के रूप में प्रस्तुत करता है एक आवासिय कैलिफोर्निया पड़ोस बनाने में घर घर गया था गरिहस्वामियों का एक बेत्तु का अनुरोध घर वालों से पूछा गया उनके सामने के लौन पर एक सारवजनिक सेवा बिलबोर्ड स्थापित करने की अनुम्ती देने के लिए यह जानने के लिए कीचिन्ह कैसा दिखेगा, उन्हें दिखाया गया था एक आकर्शक घर को दर्शाने वाला फोटोग्राफ जिसका द्रिश ये लगभग था एक बहुत बड़े, खराब अक्षर वाले साइन रीडिंग ड्राइव द्वारा पूरी तरह से असपष्ट, सावधानी से हालांकी अनुरोध सामानने रूप से और समझधारी से किया गया था में अन्य निवासियों के महान बहुमत, 83 प्रतिशत, ने इनकार कर दिया शेत्र, लोगों के इस विशेश समूह ने काफी अनुकूल प्रतिक्रिया व्यक्त की एक पूर्ण 76, उनमें से प्रतिशत ने अपने सामने के यार्ड के उप्योग की पेशकश की उनके चौन काने वाले अनुपालन का मुख्य कारण है कुछ ऐसा जो उनके साथ लगभग दो सप्ताह पहले हुआ था, वे चालक सुरक्षा के लिए एक छोटी सी प्रतिबद्धता की थी एक अलग स्वयन से वक, कारेकरता उनके दरवाजे पर आया था और उन्हें स्वीकार करने और प्रदर्शित करने के लिए कहा था तीन इंच का एक छोटा सा चिन्ह जिसमें लिखा होता है कि सुरक्षित चालक बने यह ऐसा था तुच्च अनुरोध है कि उनमें से लगभग सभी ने इसके लिए सहमती व्यक्त की थी लेकिन प्रभाव उस अनुरोध के बहुत बड़े थे क्योंकि उन्होंने मासूमियत से पालन किया था कुछ हफ़ते पहले एक तुच्च सुरक्षित ड्राइविंग अनुरोध के साथ ये ग्रिहस्वामी उलेखनिय रूप से किसी अन्य का पालन करने के लिए तैयार हो गए अनुरोध जो आकार में बड़े पैमाने पर था फ्रीड मैन और फ्रेजर यही नहीं रुके उन्होंने थोड़ी अलग कोशिश की मकान मालिकों के दूसरे नमूने पर प्रक्रिया ये लोग सबसे पहले कैलिफोर्निया रखने के पक्ष में एक याचिका पर हस्ताक्षर करने का अनुरोध प्राप्त हुआ सुंदर बेशक लगभग सभी ने हस्ताक्षर किये क्योंकि राजे सौंदर्य जैसे सरकार में दक्षता या अच्छी प्रसवपूर्व देखभाल उन मुद्दों में से एक है लगभग कोई भी विरोधी नहीं है लगभग दो सप्ताह प्रतीक्षा करने के बाद फ्रीड मैं और फ्रेजर ने इन ही घरों में पूछने के लिए एक नया स्वयन सेवक कारे करता भीजा निवासियों को बड़े ड्राइव सावधानी से हस्ताक्षर करने की अनुमती देने के लिए उनके लौन कुछ मायनों में उनकी प्रतिक्रिया सबसे आश्चरेजनक थी अधेयन में गरिहस्वामियों में से कोई भी इन में से लगभग आधे लोग ग्राइव केरफुली बिलबोर्ड की स्थापना के लिए सहमती दी यहां तक की हालाग की उन्होंने हफ्तों पहले जो छोटी प्रतिबधता की थी वह नहीं थी चालक सुरक्षा लेकिन एक पूरी तरह से अलग सारवजनिक सेवा विशय के लिए राजे सौनदरी क्रण सबसे पहले यहां तक की फ्रीडमैन और फ्रेजर भी अपने निशकर्षों से चकित थे राजे सौनदरी का समर्थन करने वाली याचिका पर हस्ताक्षर करने की छोटी सी हरकत क्यों फिक्षन लोगों को एक अलग और बहुत कुछ करने के लिए तैयार होने का कारण बनता है बड़ा एहसान अनिस पश्टी क्रणों पर विचार करने और उन्हें त्यागने के बाद फ्रीडमैन और फ्रेजर ने एक समाधान पेश किया जिसने पहेली सौंदर एकरण याचिका पर हस्ताक्षर करने से बदल गया नजरिया एन लोगों का खुद का था वे स्वयम को जनुत्साही नागरिक के रूप में देखते थे जो अपने नागरिक सिध्धानतों पर काम किया जब दो हफ़ते बाद उन से पूछा गया ग्राइव को सावधानी पूर्वक प्रदर्शित करके दूसरी सारवजनिक सेवा करने के लिए संकेत उन्होंने अपने नवगठित के अनुरूप होने के लिए अनुपालन किया आत्मचविया फ्रीड मैन और फ्रेजर के अनुसार प्राप्त करने के बारे में व्यक्ति की भावनाओं में परिवर्तन क्या हो सकता है शामिल या कार्रवाई करना एक बार जब वह एक अनुरोध पर सहमत हो जाता है तो उसका रविया बदल सकता है वह अपनी नजर में इस तरह का बन सकता है वह व्यक्ति जो इस तरह का काम करता है, जो किये गए अनुरोधों से सहमत होता है अजनभियों द्वारा जो उन चीजों पर कारवाई करता है, जिन पर वह विश्वास करता है, जो सह, अच्छे कारणों से काम करता है फ्रीड मैन और फ्रेजर के निशकर्ष हमें जो बताते हैं वह बहुत ही अच्छा होना चाहिए तुछ अनुरोधों से सहमत होने के बारे में सावधान रहें ऐसा समझोता नहीं हो सकता केवल बहुत समान, बहुत बड़े पुन, त्विस्क्स के साथ हमारे अनुपालन को बढ़ाए यह हमें विभिन्न प्रकार के बड़े उपकार करने के लिए और अधिक इच्छुक बना सकता है जो केवल उस छोटे से दूर से जुड़े हुए हैं, जो हमने पहले किया था यह हिस प्रकार है दूसरा, सामान्य प्रकार का प्रभाव छोटी प्रतिबद्धताओं में चिपा हुआ है जो मुझे डराता है यह मुझे इतना डराता है कि मैं शायद ही कभी किसी याचिका पर हस्ताक्षर करने को तयार हूँ अधिक उस पद के लिए भी जिसका मैं समर्थन करता हूँ इस तरह की कारवाई की क्षमता है नकेवल मेरे भविशे के व्यवहार को बलकी मेरी आत्मच्वी को भी प्रभावित करता है मैं शायद नहीं चाहता और एक बार जब किसी व्यक्ती की स्वयम की छवी बदल जाती है तो सभी प्रकार के जो शोशन करना चाहता है उसे सुक्षमलाब उपलब्ध हो जाते है वह नई छवी फ्रीड मैन और फ्रेजर के मकान मालिकों में से किसने सोचा होगा कि स्वयन सेवक कारे करता जिसने उन्हें एक राजे सौन्दरे पर हस्ताक्षर करने के लिए कहा TION याचिका वास्तव में उन्हें एक सुरक्षित ग्राइविंग प्रदर्शित करने में दिल्चस्पी थी बिल्बूर्ड दो हफ्ते बाद और उनमें से किसे शक हो सकता था कि बिल्बोर्ड प्रदर्शित करने का उनका निर्णे काफी हद तक किसके कारे के कारण था याचिका परहस्ताक्षर कोई नहीं, मुझे लगता है अगर बाद में कोई पच्चतावा हुआ हो बिल्बोर्ड उपर चला गया, वे किसको जिम्मेदार ठहरा सकते थे लेकिन खुद और उनकी खुद की बेहद मजबूत नागरिक भावना वे शायद कैलिफोर्निया को सुन्दर रखने वाले व्यक्ती को कभी भी नहीं माना याचिका और जुजित्सु का वह सब ग्यान, ध्यान देग की सभी फुटेंदड़ोर विशेशगे उत्साहित हैं एक ही बात आप छोटी प्रती बद्धताओं का उप्योग प्रती बेटे की आत्मच्वी, आप उनका उप्योग नागरिकों को सारवजनिक सेवा में बदलने के लिए कर सकते हैं वी एंटी एस, ग्राह को, कैदियों में, सहयोगियों में संभावनाए और, एक बार जब आप एक आदमी की आत्मच्वी प्राप्त कर लेते हैं, जहां आप उसे चाहते हैं, तो उसे पालन करना चाहिए स्वाभाविक रूप से आपके अनुरोधों की एक पूरी श्रिंखला के साथ जो संगत हैं खुद का यह द्रिष्टिकुम हाला कि सभी प्रतिबधताय आत्मच्वी को प्रभावित नहीं करती हैं निश्चित हैं शर्तों में प्रभावी होने की प्रतिबधता के लिए मौजूद होना चाहिए इस तरह यह जानने के लिए कि वे क्या हैं, हम एक बार फिर से देख सकते हैं कोरिया के चीनी जेल शिविरों में अमेरिकी अनुभव यह आयात है यह समझने के लिए कि चीनियों का प्रमुख इरादा सरल नहीं था अपने बंदियों से जानकारी हासिल करने के लिए उन्हें समझाना था अपने दृष्टिकों और स्वयम के दृष्टिकों को बदलने के लिए अपनी राजनीती के बारे में यूद्ध में अपने देश की भूमिका और सामयवाद की प्रणाली और इस बात के प्रमान हैं कि कारेक्रम ने अकसर खत्रनाक तरीके से काम किया नियूरो साइकियेट्रिक मूल ल्यांकन टीम के प्रमुख डो हेन्री सेगल ने कहा कि यूद्ध के अंत में लोटने वाले पाउज की जांच की बताया कि यूद्ध से संबंधित विश्वासों को काफी हद तक स्थानां तरित कर दिया गया था अधिकांश पुरुषों का मानना था चीनी कहानी है कि सन्यूक्त राजे अमेरिका ने रोगान उयुद्ध का इस्तेमाल किया था और कई लोगों ने महसूस किया कि उनकी अपनी सेनाय शुरुआत में शुरुआती हमलावर थी युदद के राजनीतिक द्रिष्टिकों में इसी तरह की घुसपैट की गई थी पुरुषों कई लोगों ने चीनी कम्यूनिस्टों के प्रती नाराजगी व्यक्त की लेकिन साथ ही साथ उन्होंने जो अच्छा काम किया है के लिए उनकी प्रशनसा की चीन दूसरों ने कहा कि हालां की सामयवाद काम नहीं करेगा अमेरिका मुझे लगता है कि यह एशिया के लिए अच्छी बात है ऐसा प्रतीत होता है कि चीनीयों का वास्तविक लक्षे संशोधित करना था कम से कम एक समय उनके बंदियों के दिल और दिमाग अगर हम उनके को मापें दल बदल, विश्वास खात, बदले हुए द्रिष्टिकों और के संदर्भ में उपलब्धी विश्वास, खराब अनुशासन, खराब मनोबल, खराब भावना और संदेह के रूप में अमेरिका की भूमिका, दो सहगल ने निशकर्ष निकाला की, उनके प्रयास अत्यधिक थे सफल क्योंकी प्रतिबद्धता रन्नीती का एक हिस्सा था दिल और दिमाग पर चीनी हमला, यह काफी जानकारी पूर्ण है उनके द्वारा उप्योग की जाने वाली रन्नीती की विशिष्ट विशेष्टाओं की जांच करने के लिए जादू अधिनियम लोग वास्तव में क्या महसूस करते हैं और विश्वास करते हैं इसका हमारा सबसे अच्छा सबूत कम से कम आता है उनके शब्दों से उनके कामों से परिवेक्षक यह तै करने की कोशिश कर रहे हैं कि क्या मनुशे अपने कारियों को करीब से देखने जैसा है चीनियों ने क्या खोजा है यह है कि आदमी खुद इस सबूत का इस्तेमाल यह तै करने के लिए करता है कि वह क्या है, पसंद, उसका व्यवहार उसे अपने बारे में बताता है, यह का एक प्राथमिक स्रूत है, उनके विश्वासों और मूलियों और द्रिश्टिकोंगों के बारे में गठन, समझ, पूरी तरह से आत्मधारना के इस महत्वपूर्ण सिधान्त के बारे में, चीनि जानते थे, ये, कारवाया अपना टोल लेना शुरू कर देंगी, जिससे पुरुषों को अपना परिवर्तन करना होगा, उन्होंने जो किया उसके साथ संग्रेखित करने के लिए स्वयम के विचार, लेखन एक प्रकार की पुष्टी करने वाली कारवाय थी, जिसे चीनिय जो ने आग्रह किया था, पुरुषों पर लगात्तार कैदियों के लिए यह कभी भी पर्याप्त नहीं था, चुपचाप सुने या चीनी लाइन से मौखिक रूप से सहमत हों, वो थे, हमेशा इसे लिखने के लिए भी धक्का दिया, तो इरादे चीनी थे, एक लिखित ब नोवैग्यानिक एडगर्सकीन ने एक मानक सिध्धान्त का वर्णन किया है, इन शर्तों में चीनियों की सत्ररणनी थी, एक और तकनीक यह थी कि आदमी को प्रशन लिखने के लिए कहा जाए, और फिर, कम्यूनिस्ट समर्थक, उत्तर, अगर उसने इसे लिखने से इनकार कर दिया, स्वेच्छा से उसे नोटबुक्स से कॉपी करने के लिए कहा गया, जो एक हानिरहित परियाप्त रियायत की तरह लग रहा होगा, लेकिन उह, वे, हानिरहित, रियायतें, हम पहले ही देख चुके हैं, कि कैसे एपी, माताप पिता की तुछ प्रतिबधताओं से आगे असाधारन विवहार हो सकता है, वाई, और चीनी जानते थे कि एक प्रतिबधता उपकरन के रूप में, एक लिखिद, घोशना के कुछ बड़े फायदे हैं, सबसे पहले यह भौतिक प्रदान करता है, सबूत है कि अधिनियम हुआ, एक बार एक आदमी ने लिखा ज उपलब्ध नहीं थे, क्योंकि वे विशुद्ध रूप से मौखिक बयानों के लिए हैं, नहीं, वहाँ, यह उनकी अपनी लिखावट में था, एक अप्रिवर्तनिय रूप से प्रलेखित अधिनियम द्राइविंग, उसे अपने विश्वासों और अपनी छवी को उसके अनुरूप बनाने के लिए जो उसके पास था, निर्विवाद रूप से किया, लिखित वसीयत नामा का दूसरा लाब यह है, कि इसे दिखाया जा सकता है, अन्य लोग, बेशक, इसका मतलब है, कि इसका इस्तेमाल उन लोगों को मनाने के लिए किया जा सकता है, लोग, यह उन्हें अपने स्वयम के द्रिष्टिकों को प्रतेक्ष रूप से बदलने के लिए राजी कर सकता है बयान की लेकिन प्रतिबधता के उद्देशे से अधिक महित्वपूर्ण में यह उन्हें समझा सकता है कि लेखत वास्तव में विश्वास करता है कि क्या लिखा गया लोगों में यह सोचने की स्वाभाविक प्रवरित्ती होती है कि एक कथन उस व्यक्ती के वास्तविक द्रिष्टिकों को दर्शाथता है जिसने इसे बनाया है आश्चरे की बात क्या है यह है कि वे ऐसा तब भी सोचते रहते हैं जब वे जानते हैं कि व्यक्ती स्वतंत्र रूप से बयान देने का विकल्प नहीं चुना कुछ वैग्यानिक प्रमान है कि यह मामला एक अधेयन से आता है मनोवैग्यानिक एडवर्ड जोन्स और जेम्स हैरिस जिन्होंने लोगों को दिखाया निबंद जो फिदेल कास्त्रो के अनुकूल था और उनसे अनुमान लगाने के लिए कहा इसके लेखक की सच्ची भावनाए जोन्स और हैरिस ने इन में से कुछ लोगों को बताया कि लेखक ने कास्त्रो समर्थक निबंद लिखने के लिए चुना था और उन्होंने बताया अन्वी लोग जिन्हें लेखक को के पक्ष में लिखने के लिए कहा गया था कास्त्रो अजीब बात ये थी कि वो लोग भी जो ये जानते थे लेखक को कास्त्रो समर्थक निबंद करने के लिए नियुक्त किया गया था अनुमान लगाया गया था कि वह कास्त्रो को पसंद आया ऐसा लगता है कि विश्वास का बयान एक ट्लिक पैदा करता है वर इसे देखने वालों की प्रतिक्रिया जब तक इसके पुखता सबूत नहों इसके विप्रीद प्रेक्षक स्वतह ही यह मान लेते हैं कि जो कोई बनाता है इस तरह के एक बयान का मतलब है एक कैदी की आत्मच्वी पर दोहरे प्रभाव के बारे में सोचें जिसने चीनी समर्थक या अमेरिकी विरोधी बयान लिखा हो इतना ही नहीं था उनकी कारवाई का एक स्थाई व्यक्तिगत अनुस्मारक यह भी मनाने की संभावना थी उनके आसपास के लोगों ने कहा कि यह कथन उनके वास्तविक विश्वासों को दर्शाता है और जैसा कि हम अध्याय फोर में देखेंगे हमारे आसपास के लोग जो सोचते हैं वह हमारे बारे में सथ है यह निर्धारित करने में बहुत महत्व पूर्ण है कि हम स्वयं क्या सोचते हैं सथ है उदाहरन के लिए एक अधेयन में पाया गया कि यह सुनने के बाद कि वे गलत थे पक्षिय धर्मार्थ लोग, निउ हेवन, कनेक्टिकट, गरिहिनियों ने दिया मल्टीपल स्केले रोसिस एसोसियेशन से एक प्रचारक को बहुत अधिक पैसा भोजन, जाहिरा तोर पर मात्र ग्यान है कि किसी ने उन्हें देखा धर्मार्थ ने इन महिलाओं को अपने कारियों के अनुरूप बनाने के लिए प्रेरित किया उनके बारे में दूसरे की धारना एक बार सक्रिय प्रतिबधता हो जाने के बाद आत्मच्वी को निचोड़ा जाता है दोनों तरफ से स्थिर्ता के दबाव से अंदर से एक है आत्मच्वी को कारवाई के अनुरूप लाने का दबाव बाहर से, एक कम दबाव है, इस छवी को उसके अनुसार समायोजित करने की प्रवरित्ती, जिस तरह से दूसरे हमें समझते हैं, और क्योंकि दूसरे हमें विश्वास करने वाले के रूप में देखते हैं, हमने क्या लिखा है, भले ही हमारे पास इस मामले में बहुत कम विकल हम एक बार फिर से आत्मच्वी को अनुरूप बनाने के लिए एक खेंचाव का अनुभव करेंगे, लिखित बयान, कोरिया में कैदियों को लाने के लिए कई सुक्ष्म उपकरनों का उपयोग किया जाता था, बिना किसी प्रत्यक्ष दबाव के लिखिये की चीनी क्या चा जानते हैं कि वे जीवित थे, उसी समय पुरुषों को पता था कि उनके कैदी मिल को सेंसर कर रहे थे और केवल कुछ पत्र ही भेजे जा रहे थे, शिविर से बाहर जाने की अनुम्ती, यह सुनिश्चित करने के लिए कि उनके स्वयम के पत्र जारी किये जाएंगे, कुछ कैदी अपने संदेशों में शांती अपील, दावे शामिल करने लगे, दयालू विवहार और सामयवाद के प्रती सहानुभूती रखने वाले बयान, एनिस, आशा थी कि चीनी इस तरह के पत्रों को सतह पर लाना चाहेंगे और, इसलिए उनकी डिलीवरी की अनुम्ती से बहुत लाब हुआ, अमेरिकी सेवा द्वारा कम्यूनिस्ट समर्थक बयानों की उपस्थिती से, वाइसमेन दूसरा, बंदी धर्मो पदेश की सेवा में, उन्होंने, शारीरिक बल की उंगली उठाय बिना, कई पुरुशों को आगे बढ़ने के लिए मिल गया, चीनी क के लिए पुरसकार हमेशा छोटे थे, कुछ सिगरेट या थोड़े से फल, लेकिन इतने कम थे कि वे, पुरुशों से बहुत रुची पैदा की, आमत और पर विजेता निबंध था, जिसने एक ठोस रूप से कम्यूनिस्ट समर्थक रुख अपनाया, लेकिन हमेशा नहीं एनिस, चीनी यह समझने के लिए काफी बुद्धिमान थे कि अधिकांश कैदी करेंगे, एक प्रतियोगिता में प्रवेशन करें कि वे केवल एक कम्यूनिस्ट लिख कर जीच सकते हैं पत और चीनी काफी चतुर थे यह जानने के लिए कि छोटे पौधे कैसे लगाये जाते हैं, पुरुषों में सामयवाद के प्रती प्रती बद्धताओं का पालन पोशन किया जा सकता है, बाद में खिलना, तो पुरसकार कभी कभी एक निबंध को दिया जाता था जो इस प पुरुषों ने प्रती योगिताओं में स्वेच्छा से भाग लेना जारी रखा, क्योंकि उन्होंने देखा कि वे अत्यधिक अनुकूल निबंध के साथ जीत सकते हैं, अपने ही देश को, लेकिन शायद इसे समझे बिना, वे करने लगे, बेहतर बनाने के लिए अपने निबंधों को सामयवाद की ओर थोड़ा सा चायांकित करें, जीतने का मौका, चीनी किसी भी रियायत पर उचाल के लिए तयार थे, कम्यूनिस्ट हट धर्मिता के लिए और सहन करने के लिए स्थिरता दबाव लाने के लिए, यह, एक स्वैच्छिक निबंध के भीतर एक लिखित घोशना के मामले में, वे सहयोग की दिशा में निर्मान करने के लिए एक पूर्ण प्रतिबधता थी, और रूपांतरन अन्य अनुपालन पेशेवर भी प्रतिबधता के बारे में जानते हैं, लिखित बयानों की शक्ती, बेहद सफल एमवेकोर, उदाहरन के वेक्तिगत बिक्री लक्षे निर्धारित करने और उन लक्षियों के लिए खुद को प्रतिबध करने के लिए, वेक्तिगत रूप से उन्हें कागज पर रिकॉर्ड करना, आरंब करने से पहले एक अंतिम युक्ती, एक लक्षे निर्धारित करें और उसे लिख लें, लक चीजों को लिखने के बारे में कुछ जादूई है, तो एक लक्षे निर्धारित करें और नीचे लिखें, जब आप उस लक्षे तक पहुच जाए, तो दूसरा सेट करें और लिखें, वह नीचे, आप बंद और चल रहे होंगे, अगर एमवे के लोगों ने लिखने के बार में कुछ जादूई पाया है, चीजे नीचे तो अनव्यावसाइक संगठन है, कुछ दोर टू डोर, बिक्री कमपनियां लड़ाई के लिए लिखित प्रतिबधताओं के जादू का उपयोग करती हैं, कूलिंग ओफ, कानून हाल ही में कई राजियों में पारित हुए हैं, कानून तयार किये गए हैं, आइटम खरीदने के कुछ दिनों बाद ग्राहकों को रद्द करने की अनुमती देने के लिए, बिक्री और एक पूर्ण वापसी प्राप्त करें, सबसे पहले इस कानून ने हार्दसेल को चोट पहुँचाई, कमपनियों को गहराई से, क्योंक कि वे उच्च दबाव की रणनीती पर जोर देते हैं, उनके ग्राहक अक्सर खरीदते हैं, इसलिए नहीं कि वे उत्पाद चाहते हैं, बलकि इसलिए कि उन्हें धोखा दिया जाता है, या विक्री में धमकाया जाता है, जब नए कानून गए, प्रभावी रूप से इन ग दीकरण की संक्या में भारी वृद्धी, उनके पास केवल सेल्समेन के बजाय ग्राहक सेल्स एग्रीमेंट भरें, मुताबिक एक प्रमुख विश्वकोष कंपनी के विक्री प्रशिक्षन कारेक्रम में कि व्यक्तिगत प्रतिबधता अकेले एक बहुत ही महित्व थाबित हुई है, ग्राहकों को उनके पीछे हटने से रोकने में मनोवैग्यानिक सहायता, ठेके, MV Corporation की तरह, फिर, ये संगठन, पाया है कि कुछ खास होता है, जब लोग व्यक्तिगत रूप से, अपनी प्रतिबधताओं को कागज पर उतारें, उन्होंने जो लिखा है, उस पर खरे उत्रते हैं, नीचे, व्यवसायों के लिए, जादू, को भुनाने का एक और आम तरीका, एक निर्दोश दिखने वाले के उप्योग के माध्यम से लिखित घोशनाएं होती हैं, प्रचार उपकरण, सामाजिक प्रभाव के हतियारों का अधेयन शुरू करने से पहले, मुझे आश्चरे होता था कि प्रॉक्टर इंड गैंबल और जैसी बड़ी कमपनियां क्यों, सामाने खादे पदार्थ हमेशा 25, 50 या 100 शब्द या उससे कम चला रहे हैं, प्रशन सा पत्र प्रतियोगिताएं, वे सभी एक जैसे लगते हैं, प्रतियोगी 2, एक संक प्रतियोगिता के लिए नहीं की आवशेक्ता होती है, खरीद फरोक्त, प्रविष्टी जमा करने वाला कोई भी व्यक्ति पात्र है, फिर भी कमपनियां के बाद प्रतियोगिता की भारी लागत वहन करने के लिए अजीब तरह से तैयार प्रतित होते हैं, प्रतियोगिता, मैं अभेरान नहीं हूँ, प्रशन साप्त्र प्रतियोगिताओं के प्रतियोगिताओं के लिए अजीब लिए अजीब दात्र है, उत्पाद को पसंद करने के रूप में रिकॉर्ड पर जाने के लिए जितना संभव हो सके, कोरिया में उत्पाद, चीनी सामयवाद का एक ब्रांड था, संयुक्त राजे अमेरिका में यह हो सकता है, छली हटा प्रतिभागी स्वेच्छा से आकरशक के लिए निबंद लिखते हैं, पुरसकार की उनके पास जीतने का केवल एक छोटा सा मौका है, लेकिन वे जानते हैं कि एक निबंद के लिए जीतने का कोई मौका होने के लिए इसमें प्रशंसा शामिल होनी चाहिए, उत्पाद के इसलिए वे उत्पाद की प्रशंसनिय विशेश्टाएं पाते हैं और उनके निबंदों में उनका वर्णन करें, परिणाम कोरिया में सैकडों पुरुष हैं, या अमेरिका में सैकडों हजारों लोग जो लिखित में गवाही देते हैं, उत्पाद की अपील के लिए और ज इखित वसीयत नामा के बारे में लाने में प्रभावी हैं, वास्तविक व्यक्तिगत परिवर्तन यह है कि उन्हें इतनी आसानी से सारवजनिक किया जा सकता है, एनिस, कोरिया में कैदी के अनुभव ने चीनियों को इसके बारे में काफी जागरूप दिखाया, एक महत्व पूर्ण मनोवैग्यानिक सिधान, सारवजनिक प्रतिबधताएं होती हैं, स्थाई प्रतिबधताएं, चीनियों ने लगातार प्रो, उनके बंदियों के कम्यूनिस्ट बयान दूसरों द्वारा देखे गए, एक आदमी जो, एक राजनीतिक निबंध लिखा था जिसे ची या यहां तक किशिविर रेडियो प्रसारण पर इसे पढ़ने के लिए, जहां तक चीनियों का सवाल है, जनता जितनी ज्यादा बेहतर होगी, क्यों? जब भी कोई ऐसा स्टैंड लेता है, जो दूसरों को दिखाई देता है, तो वह उठता है, एक सुसंगत व्यक्ती की त तरह दिखने के लिए उस स्टैंड को बनाए रखने के लिए ड्राइव करें, याद रखें कि पहले इस अध्याय में हमने वर्णन किया था कि कितना वांचनी अच्छा है, व्यक्तिगत स्थिर्ता एक विशेशता के रूप में है, उसके बिना कोई कैसे हो सकता है, चंचल, अनिश्चिद, विशाल, बेखरा हुआ या अस्थिर के रूप में आंका गया, कैसे? इसके साथ किसी को तरकसंगत, आश्वस्त, भरोसेमन और ध्वनी के रूप में देखा जाता है, इस संदर्भ में यह शायद ही आश्चरे की बात है, कि लोग इससे बचने की कोशिश कर असंगती की दृष्टी, दिखावे के लिए, फिर अधिक सारवजनिक खड़े रहे, हम इसे बदलने के लिए उतने ही अनिच्चुक होंगे, इस बात का उदाहरन की कैसे सारवजनिक प्रतिबधताएं हटधर्मिता की ओर ले जा सकती है, प्रदर्शन किये गए एक प्रसि मूल प्रक्रिया कॉलेज के छात्रों को पहले अनुमान लगाना था, उनके अपने दिमाग में उन्हें कितनी लंबी लाईने दिखाई गई, इस समय, छात्रों के एक नमूने को खुद को सारवजनिक रूप से अपने लिए प्रतिबध करना पड़ा, प्रारंभिक निर न उन्हें लिखकर, उनके नाम पर हस्ताक्षर करके, और उन्हें प्रयोग करता में बदलना, छात्रों का दूसरा नमूना, उन्होंने भी अपने पहले अनुमानों के लिए खुद को प्रतिबध किया, लेकिन उन्होंने ऐसा किया, निजी तोर पर उन्हें मैजिक राइटि प्रतिबध नहीं किया, अपने शुरुआती अनुमानों के लिए खुद को, उन्होंने सिर्फ अनुमानों को ध्यान में रखा, निजी तोर पर, इस तरह, D.E.U.T.S.C.H. और जेरार्ड ने बड़ी चतुराई से कुछ के लिए व्यवस्था की थी, छात्रों को खुद को सारवजनिक रूप से प्रतिबध करने के लिए, कुछ निजी तोर पर, और कुछ को नहीं, उनके प्रारमभिक निरनेयों के लिए बिलकुल, D.E.U.T.S.C.H. और जेरार्ड क्या खोजना चाहते थे, बाहर तीन प्रकार के छात्रों में से कौन सा सबसे अधिक इच्छुक होगा, जानकारी प्राप्त करने के बाद अपने पहले निरने पर ठिके रहने के लिए की, निरने गलत थे, तो सभी छात्रों को नया सबूत दिया गया, यह सुझाव देते हुए कि उनके प्रारमभिक अनुमान गलत थे और वे थे, फिर उनके अनुमानों को बदलने का जब नया सबूत पेश किये गए जो निर्नेयों के ज्ञान पर सवाल उठाते थे कि कभी अपना सिर नहीं छोड़ा था, ये चात्र सबसे अधिक प्रभावित थे, जिसे उन्होंने सही के रूप में देखा था, उसे बदलने के लिए नई जानकारी. फैसला प्रारंभिक विकल्पों के अनुरूप रहें, लेकिन D.E.U.T.S.C.H. और जेरार्ड पाया की अब तक यह वे छात्र थे जिन्होंने सारवजनिक रूप से अपना रिकॉर्ड किया था, प्रारंभिक पद जिन्होंने उन पदों से हटने से सबसे अधिक द्रिलता से इनकार क किया, बाद में सारवजनिक प्रतिबधता ने उन्हें सबसे जिद्धी बना दिया था, के सभी इस प्रकार की जिद उन स्थितियों में भी हो सकती है, जहां सा ठीकता, संगती से अधिक महत्व पूर्ण होना चाहिए, एक अधेयन में, जब छह या बारह वेक्ती प्रयोग मतदान के बजाए हाथों के द्रिश्य प्रदर्शन के साथ राय, एक बार, जूरी सदस्यों ने अपने प्रारमविक विचारों को सारवजनिक रूप से बताया था, वे अनुम्ती देने के लिए अनिच्छुक थे, खुद को सारवजनिक रूप से बदलने के लिए, या त क्या आपको कभी खुद को के रूप में खोजना चाहिए इन शर्तों के तहट जूरी के अग्रदूद तो आप कम कर सकते हैं सारवजनिक मतदान के बजाए एक रहस्य चुनकरत रिशंको जूरी का जोखिम तकनीक D.E.U.T.S.C.H. और जेरार्ड ने पाया कि हम अपने निर्नेयों के प्रती सच्चे हैं अगर हमने खुद को उनसे सारवजनिक रूप से बांध लिया है तो इसका अच्छा इस्तेमाल किया जा सकता है लोगों को खुद से छुटकारा दिलाने में मदद करने के लिए समर्पित संगटनों पर विचार करें बुरी आदतों से कई वजन घटाने वाले क्लीनिक उदाहरन के लिए समझते हैं कि अक्सर वजन कम करने का व्यक्ती का निजी निर्ने बहुत कम जोल होगा बेकरी की खेडकियों की जिल मिलाहट का सामना करने के लिए खाना पकाने का इंतजार सुगंध और देर रात सारा ली विग्यापनों में इसलिए वे यह देखते हैं कि निर्ने सारवजनिक प्रतिबधता के स्तंभों द्वारा समर्थित है उन्हें जरूरत है ओप्रेटरों की रिपोर्ट है कि अकसर यह सरल तकनीक काम करती है जहां सभी अन्य विफल हो गया है बेशक संगलगन होने के लिए किसी विशेश क्लिनिक को भुगतान करने की आवशेकता नहीं है एक सहयोगी के रूप में एक द्रिशेमान प्रतिबधता सैन डिएगो की एक महिला ने बताया मुझे कैसे उसने अंततह खुद को रोकने में मदद करने के लिए एक सारवजनिक वादा किया धूमरपान मुझे याद है जब मैंने एक और वैग्यानिक अधेयन के बारे में सुना था यह दर्शाथता है कि धूमरपान कैंसर का कारण बनता है हर बार उन में से एक चीजें सामने आई मैंने छोड़ने की ठान ली लेकिन मैं कभी नहीं कर सका इस बार हालांकि मैंने फैसला किया कि मुझे कुछ करना है मुझे गर्व है व्यक्ति यह मेरे लिए माइने रखता है अगर दूसरे लोग मुझे बुरी नजर से देखते हैं इसलिए मैं सोचा शायद मैं उस गर्व का उप्योग इस लानत को दूर करने में मेरी मदद करने के लिए कर सकता हूँ आदर इसलिए मैंने उन सभी लोगों की सूची बनाई जिन्हें मैं वास्तव में चाहता था मेरा आदर करो फिर मैं बाहर गया और कुछ खाली बिजनेस कार्ड प्राप्त किये और मैंने प्रतेक कार्ड के पीछे लिखा मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं करूंगा कभी दूसरी सिग्रेट मत पीना एक सप्ताह के भीतर मैंने सभी को एक हस्ताक शरित कार्ड दिया या भेजा था सूची मेरे पिताजी मेरे भाई पूर्व की ओर मेरे मालिक मेरी सबसे अच्छी प्रेमिका माई पूर्व पती हर कोई लेकिन एक वह लड़का जिसे मैं तब डेट कर रही थी मैं सिर्फ उसके बारे में पागल और मैं वास्तव में चाहता था कि वह मुझे एक व्यक्ती के रूप में मिहत्व दे होना मुझे जूट बोलो मैंने उसे एक कार्ड देने के बारे में दो बार सोचा क्यों कि मुझे पता था कि अगर मैं उससे अपना वादा नहीं निभा सका तो मैं मर जाओंगा लेकिन एक दिन की F.I.C.E. उसने उसी इमारत में काम किया जैसा मैंने किया मैं बस उसके पास गया उसे कार्ड दिया और बिना कुछ कहे चला गया कूल तरकी छोड़ना मेरे लिए अब तक का सबसे कठिन काम था वहाँ एक हजार बार रहा होगा जब मुझे लगा कि मुझे धूमरपान करना है लेकिन जब भी ऐसा होता है तो मैं सिर्फ यह देखता हूँ कि सभी लोग कैसे है मेरी सूची विशेश रूप से यह एक आदमी मेरे बारे में कम सोचेगा अगर मैं छड़ी नहीं कर सकता मेरी बंदूकों को और बस इतना ही लिया मैंने कभी दूसरा कश नहीं लिया तुम्हें पता है दिल्चस्प बात यह है कि वह आदमी असली निकला सकमक मैं यह नहीं समझ सकता कि मैंने उस समय उसमें क्या देखा था लेकिन उस समय इसे जाने बिना उसने मुझे सबसे कठिन भाग से गुजरने में मदद की सबसे कठिन काम जो मुझे करना पड़ा है मैं अब उसे पसंद भी नहीं करता फिर भी मैं एक तरह से आभारी महसूस करता हूँ क्योंकि मुझे लगता है कि उसने मेरी जान बचाई प्रयास अतिरिक्त लिखित प्रतिबधताओं के इतने प्रभावी होने का एक और कारण यह है कि उन्हें मौखिक की तुलना में अधिक काम की आवशेक्ता होती है और सबूत स्पष्ठ है कि प्रतिबधता में जितना अधिक प्रयास जाता है उसकी क्षमता उतनी ही अधिक होती है उस व्यक्ति के दृष्टिकों को प्रभावित करें जिसने इसे बनाया है हम पासकते हैं कि घर के काफी करीब या पीछे के क्षेत्रों के रूप में दूर के साक्षे आदिम दुनिया उदाहरन के लिए दक्षेनी अफ्रीका में एक जन जाती है थोंगा जिसके लिए इसके प्रतेक लड़के को एक विस्तरित शुरुआत से गुजरना पड़ता है समारोह से पहले उसे जन जाती का एक व्यक्ती माना जा सकता है साथ ही कई अन्य आदिम लोग एक थोंगा लड़का पहले बहुत कुछ सहता है उसे समुह में वयस्क सदसेता में भरती कराया गया है मानवविज्यानी वहिटिंग, टलकोन और एंथोनी ने इस तीन महीने का वर्णन किया है संक्षिप्त लेकिन ज्वलंत शब्दों में परीक्षा जब एक लड़का टेन से 16 साल के बीच का होता है तो वह है उसके माता पिता द्वारा, खतना स्कूल में भेजा जाता है जो हर बार आयोजित किया जाता है फोर या फाइव साल यहां अपने सहपाथियों की संगती में वह गुजरता है समाज के वयस्क पुरुशों द्वारा गंभीर उत्पीडन दीक्षाहू जिन्स जब प्रतेक लड़का पुरुशों की दो पंक्तियों के बीच गॉंटलेट चलाता है जिसने उसे कलबों से पीटा इस अनुभव के अंत में वह है उसके कपडे उतार दिये और उसके बाल काट दिये गए उसकी अगली मुलाकात एक आदमी से होती है सिंग अयाल से धका हुआ है और इसके सामने एक पत्थर पर बैठा है शेर आदमी तभी कोई उसे पीछे से मारता है और जब वह यह देखने के लिए अपना सिर घुमाता है कि उसे किसने मारा है उसकी चमडी जब्त कर ली गई है और दो चालों में शेर मैन द्वारा काट दिया गया बाद में वह तीन महीने के लिए रहस्यों के यार्ग में एकांत में जहां वह केवल दीक्षित द्वारा देखा जा सकता है दीक्षा के दोरान लड़के की छह प्रमुक परीक्षाएं होती है परीक्षन, मारना, ठंड लगना, प्यास लगना, अस्वास्थे कर खादे पदार्थ खाना, सजा और मौत की धमकी थोड़े से बहाने से उसने नए दीक्षित पुरुषों में से एक द्वारा पीटा जा सकता है जिसे सौंपा गया है कारे के लिए जन जाती के व्रिद्ध पुरुषों द्वारा वह बिना ढ़के सोता है जा रहा है और कडाके की ठंड से जूज रहा है उसे मना किया है पूरे तीन महीने में एक भूंद पानी पिए भोजन है अकसर पेट से अधपकी घास से मिचली आ जाती है एक म्रिग जो उसके भोजन पर डाला जाता है अगर पकडा गया समारोह को संचालित करने वाले किसी भी महत्व पूर्ण नियम को तोड़ते हुए वह गंभीर है सजादी उदाहरन के लिए इन दंडों में से एक में लाठी है अपराधी की उगलियों के बीच रखा फिर एक मजबूत आदमी नौसिखिये के चारों और अपना हाथ बंद कर देता है व्यावहारिक रूप से उसे कुचल देता है उंगलिया वह यह कहकर प्रस्तुत करने से डरता है कि पूर्व समय के लड़के जिन्होंने भागने की कोशिश की थी या जिन्होंने खुलासा किया था महिलाओं या अविवाहितों के रहसियों को फासी पर लटका दिया गया और उनके शरीर जल कर राख हो गए उपर से देखने पर ये संसकार असाधारन और विचित्र लगते हैं फिर भी अग उसी समय उन्हें सिध्धान्त रूप में उलेखनिय रूप से समान देखा जा सकता है और यहां तक कि स्कूल के सामानने दीक्षा समारोहों के बारे में विस्तार से त्रिकाल कॉलेज में वार्षिक रूप से आयोजित होने वाले पारंपरिक, नरक सप्ता के दोरान परिसरों, बिरादरी की प्रतिग्याओं को विभिन प्रकार के माध्यम से कायम रहना चाहिए शारीरिक की सीमाओं का परिक्षन करने के लिए पुराने सदस्यों द्वारा धिजाइन की गई गतिविधिया तनाव, मानसिक तनाव और सामाजिक शर्मिंदगी सप्ता के में, अंत में, जो लड़के परिक्षा के माध्यम से बने रहे हैं, उन्हें स्वीकार किया जाता है पूर्ण समूह सदसेता, अधिकतर उनके क्लेशों ने उन्हें नहीं छोड़ा है बहुत अधिक थका हुआ और थोड़ा अस्थिर, हालांकी कभी-कभी नकारात मत प्रभाव अधिक गंभीर हैं दिल्चस्प बात यह है, कि हेल वीक की विशेश-विशेशताय कितनी बारीकी से हैं कारे आदिवासी दीक्षा संसकार से मिल खाते हैं स्मरन करोक की मानव विज्यानी अपने दोरान थोंगा पहल करने वाले छह प्रमुख परीक्षनों की पहचान की रहसियों के यार्ड में रहें अखबार की रिपोर्ट के स्कैन से पता चलता है की प्रतेक परीक्षन का ग्रीकक्षर के दुन्धले अनुष्ठानों में भी अपना स्थान है शहरों पिटाई चोधव वर्षिय माईकल कलोगरिस ने तीन सपताह एक में बिताए लंग आईलेंड अस्पताल आंतरिक चोटों से उब्रने के दौरान का सामना करना पड़ा उनकी हाई स्कूल बिरादरी ओमेगा का एक हेल नाइट दीक्षा समारोह गामा डेल्टा उनके द्वारा परमान उबम प्रशासित किया गया था भावी भाईयों जिन्होंने उसे अपने सिर पर हाथ रखने के लिए कहा था और जब तक वे मुठिया मारने के लिथे इकठे हो तब तक उन्हें वहीं रखें उसका पेट और पीट एक साथ और बार बार ठंड के संपर्क में एक सर्दियों की रात में फ्रेडरिक ब्रोनर एक कैलिफोर्निया जूनिर कॉलेज के छात्र को तीन हजार फीट उपर और दस ले जाया गया अपनी भावी बिरादरी द्वारा एक राष्ट्रिय वन की पहाडियों में मीलों भाई बंदू केवल एक पतली स्वेट शर्ट पहन कर घर जाने के लिए छोड़ दिया और स्लेक्स, फैट फ्रेडी, जैसा कि उन्हें बुलाया गया था एक ठंडी हवा में काम प्रहा था जब तक वह एक खड़ी खड़ से नीचे नहीं गिरा हडडियों को तोड़ना और चोट पहुचाना उसका सिर अपनी चोटों को आगे बढ़ने से रोकने के लिए वह वहीं रुक गया ठंड के खिलाफ जब तक वह जोखिम से मर नहीं गया प्यास ओहियू स्टेट यूनिवर्सिटी के दो नए चात्रों ने खुद को पाया तोड़ने के बाद उनके संभावित बिरादरी घर के काल कोठरी नरक से पहले भोजन शेत्र में रेंगने के लिए सभी प्रतिग्याओं की आवशेक्ता वाला नियम सप्ताह का भोजन एक बार घर के भंडारन कोठरी में बंद कर दिया, उन्हें दिया गया लगभग दो दिनों तक खाने के लिए केवल नमकीन खाद्य पदार्थ कुछ भी प्रदान नहीं किया गया था पीने के प्रयोजनों के लिए प्लास्टिक कप की एक जोड़ी को छोड़ कर जिसमें वे अपना खुद का मूत्र पकड़ सकता है गरिष्ट भोजन खाना के परिसर में कपपा सिगमा हाउस में दक्षिनी कैलिफोर्निया विश्व विद्यालय ग्यारह प्रतिग्याओं की आंखे उभरी जब उन्होंने अपने सामहने रोग का काम देखा ग्यारह चोथाई पॉंड एक ट्रे पर कच्चे कलेजे के टुकडे पड़े हैं मोटा काट कर तेल में भिगोया हुआ प्रतेक था पूरा निगलने के लिए एक लड़के को गैगिंग और घुट फेर से पीट-पीट कर युवा रिचर्ड स्वानसन तीन बार अपने को नीचा दिखाने में असफल रहे तुकडा सफल होने के लिए द्रेर संकल्प उसने आखिर कार तेल से लटपत मांस को मिला दिया उसका गला जहां रखा गया था और उसे हटाने के सभी प्रयासों के बावजूद मार डाला गया उसे सजा विसकॉंसिन में एक प्रतिग्या जो एक अनुष्ठान के एक भाग को भूल गई सभी दीक्षाओं द्वारा याद किये जाने वाले मंत्र को उनकी गलती के लिए दंडित किया गया था रोर उसे अपने पैरों को एक तह के पिछले पैरों के नीचे रखने की आवशेक्ता थी कुर्सी जबकि उनके बिरादरी के सबसे बड़े भाई बैठ गए और पी गए एक बियर हाला कि सजा के दोरान प्रतिग्या नहीं रोई उसके हर पैर की एक हरड़ी तूट गई है मौत की धमकी जीटा बीटा ताउ बिरादरी का संकल्प लिया गया न्यू जर्सी के समुद्रतत शेत्र और अपनी खुद की कब्र खोदने के लिए कहा सेकन समाप्त छेद में फ्लेट जूट बोलने के आदेशों का पालन करने के बाद पक्ष गिर गया अपने भावी बिरादरी भाईयों के सामने उसका दम घुट गया उसे खोद सकता था आदिवासियों के दीक्षा संसकार में एक और उलेखनिये समानता है और भ्रातरी समाज वे बस नहीं मरेंगे सभी प्रयासों का विरोध उन्हें खत्म करने या दबाने के लिए इस तरह की दुन्धली प्रताय अभूत पूर्व रही है वास्तव में लचीला प्राधिकरण अपनिवेशिक सरकारों के रूप में या विश्व विद्याले प्रशासन नेधमकियों, सामाजिक दबावों, कानूनी प्रयासों की कोशिश की है समुहों को हटाने के लिए राजी करने के लिए कार्रवाई, निर्वासन, रिश्वत और प्रतिबंध उनके दीक्षा समारोहों से खत्रे और अपमान कोई नहीं, सफल रहा है उह, प्राधिकरन होने पर परिवर्तन हो सकता है बारीकी से देख रहे हैं लेकिन यह आमत और पर वास्तविक से अधिक स्पष्ट होता है अधिक गुप्त परिस्थितियों में होने वाले कठोर परिक्षन जब तक दबाव बंध है और वेफेर से सतह पर आ सकते हैं कुछ कॉलेज परिसरों में अधिकारियों ने खत्रनात को खत्म करने की कोशिश की है नागरिक सेवा के सहायता सप्ता या द्वारा प्रतिस्थापित करके प्रथाओं को प्रभावित करना दीक्षा अनुष्ठानों का प्रत्यक्ष नियंत्रन लेना जब ऐसे प्रयास होते हैं बिरादरी द्वारा चालाकी से दरकिनार नहीं किया जाता है वे एकमुष्ट मिलते हैं शारीरिक प्रतिरोध उदाहरन के लिए रिचर्ड स्वानसन के बाद में यूएससी में दम घुटने से विश्व विद्याले अध्यक्ष ने जारी किये नए नियम जरूरी यह कि सभी गिर्वी गतिविधियों की समीक्षा स्कूल अधिकारियों द्वारा पहले की जाए प्रभाव में जा रहा है और वयस्क सलाहकार दीक्षा के दोरान उपस्थित रहेंगे समारूह एक राष्ट्रिय पत्रिका के अनुसार, नया, कोड, सेट एक दंगा इतना हिंसत था कि शहर की पुलिस और दमकल टुपडियों को डर था परिसर में प्रवेश करें अपरिहार अन्वे कॉलेज प्रतिनिधियों के लिए खुद को इस्तीफा देना नर्ट के क्षरन को समाप्त करने की संभावना को छोड़ दिया है सप्ताह अगर हेजिंग एक सार्वभावमिक मानविय अगति विधी है और हर सबूत है इस निशकर्ष की ओर इशारा करते हुए आप शायद इसके प्रभाव पर प्रतिबंद लगाने में सक्षम नहीं होंगे समान रूप से इसे खुले तोर पर अनुमती देने से मना करें और यह भूमिगत हो जाएगा आप नहीं कर सकते सेक्स पर प्रतिबंद लगाओ आप शराब पर प्रतिबंद नहीं लगा सकते और आप शायद खत्म नहीं कर सकते धुन्धला हेजिंग प्रताओं के बारे में ऐसा क्या है जो उन्हें इनके लिए इतना मूलेवान बनाता है समाज समूह क्या बचना चाहते हैं कमजोर कर सकते हैं या उनकी अपमानजनक और खत्रनाक विशेष्टाओं पर प्रतिबंद लगाने के किसी भी प्रयास का विरोध करें दीक्षा संसकार कुछ ने तर्क दिया है कि समूह स्वय है मनोवैग्यानिक या सामाजिक बदमाशों से बना है जिनकी मुड़ी हुई जरूरते मांग है कि दूसरों को नुकसान पहुंचाया जाए और अपमानित किया जाए लेकिन सबूत करता है इस तरह के दृष्टिकों का समर्थन नहीं करते एफरार के व्यक्तित्व लक्षनों पर किये गए अधेयन उदाहरन के लिए तरनिटी के सदसे उन्हें यदि कुछ भी हो थोड़ा सा दिखाए अन्य कॉलेज के छात्रों की तुलना में उनके मनोवेग्यानिक समायोजन में स्वस्त इसी तरह बिरादरी में संगलगन होने की उनकी इच्छा के लिए जाना जाता है सामान्य सामाजिक भलाई के लिए लाभकारी सामुदाइक परियोजनाए वे क्या हैं? हालां की करने को तयार नहीं है इन परियोजनाओं को उनकी दीक्षा के लिए स्थानापन करता है समारूह वाशिक्तन विश्व विद्याले के एक सर्वेक्षन में पाया गया की बिरादरी अध्यायों की जांच की गई अधिकांश में एक प्रकार का सहायता सप्ताह था परंपरा लेकिन यह की यह सामुदाइक सेवा नर्क सप्ताह के अतिरिक्त थी केवल एक मामले में ऐसी सेवा सीधे दीक्षा प्रक्रिया से संबंधित थी मूत्र हेजिंग प्रथाओं के अपराधियों की जो तस्वीर उभरती है वह है सामाने व्यक्ति जो मनोवैग्यानिक रूप से स्थिर और सामाजिक रूप से होते हैं चिंतित लेकिन जो केवल एक समूह के रूप में अचानक कथोर हो जाते हैं समय, समाज में नए सदस्यों के प्रवेश से ठीक पहले सबूत, फिर अपराधी के रूप में समारोह की और इशारा करते हैं होना चाहिए इसकी कथोर्ता के बारे में कुछ ऐसा हो जो समूह के लिए महत्वपूर्ण हो वहाँ होना चाहिए कुछ अपनी कथोर्ता के लिए कारे करते हैं कि समूह अथक रूप से लड़ेगा बनाए रखना क्या? मेरा अपना विचार है कि उत्तरवन 959 में के परिणामों में दिखाई दिया सामाजिक मनोविग्यान के बाहर बहुत कम ग्यात अधेयन युवा की एक जोड़ी फिर से खोज करताओं इलियट एरूनसन और जुडसन मिल्स ने अपने प्रेक्षक का परीक्षन करने का निरने लिया कथन है कि जो लोग बहुत परेशानी या पीडा से गुजरते हैं कुछ हासिल करने वाले लोगों की तुलना में इसे अधिक महत्व देते हैं कम से कम प्रेयास के साथ एक ही बात प्रेरना का असली स्ट्रोक दीक्षा समारोह की अपनी पसंद में पूर्व के लिए सबसे अच्छी जगह के रूप में आये थे इस संभावना को अमीन उन्होंने पाया कि कॉलेज की महिलाएं जिन्हें इन पहुच प्राप्त करने के लिए एक कमभीर रूप से शर्मनाक दीक्षा समारोह के दोरान एक से एक्स चर्चा समूह के लिए खुद को आश्वस्त किया कि उनका नया समूह और इसकी चर्चाए अत्यंत मूलेवान थी भले ही एरोनसन और मिल्स ने पहले समूह के अन्य सदस्यों के रूप में होने का पूर्वाभ्यास किया था संभव के रूप में बेकार और निर्बाद विभिन सहपाथियों जो गए एक बहुत ही हलके दीक्षा समारोह के माध्यम से या बिना किसी दीक्षा के माध्यम से चला गया बिल्कुल बेकार नय समूह के बारे में निश्चित रूप से कम सकारात्मक थे वे शामिल हो गए थे अतिरिक्त शोध ने वही परिणाम दिखाए जब सहपाथियों को पाने के लिए शर्मिंदगी के बजाए दर्द सहना पड़ा एक समूह में एक महिला को जितना अधिक बिजली का जटका लगा दीक्षा समारोह जितना अधिक उसने बाद में खुद को मना लिया कि उसका नया समूह और उसकी गतिविधिया दिल्चस्प, बुद्धिमान और वांचनिय थी अब प्रताडना, जदो जहद, दीक्षा की मार भी संसकार समझ में आने लगते हैं थोंगा आदिवासी आसू के साथ देख रहा है उसकी आखों में उसका दस साल का बेटा रात भर ठंड से काम पता रहता है रहसियों के यार्ड का मैदान, कॉलेज के परिशकार विराम चिन्न उनकी हेल नाइट पैडलिंग उनके बिरादरी, छोटे भाई, के फटने के साथ घबराई हुई हसी ये परपीडन के कारे नहीं है वे समूह के कारे हैं जीवित रहना वे समाज के भावी सदस्यों को प्रेरित करने के लिए विचित्र रूप से परियाप्त कारे करते हैं समूह को अधिक आकरशक और सार्थक खोजने के लिए जब तक यह है ऐसा मामला जिसे लोग पसंद करते हैं और उस पर विश्वास करते हैं जिसे पाने के लिए उन्होंने संघर्ष किया है। ये समुह प्रयासरत और परेशानी वाली दीक्षा की व्यवस्था करना जारी रखेंगे। संसकार उभरने वालों की निश्ठा और समर्पन में व्रिद्धी होगी। समुह सामन जसे और जीवित रहने की संभावना काफी हद तक। वास्तव में चोवन आदिवासी संस्कृतियों के एक अधेयन में पाया गया की सबसे अधिक नाटकी और कठोर दीक्षा समारोह सबसे महान थे। समुह एक जुटता एरोनसन और मिल्स के इस प्रदर्शन को देखते हुए की एक दीक्षा समारोह की गंभीरता नवागंतुप को काफी हद तक बढ़ा देती है। समुह के प्रती प्रतिबद्धता यह शायद ही आश्चरेजनक है कि समुह विरोध करेंगे। उनकी भविशे की ताकत के लिए इस महत्व पूर्ण कड़ी को खत्म करने के सभी प्रयास, सैने समुहों और संगठनों को किसी भी तरह से छूट नहीं है। यह वही प्रक्रियाएं बूट कैम की पीडाएं दीक्षाओं को सशस्त्र सेवाएं पौरानिक हैं। उपन्यासकार विलियम्स टाइरन एक पूर्व समुद्री भाशा में अपने स्वयम के अनुभवों को सूची बद्ध करता है जिसे हम आसानी से लागू कर सकते हैं। थोंगस को या उस बात के लिए कपपा या बेटस या अलफा के लिए। जलती हुई धूप में घंटे द्र घंटे पश चाताप करने वाला क्लोज ओर्डर ग्रिल, मानसिक और शारीरिक शोशन, अपमान, बार बार पर पीडन, ग्रिल सारजेंट के हाथों, सभी कलस्ट्रोफोबिक और भयानक, जो क्वांटिको या पैरिस जैसी चौकी बना सकता है, एक एक आगरता के लिए मुक्त दुनिया में सबसे करीबी चीजों में से एक द्वीप, शिविर, लेकिन अपनी कमेंटरी में स्टाइरन नेगिनने से ज्यादा कुछ नहीं किया, इस प्रशिक्षन दुहस्वपन का दुख, वह इसके इच्छित उद्देशे को पहचा होगा, गंगहों के दिन, जो प्रशिक्षन को एक क्रूसिबल के रूप में नहीं देखते हैं, वह किसी तरह से अधिक लचीला, बस बहादूर और बेहतर के लिए उभरा, गिसाव, लेकिन हम लेखक विलियम्स टाइरन पर ऐसी बात क्यों करें, तर्स, आखिरकार, पेशे पास क्यों करें जब वह, आरूप है कि उनके सैने प्रशिक्षन का राक्षसी चरित्र नकेवल था, सफल यह विशेश रूप से इरादा था, वांचित स्तर बनाने का इरादा था, उन लोगों के बीच गर्व और भाईचारा जो इसे सहन करते रहे और बच गए, उसके आक 988 में अमेरिकी सैने अकादमी से एयो से जुड़े आरोपों पर, थोरिजड हेजिंग की सभी प्रथम वर्ष के कैडेटों के हाथों अनुभव होता है, उच्च वर्गी यह सुनिश्चित करने के लिए कि नवा गंतुप कठोरता का सामना कर सकें, वेस्ट ट्वाइंट प नहीं था, उसने निश्कासित कर दिया क्योंकि वह अपने इलाज में अचानक क्रूर हो गया था, युवा कैडेट्स, उसका अपराध यह था कि वह उसका परदाफफाश नहीं करेगा, नवागंतुकों ने जो महसूस किया वह बेतुका और अमानविय उपचार था, एक ब गतिविधिया एक मूलेवान लाब प्रदान करती हैं, जो वे नहीं करेंगे, आसानी से आत्मस्मरपन या तो इच्चुक सदस्यों के लिए जो लेने के इच्चुक नहीं है, कठोर्ता या इसे देने के लिए, आंतरिक विकल्प, इस तरह की विविध गतिविधियों की प ऐसा प्रतीत होता है, कि प्रतिबधताएं किसी व्यक्ति को बदलने में सबसे अधिक प्रभावी होती हैं, स्वच्वी और भविशे का व्यवहार जब वे सक्री, सारवजनिक और प्रयास कर रहे हों, पूर्ण लेकिन प्रभावी प्रतिबधता की एक और संपत्ति है, जो प्रयोडी को सुलझाने की, रोगेटर और बिरादरी भाईयों, पहली पहली बिरादरी के अध्यायों को अनुमती देने से इनकार करने से आती है, उनके दीक्षा समारोहों का हिस्सा बनने के लिए सारवजनिक सेवा गति विधिया, याल्द, उस एक सर्वेक्षन से पता चला है कि सामुदाइक परियोजनाई हालांकी अकसर होती हैं, सदसेताप प्रेरन कारेकरम से लगभग हमेशा अलग थे, लेकिन क्यों? यदि एक प्रयासपूर्ण प्रतिबद्धता है, तो बिरादरी के बाद क्या है? उनके दीक्षा संसकार, निश्चित रूप से वे प मानसिक स्वास्थे केंद्र यार्ड कारे और अस्पताल बेड़ पैन ड्यूटी के अतिरिक्त इस प्रकार के सामुदाइक उत्साही प्रयास सुधार के लिए बहुत कुछ करेंगे, बिरादरी नरक सप्ताह की अत्यधिक प्रतिकूल सारवजनिक और मीडिया छवी, संसकार एक सर्वेक्षन से पता चला है कि हर सकारात्मक अखबार की कहानी चिंता का विशे है, हेल वीक में पांच नकारात्मक कहानिया थी, यदि केवल जन संपर्प के लिए, कारण बिरादरी को समुदाय को शामिल करना चाहिए, उनकी दीक्षा प्रताओं में सेवा प्रयास, ल प्रतियोगिताएं आयोजित की गई, अमेरिकी बंदी, चीनी अधिक से अधिक अमेरिकी चाहते थे, इन प्रतियोगिताओं में प्रवेश करने के लिए, ताकि इस प्रक्रिया में वे चीजें लिख सकें, सामेवादी द्रिश्टिकों के अनुकूल, अगर हालांकी विचा पुरसकार आकरशित करने के लिए था बड़ी संख्या में प्रवेश करता पुरसकार इतने छोटे क्यों थे कुछ अतिरिक्त सिग्रेट या थोड़े ताजे फल अक्सर वह सब होते थे जो एक प्रतियोगिता विजेता कर सकता था अपेक्षा करना सेटिंग में ये पुरसकार भी मूलेवान थे लेकिन फिर भी बहुत बड़े पुरसकार थे गर्म कपडे, विशेश डाक विशेश अधिकार शिविर में आवाजाही की स्वतंत्रता में वृद्धी जो किचीनी कर सकते थे निबंध लेखकों की संख्या बढ़ाने के लिए उप्योग किया जाता है फिर भी उन्होंने विशेश रूप से चुना बड़े, अधिक प्रेरक पुरसकारों के बजाए छोटे को नियोजित करने के लिए हालां की सेटिंग्स काफी अलग हैं सर्वेक्षन किये गए बिरादरी उनके दीक्षा समारोहों में नागरिक गतिविधियों की अनुम्ती देने से इनकार कर दिया यही कारण है कि चीनियों नेकम के पक्ष में बड़े पुरसकारों को रोक दिया शक्तिशाली प्रलोभन वे चाहते थे कि जो कुछ उनके पास है वह पुरुषों का हो किया हुआ कोई बहाना नहीं कोई रास्ता नहीं निकलने दिया गया एक आदमी जो भुगत ना पड़ा एक कठिन दुन्द के माध्यम से उसे विश्वास करने का मौका नहीं दिया जा सका धर्मार्थ उद्देशियों के लिए ऐसा किया एक कैदी जिसने अपने राजनीतिक निबंध को नमकीन किया कुछ अमेरिकी विरोधी टिपपणियों के साथ कंधे उचकाने की अनुमती नहीं दी जा सकती थी इसे एक बड़े इनाम से प्रेरित के रूप में बंद करें नहीं, बिरादरी अध्याय और चीनी कम्यूनिस्ट रख रखाव के लिए खेल रहे थे यह पर्याप्त नहीं था अपने आदमियों से प्रतिबधताओं को मिटाना उन पुरुशों को लेने के लिए बनाया जाना था उनके कारियों के लिए आंतरिक जिम्मेदारी राजनीतिक के लिए चीनी कम्यूनिस्ट सरकार की आतमियता को देखते हुए एक प्रतिबधता उपकरण के रूप में निबंध प्रतियोगिता इसमें कोई आश्चरे नहीं होना चाहिए वन नाइन नाइन के बाद इस तरह की प्रतियोगिताओं की एक लिहर दिखाई दी तियानमिन स्क्वायर में नरसंहार जहां लोक तंत्र समर्थक प्रदर्शनकारी थे सरकारी सैनिकों द्वारा मार गिराया गया अकेले बीजिंग में नो राजे द्वारा संचालित समाचार पत्रों और टेली विजन स्टेशनों ने निबंध प्रतियोगिताओं को प्रायोजित किया प्रतिकरान तिकारी विद्रोह का शमन अभी भी अनुरूप अभी नए जनता के लिए पुरसकारों के अपने लंबे समय से चले आ रहे और व्यावहारिक मिहत्व के साथ प्रतिबधताओं बीजिंग सरकार ने प्रतियोगिता पुरसकारों को अनिर्दिष्ट छोड़ दिया सामाजिक वैग्यानिकों ने निर्धारित किया है कि हम आंतरिक जिम्मेदारी स्विकार करते हैं एक विवहार के लिए जब हमें लगता है कि हमने इसे एबी में करने के लिए चुना है मजबूत बाहरी दबाव की भावना एक बड़ा इनाम ऐसा ही एक बाहरी है दबाव यह हमें एक निश्चित क्रिया करने के लिए मिल सकता है लेकिन यह हमें नहीं मिलेगा अधिनियम के लिए आंतरिक जिम्मेदारी स्विकार करने के लिए नतीज तन हम महसूस नहीं करेंगे इसके लिए प्रतिबध है एक मजबूत खत्रे के बारे में भी यही सठ है, यह प्रेरित कर सकता है ततकाल अनुपालन, लेकिन दीर्गकालिक प्रतिबधता उत्पन्न करने की संभावना नहीं है मिन, इन सबका बच्चों के पालन पोशन पर महत्वपूर्ण प्रभाव पढ़ता है यह सुझाव देता है, कि हमें कभी भी भारी रिश्वत नहीं देनी चाहिए या अपने बच्चों को ऐसा करने की धमकी नहीं देनी चाहिए जिन चीजों पर हम चाहते हैं, कि वे वास्तव में विश्वास करें इस तरह के दबाव शायद, हमारी इच्छाओं के साथ अस्थाई अनुपालन उत्पन करें हालांकि अगर हम चाहते हैं, इतना ही नहीं अगर हम चाहते हैं, कि बच्चे शुद्धता में विश्वास करें उन्होंने क्या किया है, अगर हम चाहते हैं, कि वे प्रदर्शन करना जारी रखें वांचित विवहार जब हम उन बाहरी राष्टरप्तियों को लागू करने के लिए उपस्थित नहीं होते हैं निश्चित रूप से, तो हमें किसी तरह उनके लिए आंतरिक प्रतिक्रियाओं को स्विकार करने की व्यवस्था करनी चाहिए उन कारियों के लिए क्षमता जो हम उन्हें करना चाहते हैं जोनाथन द्वारा एक प्रयोग फ्रीड मैन हमें कुछ संकित देता है कि क्या करना है और क्या नहीं करना है इस संबंध में फ्रीड मैन देखना चाहता था कि क्या वह दूसरी से चौथी कक्षा तक रोक सकता है लड़कों को एक आकरशक खिलोने से खेलने से सिर्फ इसलिए कि उसने ऐसा कहा था करीब 6 हफ़ते पहले ऐसा करना गलत था कोई परिचित 7-9 साल के लड़कों को कारे की विशालता का एहसास होना चाहिए परंतु फ्रीडमैन की एक योज न थी अगर वह पहले लड़कों को समझा पाता खुद को मना किया है कि निशिद्ध खिलोने के साथ खेलना गलत था शायद वह विश्वास उन्हें उसके बाद इसके साथ खेलने से रोकेगा मुश्किल बात लड़कों को यह विश्वास दिला रही थी कि उनका मनोरंजन करना गलत है खुद को खिलोने के साथ एक बेहद महेंगा बैटरी नियंतरित रोबोट फ्रीड मैन जानता था कि एक लड़के को टेमपो का पालन करना काफी आसान होगा शायद ही कभी उसे बस इतना करना था कि लड़के को गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी जाए क्या उसे खिलोने से खेलते हुए पकड़ा जाना चाहिए जब तक वह पास था कड़ी सजा से निप्टे फ्रीड मैन ने सोचा कि कुछ लड़के जो खिम उठाएंगे रोबूट का संचालन वह सही था एक लड़के को पांच की एक सरनी दिखाने के बाद खिलोने और उसे चेतावनी देते हुए रोबूट के साथ खेलना गलत है यदि आप खेलते हैं रोबूट के साथ मुझे बहुत गुस्सा आएगा और मुझे इसके बारे में कुछ करना होगा यह फ्रीड मैन कुछ मिन्टों के लिए कमरे से बाहर चला गया उस दोरान लड़के को गुप्त रूप से एक तरफा दरपन के माध्यम से देखा गया फ्रीड मैन ने कोशिश की 22 अलग अलग लड़कों पर यह धम की प्रक्रिया और 21 जब वह चला गया तो उन्होंने रोबोट को कभी नहीं चुआ तो एक मजबूत खत्रा सफल रहा जबकि लड़कों ने सोचा कि वे शायद कर सकते हैं पकड़ा जाए और सजा दी जाए लेकिन फ्रीड मैन ने इसका अंदाजा पहले ही लगा लिया था वह मार्गदर्शन करने में खत्रे की प्रभावशीलता में वास्तव में दिल चस्पी थी लड़कों का व्यवहार बाद में जब वह आसपास नहीं था पता करने के लिए फिर क्या होगा उसने एक युवती को लड़कों के पास वापस भेज दिया स्कूल जाने के लगभग छह सप्ताह बाद वह वहा गया था उसने लड़कों को बाहर निकाला एक प्रयोग में भाग लेने के लिए एक बार में कक्षा एक के हमेशा के बिना फ्रीड मैन के साथ किसी भी संबंध का जिक्र करते हुए उसने प्रतेक लड़के को वापस ले लिया पांच खिलोनों के साथ कमरे में गया और उसे एक ड्राइंग टेस्ट दिया जब कि वह टेस्ट स्कोर कर रही थी उसने लड़के से कहा कि वह किसी के साथ खेलने के लिए स्वतंत रहे कमरे में खिलोना बेशक लगभग सभी लड़के एक खिलोने से खेलते थे एनिस दिल्चस्प परिणाम यह हुआ की खिलोने से खेलने वाले लड़कों में से 77 प्रतिशत उन्होंने उस रोबोट के साथ खेलने का फैसला किया जिसे पहले उनके लिए मना किया गया था फ्रीड मैन का गंभीर खत्रा जो 6 सप्ता पहले इतना सफल रहा था लगभग पूरी तरह से असफल था जब वह अब इसे वापस करने में सक्षम नहीं था सजा के साथ लेकिन फ्रीड मैन अभी खत्म नहीं हुआ था उसने अपना तरीका थोड़ा बदल लिया लड़कों के दूसरे नमूने के साथ इन लड़कों को भी शुरू में दिखाया गया था फ्रीड मैन द्वारा पांच खिलोनों की श्रिंखला और रोबोट के साथ नहीं खेलने की चेतावनी दी जबकि वह थोड़ी देर के लिए कमरे से बाहर थे क्योंकि इसके साथ खेलना गलत है रोबोट लेकिन इस बार फ्रीड मैन ने को कोई कड़ा खत्रा नहीं दिया एक लड़के को आग्या कारिता में दराना उसने बस कमरे से निकल कर देखा वनवे मिरर के माध्यम से यह देखने के लिए कि क्या उसका निर्देश खेलने के खिलाफ है निशिद्ध खिलोना के साथ पर्याप्त था वह था दूसरे नमूने की तरह 22 लड़कों में से केवल एक ने शोर्ट के दोरान रोबोट को चुआ समय फ्रीडमैन चला गया था लड़कों के दो नमूनों के बीच वास्तविक अंतरचह सप्ता आया बाद में जब उन्हें फ्रीडमैन के समय खिलोनों के साथ खेलने का मौका मिला अब आसपास नहीं था लड़कों के साथ हुआ एक हैरान कर देने वाला मामला जिन्हें पहले के साथ खेलने के खिलाफ कोई मजबूत धमकी नहीं दी गई थी रोबोट जब उन्हें किसी भी खिलोने के साथ खेलने की आजादी दी जाती है तो अधिकंश रोबोट से परहेज किया भले ही यह अब तक का सबसे आकरशक था पांच खिलोने उपलब्ध थे अन्य सस्ते प्लास्टिक की पंदुबी थे एक बच्चे के एक गेंद के बिना बेस्बॉल दस्ताने एक अनलोडेड टॉय राइफल और एक खिलोना ट्रेक्टर जब इन लड़कों ने पांच खिलोनों में से एक के साथ खेला तो केवल 33 प्रतिशत ने चुना रोबोट लड़कों के दोनों समूहों के साथ कुछ नाटकी अघटित हुआ था के लिए पहला समूह यह वह गंभीर खत्रा था जिसे उन्होंने फ्रीड मैन से पीछे तक सुना था अपने बयान में कहा कि रोबोट के साथ खेलना गला था ऐसा हुआ है पहली बार में काफी प्रभावी जब फ्रीड मैन उन्हें पकड सकता था तो क्या उन्हें चाहिए उसके शासन का उलंगन करते हैं हालांकि बाद में जब वह देखने के लिए मौजूद नहीं था लड़कों का व्यवहार उनकी धमकी नपुनसक थी और उनका शासन था चोर क्रमिक रूप से अंदेखा किया गया यह स्पष्ट लगता है कि खत्रे ने सिखाया नहीं था रोबोट का संचालन करने वाले लड़के गलत थे केवल यह करना नासमजी थी इसलिए जब सजा की संभावना मौजूद थी अन्य लड़कों के लिए नाट की अगटना अंदर से आई थी नहीं बाहर फ्रीड मैन ने उन्हें यह भी निर्देश दिया था कि उनके साथ खेलना रोबोट गलत था लेकिन उसने सजा का कोई खत्रा नहीं जोडा था वे उसकी अवग्या करते हैं दो महत्व पूर्ण परिणाम थे सबसे पहले फ्रीड मैन का लड़कों को संचालित करने से रोकने के लिए अकेले निर्देश पर्याप्त थे रोबोट जब वह थोड़ी देर कमरे से बाहर था दूसरा लड़कों ने प्रती इस दोरान रोबोट से दूर रहने की उनकी पसंद की जिम्मेदारी सोनल उस समय उन्होंने फैसला किया कि वे इसके साथ नहीं खेले क्यों की वे नहीं चाहता था आखिरकार कोई कड़ी सजा नहीं जोड़ी थी खिलोने के साथ अन्य था उनके व्यवहार की व्याख्या करने के लिए इस प्रकार हफ्तों बाद जब फ्रीड मैन कहीं नहीं थे तब भी उन्होंने रोबोट को नजर अंदाज कर दिया क्योंकि उन्हें विश्वास करने के लिए अंदर बदल दिया गया था कि वे नहीं चाहते थे इसके साथ खेलने के लिए बच्चे के पालन पोशन के अनुभव का सामना करने वाले वयस्क इससे सीख सकते हैं फ्रीड मैन अधेयन मान लीजिये कि एक जोड़ा अपने पर प्रभाव डालना चाहता है बेटी जूट बोलना गलत है एक मजबूत स्पष्ट खत्रा जूट बोलना बुरा है शहद इसलिए अगर मैं तुम्हें पकड़ लेता हूँ तो मैं तुम्हारी जीब काट दूँगा हो सकता है प्रभावी जब मातापिता मौझूद हो या जब लड़की को लगता है कि वह कर सकती है आविशकारिक बने लेकिन इससे उसे मनाने का बड़ा लक्षे हासिल नहीं होगा कि वह जूट नहीं बोलना चाहती क्योंकि उसे लगता है कि यह गलत है वैसे करने के लिए अधिक सूक्ष मद्रिष्टी कों की आवश्यकता है एक कारण दिया जाना चाहिए जो है बस इतना मजबूत है कि उसे ज्यादातर समय सच्चा बना सके लेकिन ऐसा नहीं है इतना मजबूत कि वह इसे अपनी सच्चाई के स्पष्ट कारण के रूप में देखती है इसका एक मुश्किल व्यवसाय क्योंकि वास्तव में यह बमुश्किल परियाप्त कारण क्या होगा बच्चे से बच्चे में परिवर्तन होना एक छोटी सी बच्ची के लिए एक साधारन सी अपील परियाप्त हो जूट बोलना बुरा है फ्रिय इसलिए मुझे आशा है कि आप ऐसा नहीं करेंगे एक के लिए अन्य बच्चे कुछ और मजबूत कारण जोड़ना आवशेक हो सकता है क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो मैं आप में निराश हो जाऊंगा तीसरे बच्चे के लिए चेतावनी के हलके रूप की भी आवशेक्ता हो सकती है और मैं शायद करूंगा कुछ ऐसा करना होगा जो मैं नहीं करना चाहता समझधार मातापिता को पता चलेगा किस तरह का कारण उनके अपने बच्चों पर काम करेगा महित्वपूर्ण बात एक कारण का उप्योग करना है जो शुरू में वांचित व्यवहार उत्पन करेगी और साथ ही एक बच्चे को व्यक्तिगत जिम्मेदारी लेने की अनुमती देगा उस व्यवहार के लिए इस प्रकार कम पता लगाने योगे बाहरी दबाव जैसे कारण शामिल है, बिहतर सिर्फ सही कारण चुनना आसान नहीं है मातापिता के लिए कारे लेकिन प्रयास रंग लाना चाहिए इसका मतलब होने की संभावना है अलपकालिक अनुपालन और दीरगकालिक प्रतिबधता के बीच अंतर कुछ कारणों से हम पहले ही बात कर चुके हैं अनुपालन समर्थत पेशेवर लोग प्रतिबधताओं से प्यार करते हैं जो आंतरिक परिवर्तन उत्पन्न करते हैं सबसे पहले कि परिवर्तन केवल उस स्थिती के लिए विशिष्ट नहीं है जहां यह पहली बार हुआ था यह संबंधित स्थितियों की एक पूरी श्रिंखला को भी शामिल करता है दूसरा के प्रभाव परिवर्तन स्थाई है तो एक बार एक आदमी को कारवाई करने के लिए प्रेरित किया गया है जो उसकी स्वयम की छवी को बदल देता है मान लीजिये एक सारवजनिक उत्साही नागरिग वह कई अन्य परिस्थितियों में सारवजनिक उत्साही होने की संभावना है जहां उसका अनुपालन भी वांचित हो सकता है और उसके जारी रहने की संभावना है जब तक उनकी नई आत्मच्वी बनी रहती है पेशेवर को सुद्रिव करने के लिए एक महंगा और निरंतर प्रयास करने के लिए परिवर्तन, निरंतरता का दबाव इस सब का ख्याल रखेगा। कर देगा। सामुदाइक सेवा के मूले के बारे में पहले नहीं देखा था। वह होगा। उन तरकों को सुनने के लिए खुद को उपलब्ध कराएं जिन्हें उन्होंने पक्ष से पहले नहीं सुना था। नागरिक कारवाई में और वह इस तरह के तरकों से अधिक प्रेरक पाएंगे। इससे पहले सामाने तोर पर उसकी प्रणाली के अनुरूप होने की आवश्यक्ता के कारण। विश्वासों के लिए वह खुद को आश्वस्त करेगा कि उसकी पसंद सारवजनिक उत्साही लेने के लिए है। कारवाई सही थी। उत्पन्न करने की इस प्रक्र एक चित्व्यभार का मूल कारण था। हटा लिया गया है तो ये नए खोजे गए कारण परियाप्त हो सकते हैं। खुद अपनी इस धारना का समर्थन करने के लिए कि उसने सही व्यभार किया था। एक बैइमान अनुपालन पेशेवर के लिए लाब यह है कि मेंदस क्यों कि हम अपने पास मौजूद विकल्पों को कम करने के लिए नए स्ट्रट्स का निर्मान करते हैं। के लिए प्रतिबध है, एक शोशक व्यक्ती हमें एक की पेशकश कर सकता है। ऐसा चुनाव करने के लिए प्रलोभन और निर्ने के बाद किया उस प्रलोभन को दूर कर सक यह जानकर कि हमारा निर्ने होगा। शायद अपने ही नवनिर्मित पैरों पर खड़ा हो। नई कार डीलर्स फ्री। इस प्रक्रिया से एक तरकीब से लाब उठाने की कोशिश करें जिसे वे कहते हैं। एक लोबॉल फेंकना। मैंने पहली बार एक के रूप में करते देखने की अनुम्ती थी। एक अभ्यास जिसने मेरा ध्यान तुरंत खींचा वह था लोबॉल, कुछ ग्राहकों के लिए कार पर बहुत अच्छी कीमत की पेशकश की जाती है, शायद प्रतिसपर्धियों की कीमतों से 400 डॉलर कम। अच्छा, सौदा, हालांकी वास्त एर्शिप की कारें दोर दिखा सकें, पड़ोस में और काम पर, इस दोरान डीलर जानता है, ग्राहक स्वचालित रूप से समर्थन करने के लिए नई कारणों की एक श्रिंखला विक्सित करते हैं, उन्होंने अब जो चुनाव किया है, तब कुछ होता है, कभी कभी गर्णा में एक त्रूटी पता चला है, शायद सेल समयन हवा की कीमत जोड़ना भूल गया, कंडीशनर और अगर खरीदार को अभी भी एयर कंडीशनिंग की आवशेकता है, तो 400 डॉलर की कीमत में जोड़ा जाना चाहिए, शक होने से बचने के लिए, ग्राहक द्वारा ठगे जाने पर, कुछ दीलर बैंत को वित्त संभालने की अनुम्ती दी, गलती का पता लगाएं, अन्य समय में सौधे को अंत में अस्वीकृत कर दिया जाता है, वहक शन जब सेल समयन अपने बॉस से जाच करता है, जो इसे रद्द करता है, क्योंकि हम पैसे खो देंगे, केवल एक और 400 डॉलर के नहीं लगती है, प्रतिसपर्दियों के बराबर और यह वहकार है, जिसे आपने चुना है, एहना एक और लोबॉलिंग का और भी कप्टी रूप तब होता है, जब सेल समयन के हिस्से के रूप में संभावना की पुरानी कार पर एक बढ़ा चढ़ा कर ट्रेड इन ओफर कर खरीद व्यापार पैकेज, ग्राहक प्रस्ताव को अत्यधिक सामानने के रूप में पहचानता है, OUS और सौदे पर कूदता है, बाद में अनुबंध पर हस्ताक्षर करने से पहले प्रयुक्त है, कार मैनेजर का कहना है कि सेल समयन का अनुमान 400 डॉलर था, बहुत अधिक ह और व्यापार भत्ते को उसकी वास्तविक नीली किताब तक कम कर देता है, स्तर, ग्राहक यह महसूस करते हुए किकम की गई पेशकश उचित है, A.C. इसे उचित मानता है और कभी कभी लेने की कोशिश करने के लिए दोशी महसूस करता है, विक्रेता के उच्च अनुमान क मैंने एक बार एक महिला को देखा था, एक विक्रेता को शर्मिन्दा माफी प्रदान करें जिसने आखिरी का इस्तेमाल किया था, उस पर लोबॉलिंग का संसकरन यह उस समय था जब वह एक नई कार पर हस्ताक्शर कर रही थी, अनुबंध उसे एक बड़ा कमीशन दे रहा है, वह आहत दिखे लेकिन कामयाब रहे, एक क्षमाशील मुसकान, कोई फर्क नहीं पड़ता कि किस प्रकार की लोबॉलिंग का उप्योग किया जाता है, अनुक्रम है, वही एक लाब की पेशकश की जाती है, जो एक अनुकूल खरीद को प्रेरित करता है, तुकडा, फिर निर्ने लेने के कुछ समय बाद लेकिन उससे पहले, सौधी को सील कर दिया गया है, मूल खरीद लाब चतुराई से हटा दिया गया है, यह लगभग अविश्वसनिये लगता है, कि कोई ग्राहक इनके तहत कार खरीदेगा, परिस्थितिया, फिर भी यह काम करता है, बेश मोबाइल डीलर्स क्षमता को समझने लगे हैं, अपनी स्वयम की सहायता प्रणाली, एक समर्थन बनाने के लिए एक व्यक्तिगत प्रतिबधता का, प्रतिबधता के लिए नए ओचित्ते की प्रणाली, अक्सर ये ओचित्ते, उस पर खड़े होने के निर्ने के लिए इतन से सांत्वना दी जाती है, यहां तक की पसंद के पक्ष में अन्य अच्छे कारणों की सरनी से खुश हुए, यह खरीदार को कभी नहीं होता है, कि वे अतिरिक्त कारण कभी नहीं हो सकते हैं, अस्तित्व में हैं, अगर चुनाव पहले स्थान पर नहीं किया गया था, के पास सिर्फ गरीब है, हमें पेशकश करने के लिए विकल्प, विशेश रूप से तकनीक के शौकीन हैं, वे कैन, उन्हें व्यवसाय, सामाजिक और व्यक्तिगत स्थितियों में नीची गेंदे वेंकते हुए खोजें, उदाहरन के लिए मेरा पढ़ो सीटिम है, जो एक सच्चा लोबॉल प्रशन सक है, याद कि वह वही है, जिसने अपने तरीके बदलने का वादा करके, अपनी लड़की को पा लिया, दोस्त, सारा, अपनी आसन शादी को दूसरे से रद्द करने और लेने के लिए, उसे वापस, तिम के लिए अपने फैसले के बाद से सारा और अधिक समर्पित हो गई है, उसके लिए पहले से कहीं ज्यादा भले ही उसने अपने वादे पूरे नहीं किये, वह, इसे यह कहकर समझाती है, कि उसने खुद को हर तरह के देखने की अनुमती दी है, तिम में सकारात्मक गुनों को उसने पहले कभी नहीं पहचाना था, मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि सारा लोबॉल की शिकार है, बिल्कुल वैसा ही जैसा मेरे पास था, देखे गए खरीदार इसे बाद में देने और लेने की रन्नीती के लिए गिरते हैं, कार शोरूम में मैंने टिम के साथ उसी चाल के लिए उसे गिरते हुए देखा, के लिए उसका हिस्सा टिम वह आदमी है, जो वह हमेशा से रहा है, लेकिन क्यों की नया, सारा ने अपने अंदर जो आकर्शन खोजे या बनाए हैं, उनके लिए काफी वास्तविक हैं, वह अब उसी विवस्था से संतुष्ट लगती है, जो अस्वी कारे थी, अपनी विशा कि सारा ने वास्तव में खुश किया है, मैंने कभी जिक्र नहीं किया, सारा को मैं लोबॉलिंग के बारे में क्या जानता हूँ, मेरी खामोशी की वजह नहीं है, कि मुझे लगता है कि वह इस मुद्दे पर अंधेरे में बेहतर है, एक सामान्ने मार्गदर्शक के रूप म सिध्धान्त, अधिक जानकारी हमेशा कम जानकारी से बेहतर होती है, इसका, बस अगर मैंने एक शब्द कहा, तो मुझे विश्वास है कि वह इसके लिए मुझे से नफरत करेगी, उनका उपयोग करने के इच्छुक व्यक्ति के उद्देशियों के आधार पर इनमें से को इस तक में चर्चा की गई अनुपालन तकनीकों को निम्न के लिए नियोजित किया जा सकता है, अच्छा या बीमार के लिए, यह आश्चरे की बात नहीं होनी चाहिए, कि लोबॉल रननी थी, नई कारों को बेचने की तुलना में अधिक सामाजिक रूप से लाभकारी कैसे प्रभावित कर सकती है, घर के मालिकों को उर्जा बचाने के लिए, परियोजना की अध्यक्षता दो, माइकल पललक, आयोवा सर्दियों की शुरुआत्प में शुरु हुआ जब निवासियों, जिन्होंने अपने घरों को प्राकृतिक गैस से गर्म किया, उनसे एक अंतर, दर्शक, साक्षात कारकरता ने उन्हें कुछ उर्जासंग रक्षन युक्तिया दी और उन्हें भविशे में इंधन बचाने की कोशिश करने के लिए कहा, हालांकि वे सभी सहमत थे, कोशिश करने के लिए, जब शोधकरताओं ने इन परिवारों के उप्योगिता रिकॉर्ड की जांच की, एक महीने के बाद और फिर से सर्दियों के अंत में यह स्पष्ट था कि कोई वास्तविक नहीं था, बचत हुई थी, जिन निवासियों ने एक बनाने का वादा किया था, संग्रक्षन के प्रयास में एक यादरिच्छिक नमूने के रूप में उत आद्तों को बदलने के लिए परियाप्त नहीं है, परियोजना शुरू होने से पहले ही, पल्लक और उनकी शोध टीम ने फिर से, यह माना जाता है कि लंबे समय तक चलने के लिए कुछ और की आवशेक्ता होगी, उर्जा पैटर्न, इसलिए उन्होंने एक कौम पर अलग प्रक्रिया की कोशिश की, आयोवा प्राकृतिक गैस उप्योग करताओं का द्रिश्टांत नमूना, ये लोग भी थे, एक साक्षात कारकरता द्वारा संपर्प किया गया, जिन्होंने उर्जाबचत संकेत प्रदान किये और उन्हें बचाने के लिए कहा, लेकिन इ इंधन के रूप में प्रचारित, नागरिकों का संग्रक्षन, प्रभाव ततकाल था, एक महीने बाद, जब उप्योगिता कम्पनियों ने इसमें अपने मीटर, मकान मालिकों की जांच की, सैंपल ने ओस्तन 422 क्योबिक फीट प्राकृतिक गैस की बचत की थी, पेपर में नाम आने के मौके ने इन रहवासियों को किया प्रेरित, एक महीने की अवधी के लिए परियाप्त संग्रक्षन प्रयासों के लिए, फिर गलीचा बाहर निकाला गया, शोधकर्ताओं ने निकाला कारण, जिसने शुरू में इन लोगों को इंधन बचाने के लिए प्रेरि के लिए, सर्दियों के अंत में, शोध दल ने इस प्रभाव की जांच की की, परिवारों के प्राकरितिक गैस के उप्योग पर पत्र था, क्या वे लोट आए, अखबार में आने का मौका मिलने पर अपनी पुरानी, बेकार की आदितों के लिए, हटा लिया गया था, मुश के लिए सारवजनिक रूप से मनाए जाएंगे, उर्जा के प्रतिशत के संदर्भ में, बच्रा, उन्होंने 12.2 प्रतिशत पहले महीने की गैस बचत का प्रबंधन किया था, क्योंकि उन्हें उमीद थीक कि वे खुद को कागज में प्रशनसित देखेंगे, लेकिन बाद म इसके विपरीद सूचित करते हुए पत्र पहुचे, वे नहीं लोटे, उनके पिछले उर्जाउप योग स्तरों तक इसके बजाए उन्होंने अपनी बचत बढ़ा दी, शेश सर्दियों के लिए 15.5 प्रतिशत के स्तर तक, हालांकि हम ऐसी बातों के बारे में कभी भी प्रतिबधता में नीचा दिखाया गया था, अकबार प्रचार का वादा एक बार बन जाने के बाद शुरू हुई वो प्रतिबधता, अपना स्वयम का समर्थन उत्पन करना, मकान मालिकों ने नया प्राप्त करना शुरू कर दिया, उर्जा की आधतें, उनके सारवजनिक उत्साही प्रयासों के बारे में अच्छा महसूस करने लगी, अमेरिकी डी को कम करने की महत्वपूर्ण आवशेक्ता के बारे में खुद को आश्वस्त करना शुरू कर दिया, विदेशी इंधन पर पेंडेंसी में मौधरिक बचत की सराहना करना शुरू किया, उनके उप प्रतिबद्धता को सही ठहराने के लिए मौजूद इन सभी नई कारणों के साथ, कम उर्जा का उप्योग करने के लिए इसमें कोई आश्चरे की बात नहीं है कि प्रतिबद्धता द्रेर रही, मूल कारण के बाद भी समाचार पत्रप्रचार को लात मारी गई थी, दूर, लेकिन है एरानी की बात यह है कि जब publicity factor नहीं रह गया था, संभावना है, इन परिवारों ने न केवल अपने इंधनबचत प्रभाव को बनाए रखा, किले, उन्होंने इसे उन्चा किया, कई व्याख्याओं में से कोई भी हो सकता है, उसके लिए अभी भी मजबूत प्र अपनी वचनबधता को पूरी तरह से अपना रहे हैं, का इंधन बचाने के प्रयास के निर्ने का समर्थन करने वाले सभी कारण यह था, केवल वही जो बाहर से आया था, यह केवल एक ही रोक रहा था, मकान मालिकों को यह सोचने से कि वे गैस का संगरक्षन कर रहे थे क्य हटा दिया, खुद को पूरी तरह से चिंतित, उर्जा के प्रती जागरूक नागरिक के रूप में, यह अन, योगय, नई आत्मच्वी ने उन्हें और भी अधिक उंचाईयों पर धकेल दिया, संगरक्षन, ऐसी व्याख्या सही है या नहीं, दोहराना, पल्लक द्वारा क ये गए अधेयन से संकित मिलता है, कि लोबॉल का यह छिपा हुआ लाब, रननीती कोई अस्थाई नहीं है, यह प्रयोग गर्मियों में इववांस पर किया गया था जिनके घर थे, सेंट्रल एयर कंडीशनिंग द्वारा ठंडा, वे मकान मालिक जो थे, वादा किया गया स पत्र प्रचार ने उनके बिजली के उप्योग में 27.8 की कमी की, जुलाई के दोरान प्रतिशत, समान मकान मालिकों की तुलना में जो नहीं थे, किसी भी कवरेज का वादा किया था या जिनसे बिलकुल भी संपर्क नहीं किया गया था, के अंत में, जुलाई, प्रचार के वादे को रद्ध करते हुए एक पत्र भेजा गया था, बलकी फिर से, अपनी पुरानी आद्तों की ओर मुरते हुए, निचले स्तर के निवासियों ने अपना अगस्त बढ़ा दिया, आश्चरेजनक रूप से 41.6 प्रतिशत तक उर्जा की बचत, सारा की तरह, वे भी दि खाई दी, एक प्रारंभिक प्रलोभन के माध्यम से चुनाव के लिए प्रतिबध हो गए हैं, और फिर से प्रलोभन के बाद भी इसके लिए और अधिक समर्पित थे, ले जाया गया, कैसे कहे नहीं, संगती छोटे दिमागों का शौक है, या कम से कम, ऐसा ही होता है, राल कि काफी, इमर्सन ने जो सुझाव दिया है, उसके विप्रीद, आंतरिक स्थिरता, तर्क और बौधिक शक्ती की पहचान है, जबकि इसकी कमी चरित्र, बौधिक रूप से बेखरे हुए और हमारे बीच सीमित है, तो क्या कर सकता था, इमर्सन के कैलिबर के एक विचारक क मतलब है, जब उसने विशेष्टा सौमपी थी, छोटे दिमाग की संगती का, मैं जाने के लिए काफी उत्सुक था, अपने कथन के मूल स्रोत पर वापस, निबंध, आत्म निर्भर, जहां यह स्पष्ट था कि समस्या इमर्सन में नहीं, बलकि, उन्होंने जो कहा था उस था क्योंकि वर्षों ने सटीक को मिटा दिया था, उनके बयान के संसकरण का मतलब कुछ पूरी तरह से अलग और पर, करीब से निरीक्षन, पूरी तरह से मूर्खता पूर्ण, हालांकि यह अंतर हम पर से नहीं चूटना चाहिए, क्योंकि यह महत्व पूर्ण है, प्रभ संगती आम तोर पर अच्छी होती है, यहां तक कि महत्व पूर्ण भी एक मूर्खता होती है, कठोर किस्म को त्याग ना होगा, यह स्वचालित रूप से होने की प्रवरित्ती है, और एमर्सन ने जिस अविचारनी ये रूप से संगती का उलेक किया है, और यही प्रवरि अधिकांश समय व्यवहार करने का उचित और उचित तरीका हम तै नहीं कर सकते, केवल इसे हमारे जीवन से पूरी तरह खत्म करने के लिए परिणाम होंगे. विनाशकारी अगर हमारे पूर्व के अनुसार घूमने के बजाए, निर्ने और कर्म हमने हर एक के गुणों के बारे में सोचना बंद कर दिया. इसे करने से पहले नई कारवाई हमारे पास कभी भी साथ देने का समय नहीं होगा. कुछ भी महत्व पूर्ण प्लाश करें. हमें उस खत्रनाग यांत्रिक की भी आवश्यक्ता है. संगती का ब्रांग दुविधा से बाहर निकलने का एक मात्र तरीका यह जानना है कि कब इस तरह की एक रूपता खराब विकल्प की ओर ले जाने की संभावना है. निश्चित हैं संकेत दो अलग अलग प्रकार के संकेत वास्तव में हमें टिप देने के लिए हम रजिस्टर हमारे शरीर के एक अलग हिस्से में प्रतेक प्रकार पहले प्रकार के संकेत को पहचानना आसान है यह ठीक गड़्धे में होता है हमारे पेट के बारे में जब हमें पता चलता है कि हम अनुपालन में फंस गए हैं एक अनुरोध जिसे हम जानते हैं, कि हम प्रदर्शन नहीं करना चाहते हैं, यह मेरे साथ हुआ है, सौबार, हालांकि एक विशेश रूप से यादगार उदाहरन हुआ, अनुपालन रन्नीती का अधेयन शुरू करने से बहुत पहले गर्मियों की शाम को, मैंने अपने दर् ले जा रहा था और मुझे एक सर्वेक्षन में भाग लेने के लिए कह रहा था, एक अनुकूल प्रभाव बनाने के लिए मैं सहमत हुआ और मैं मानता हूँ, मेरे साक्षातकार के उत्तरों में सच्चाई को बढ़ाया ताकि खुद को प्रस्तुत किया जा सके, सबसे सकारा पासियों की आदतें और मुझे आश्चरे है कि क्या आप कुछ जवाब दे सकते हैं, मेरे लिए प्रश्न, C-I-L-D-I-N-I, अंदर आओ, S-Y-W, धन्यवाद, मैं अभी यहीं बैठूंगा और शुरू करूंगा, प्रती, कितनी बार, सब्ताह क्या आप कहेंगे कि आप रा स्थव में, मुझे बढ़िया रेस्टोरेंट पसंद है, S-Y-W, कितना अच्छा है, और क्या आप आम तोर पर अपने खाने के साथ वाइन ओर्डर करते हैं, C-केवल अगर यह आयात किया जाता है, S-Y-W, मैं देखता हूं, फिल्मों के बारे में क्या, क्या आप फिल्मों म ज्यादा जाते हैं, C-सिनेमा, मुझे परियाप्त अच्छी फिल्मे नहीं मिल रही है, मुझे विशेश रूप से पसंद है, स्क्रीन के नीचे शब्दों के साथ परिश्कृत प्रकार, कैसे, आपके बारे में, क्या आपको फिल्में देखना पसंद है, S-Y-W, हाँ, मैं क करता हूँ, लेकिन चलिए साक्षातकार पर वापस आते हैं, क्या तुम जाते हो, कई संगीत कारे क्रम, C- निश्चित रूप से, सिंफोनिक सामान ज्यादातर, बिल्कुल, लेकिन मुझे मजा आता है, गुनवत्ता पॉप समूह भी, S-Y-W, तेजी से लिखना बढ़िया, बस एक और सवाल, भ्रमन के बारे में क्या, नाटे या बेले कमपनियों ध्वारा प्रदर्शन, क्या आप उन्हें देखते हैं, जब, वे शहर में हैं, C- अ, बेले आंदोलन, अनुग्रह, रूप मैं इसे प्यार करता हूँ, निशान, मुझे बेले प्यार के रूप में न बारा जांचने दे, श्रीमान, सियाल डिनी, C- दर असल, यह ग्रो सियाल डिनी है, लेकिन यह इतना अपचारिक लगता है, तुम क्यों नहीं, मुझे बॉब बुलाओ, SYW, ठीक है, बॉब, आपने मुझे जो जानकारी दी है, उससे मैं, यह कहते हुए खुशी हो रही है, कि आप एक वर्ष में 1200 डॉलर तक बचा सकते हैं, क्लब अमेरिका में शामिल होकर, एक छोटा सा सदसेता शुलक आपको वंचित करने का अधिकार देता है, आपके द्वारा बताई गई अधिकांश गतिविधियों पर निर्भर करता है, निश्चित रूप से किसी के रूप में, सामाजिक रूप से सशक्त के रूप में के पास पहले से मौझूद सभी चीजों पर परियाप्त बचत की पेशकश कर सकती है, मुझसे कहा तुम करो, सी, चुहे की तरह फसा अच्छा, उह, मैं, उह, मुझे ऐसा लगता है, मुझे अच्छी तरह याद है, कि हकलाते समय मेरा पेट कड़ा हो गया था, मेरा समझ होत यह मेरे दिमाग के लिए एक सपश्ट कॉल था, अरे, आपको ले जाया जा रहा है, यहाँ, लेकिन मुझे कोई रास्ता नहीं दिख रहा था, मुझे अपनोंने गेर लिया था, शब्दू, उस समय उसके प्रस्ताव को टुकराने का मतलब होगा, का सामना करना, अरुचिक विकलपों की जोड़ी, अगर मैंने इसका विरोध करके पीछे हटने की कोशिश की, मैं वास्तव में उस आदमी के बारे में शहर नहीं था, जिसका मैंने दावा किया था, साक्षातकार, मैं जूठा निकलूंगा, लेकिन उसके बिना मना करने की कोशिश कर रहा है, था कि मुझे स्थापित किया गया था, ताकि मुझे जो कुछ भी हो, उसके अनुरूप होने की आवश्यक्ता हो, पहले ही कह चुका था कि मुझे फसाएगा, हालांकि और नहीं, मैं इन दिनों अपने पेट की सुनता हूँ, और मेरे पास डिस, संगती सिध्धान्त का उप तरीका शामिल किया गया है, मुझे पर, मैं उन्हें ठीक ठीक बताता हूँ कि वे क्या कर रहे हैं, यह खूबसूर्ती से काम करता है, ज्यादातर समय, वे मुझे नहीं समझते, वे बस पर्याप्त हो जाते हैं, मुझे अकेला छोड़ना चाहते हैं, भ्रमित, मुझे लगत अतलब संगती और मूर्खता के बीच अंतर करना था, संगता, आमत और पर वे समय से पहले ही किनारा करना शुरू कर चुके होते हैं, मैंने दिमाग के घुमन्तु का उलेक किया है, और बहुत पहले चला गया है, मैंने प्रतिबधता के क्लिक वहिर चरित्र का वर्णन किया है, और इसमें शामिल है, ग्यान कभी-कभी, हालांकि उन्हें एहसास होता है, कि मैं उनके खेल में हूँ, मैं हमेशा जाने कि ऐसा कब होता है, यह उनके चहरे पर अंदे की तरह स्पष्ट है, वे निर्पवाद रूप से घबरा जाते हैं, जल्दबाजी में बाहर निकलन वाली रेखा से टकराते हैं, और दरवाजे के लिए जाओ, यह युक्ती मेरे लिए एकदम सही पलतवार बन गई है, जब कभी भी, मेरा पेट मुझे बताता है, कि मैं एक अनुरोध का पालन करने के लिए एक चूसने वाला बनूंगा, केवल इसलिए कि ऐसा करना कुछ प कारने का प्रयास करें, मैं सिर्फ बेतोकेपन की ओर इशारा करता हूँ, मूर्खतापूर्ण संगती का, क्या, प्रत्यूत्तर में अनुरोध करता सिकूर जाता है, अपराद बोध से या हत्व प्रभ होकर पीछे हट जाता हूँ, मैं संतुष्ठ हूँ, मैं जीत गया, एक पूर्व, प्लोटर हार गया है, मैं कभी कभी सोचता हूँ कि अगर वह तेजस्वी युवा होता तो कैसा होता, साल पहले की ओरत मुझे एक मनोरंजन कलब बेचने की कोशिश कर रहे थे, अब सदसेता, मैंने सब कुछ ठीक कर लिया है, पूरी बात चीत होगी, अन्थ को चोड़ कर वही रहें, एस वाई डबल्यू, निश्चित रूप से आपके जैसा सामाजिक रूप से सशक्त कोई व्यक्ती करना चाहेगा, हमारी कमपनी जिस जब्रदस्त बचत की पेशकश कर सकती है, उसका लाब उठाएं, वे सभी चीजें जो आपने मुझे पहले ही बत आकर्षन करने के बारे में आपकी कहानी सिर्फ एक थी, लोगों को यह बताने के बहाने की वे कितनी बार बाहर जाते हैं, और वह, उन परिस्थितियों में अतिश योक्ती करने की एक स्वाभाविक प्रवरित्ती होती है, मैं यह भी महसूस करें कि आपके बोस ने आपकी वजह से आपको इस नौकरी के लिए चुना है शारीरिक आकर्शन और आपको बहुत कुछ दिखाने वाले कपड़े पहनने के लिए कहा आपके लचीला शरीर के उतक क्योंकि एक सुंदर कम कपड़े पहने महिला की संभावना है पुरुशों को प्रभावित करने के लिए वे की दूर्तता के बारे में कहा SYW खाली घूरते हुए हूँ है सी देखो आपके नकली सर्वेक्षन के दोरान मैंने आपको जो बताया वह मायने नहीं रखता मैंने मना कर दिया प्रतिबधता के एक यांत्रिक अनुकरम में खुद को बंद करने की अनुमती देने के लिए और मैं इसे इस तरह रखता हूँ 1. मेरे लिए खर्च करना बेवकूफी होगी किसी ऐसी चीज पर पैसा जो मुझे नहीं चाहिए 2. मेरे पास यह उत्कृष्ट अधिकार प्रतिष्ठा पर है सीधे मेरे पेट से कि मुझे आपकी मनोरंजन योजना नहीं चाहिए 3. इसलिए यदि आप अभी भी मानते हैं कि मैं इसे खरीदूंगा तो आप भी शायद अभी भी 2. फेरी में विश्वास जरूर कोई अपने जैसा बुद्धिमान इसे समझने में सक्षम होंगे SYW एक तेजस्वी युवाचुहे की तरह फंस गया अच्छा उह मैं उह मुझे ऐसा लगता है पेट विशेश रूप से बोधगमे या सूक्षम अंग नहीं है केवल जब यह स्पष्ट है कि हम ठगे जाने वाले हैं क्या उनके पंजीकरन की संभावना है और उस संदेश को प्रसारित करें अन्य समय में जब यह स्पष्ट नहीं होता है कि हम लिया जा रहा है हमारे पेट कभी नहीं पकड सकते उन परिधी के तहेत रुख हमें सुराग के लिए कहीं और देखना होगा मेरी की स्थिती पड़ोसी सारा एक अच्छा उदाहरन देती है उसने एक महित्व पूर्ण अपनी पूर्व विवाह योजनाओं को रद्द करकेटिम के प्रती प्रतिबधता वह कौम मिटमिंट ने अपना समर्थन बढ़ाया है ताकि भले ही मूल प्रतिबधता के कारण समाप्त हो गए है वह इसके साथ सामन जस्य बिठाती है उसने खुद को नवगठित कारणों से आश्वस्त किया है कि उसने ऐसा किया है सही बात है इसलिए वहतिम के साथ रहती है यह देखना मुश्किल नहीं है कि वहां क्यों इससे सारा के पेट में कसाव नहीं आएगा पेट हमें बताता है जब हम कुछ कर रहे होते हैं तो हमें लगता है कि यह हमारे लिए गलत है सारा सोचती है कि नहीं ऐसी चीज उसके दिमाग में उसने सही चुना है और व्यवहार कर रही है उस विकल्प के साथ लगातार फिर भी जब तक मैं अपने अनुमान को बुरी तरह से याद नहीं करता सारा का एक हिस्सा है जो मानता है अपनी पसंद को एक गलती के रूप में और उसकी वर्तमान रहने की व्यवस्था को एक के रूप में स्विकार करता है मूर्ख तापूर्ण संगती का ब्रांग जहां बिलकुल सारा का वह हिस्सा स्थित है हम निश्चित नहीं हो सकते लेकिन हमारी भाषा इसे एक नाम देती है दिलों का दिल परिभाषा के अनुसार यह एक ऐसी जगह है जहां हम खुद को मूर्ख नहीं बना सकते यह है वह स्थान जहां हमारा कोई ओचित्ते नहीं हमारा कोई युक्तिक्रण नहीं गुसना सारा के पास सथ है हाला की अभी वह सुन नहीं सकती नए समर्थन के शोल और स्थिर के माध्यम से इसका संकित स्पष्ट रूप से दिखाई देता है ATUS उसने खड़ा किया है अगर सारा ने टिम की पसंद में गलती की है तो वह कब तक बिना रह सकती है दिल के दोरे के बड़े पैमाने पर दिल के बिना इसे स्पष्ट रूप से पहचानना कोई बताने वाला नहीं है हाला कि एक बात निश्चित है जैसे जैसे समय बीटता है तिम के विभिन विकल्प गायब हो रहे हैं उसने बेहतर निश्चे किया था जल्द ही क्या वह गलती कर रही है करने से आसान कहा बिलकूल उसे बेहत जवाब देना चाहिए ट्राइकेट प्रशन यह जानकर कि मैं अब क्या जानता हूँ अगर मैं समय पर वापस जा सकता हूँ क्या मैं वही चुनाव करूँगा समस्या जानने में है मैं अब क्या जानता हूँ प्रशन का हिस्सा अब उसे क्या पता सही टिम के बारे में वह उसके बारे में कितना सोचती है? उसके द्वारा की गई प्रतिबधता को सही ठहराने के एक बेताब प्रयास का परिणाम? वह उसका दावा है कि उसे वापस लेने के उसके निरने के बाद से वह उसकी अधिक परवाह करता है. अपने अत्यधिक शराब पीने को रोकने के लिए कड़ी मेहनत कर रहा है, बनाना सीख लिया है. लाजवाब ओमलेट आदी, उसके एक दो ओमलेट का स्वाद चखने के बाद मेरे पास है. मेरे संदेह. हाला की महत्वपूर्ण मुद्दा यह है कि क्या वहेन पर विश्वास करती है? चीजें नकेवल बौधिक रूप से हम इस तरह के मायंड गेम खेल सकते हैं. खुद लेकिन उसके दिल के दिल में एक छोटा सा उपकरण हो सकता है, जिसका उपयोग सारा यह पता लगाने के लिए कर सकती है, कि उसका कितना हिस्सा है. तिम के साथ वर्तमान संतुष्टी वास्तविक है, और कितनी मूर संग्यानिक साक्षे जमा करना इंगित करता है, कि हम अनुभव करते हैं. किसी चीज के प्रती हमारी भावनाए इससे पहले कि हम बौधिक कर सकें. इसके बारे में अलाईज, मेरा शक यह है, कि संदेश के दिल से भेजा गया है. दिल एक शुद्ध, बुनियादी भावना ह इसलिए, अगर हम खुद को प्रशिक्षित करते हैं. अस्थाई, हमें इसे अपने संग्यानात्मक द्रिष्टिकोंग से थोड़ा पहले ही दर्ज कर लेना चाहिए. इस द्रिष्टिकोंग के अनुसार, क्या सारा को खुद से पूछना था? महित्वपूर्ण, क्या मैं फिर से वही विकल्प चुनूंगा? सवाल, वह होगी. अच्छी तरह से सलाह दी जाती है, कि वह अनुभव की पहली फ्लेश की तलाश करें और उस पर भरोसा करें. प्र बच्चा खुद बह गया. जब भी मुझे संदेह होता है, मैंने स्वय उसी उपकरण का उपयोग करना शुरू कर दिया है. हो सकता है, कि मैं मूर्खतापूर्ण तरीके से लगातार अभिने कर रहा हूँ. एक बार, उदाहरन के लिए, मैं एक फिलिंग स्टेशन के सेल्फ सर्विस पंप पर रुका था विग्यापन. कीमत प्रती गैलन अन स्टेशनों की दर से कुछ सेंट कम. शेत्र. लेकिन हाथ में पंप नोजल के साथ, मैंने देखा की कीमत सूची बद्ध है. पंप प्रदर्शन संकेत मूले से दो सेंट अधिक था. जब मैं एक पासिंग अ प्रदर्शन को ठीक करने का समय नहीं था. मैंने कोशिश की. क्या करना है यह तै करने के लिए? रहने के कुछ कारण दिमाग में आए, मैं सच में. गैसोलीन की बुरी तरह से जरूरत है. यह पंप उपलब्ध है और मैं इस तरह का हूँ. जल्दी. मुझे लगता है कि वास्तविक थे या मात्र? मेरे वहां रुकने के निरने का ओचिते. तो मैंने खुद से महत्वपूर्ण पूछा. प्रश्न, यह जानकर कि मैं इस गैसोलीन की वास्तविक कीमत के बारे में क्या जानता हूँ? अगर मैं समय पर वापस जा सकता, तो क्या मैं फिर से वही वि धीमा कर दिया है. मुझे तब पता था कि मूले लाब के बिना, वे अन्य कारण मुझे वहां नहीं लाते. उन्होंने नहीं बनाया था. निरने, निरने ने उन्हें बनाया था. यह तै हो गया, हालांकि एक और निरने का सामना करना पड़ा. जब से मैं पहले से ही नली हुए था, क्या इसका उप्योग करना बेहतर नहीं होगा? उसी कीमत का भुगतान करने के लिए कहीं और जाने की असुविधा जेलने के लिए? सवभाग्य से, स्टेशन अटेंडेंट मालिक ने आकर मेरी मदद की. मेरे मन बना दो. उसने पूछा कि मैं कोई गैस क्यों नह ने उससे कहा. मुझे कीमत में अंतर पसंद नहीं आया और उसने जुनजलाहट के साथ कहा, सुनो. कोई मुझे यह नहीं बताएगा कि मैं अपना व्यवसाय कैसे चलाओं. अगर आपको लगता है कि मैं हूँ. आपको धोखा दे रहा है, बस उस नली को अभी नीचे रख द और मेरी संपत्ती से निकल जाओ. जितनी जल्दी आप इसे कर सकते हैं, कली. पहले से ही निश्चित था कि वह एक दोखे बाज था, मैं था. मेरे विश्वास और उनकी इच्छाओं के साथ लगात्तार कारे करने में प्रसन्नता. मैंने गिरा दिया. मौके पर नली. और इस मेरे निक्ततम निकास के रास्ते पर चला गया. कभी-कभी संगती एक आश्चरेजनक रूप से पुरस्कृत चीज हो सकती है. पाठक की रिपोर्ट. पोर्ट लेंड, ओरेगन में रहने वाली एक महिला से. मैं दोफ़र के भोजन के रास्ते में पोर्ट लेंड शहर से घू रहा था. नियुक्ती जब एक युवा, आकरशक आदमी ने मुझे एक मित्रवत के साथ रोका. मुस्कान और एक शक्तिशाली पंक्ती, क्षमा करें, मैं एक प्रतियोगिता में शामिल हूँ और मुझे जीतने में मदद करने के लिए आप जैसी अच्छी दिखने वाली महि लाए हैं. मैं इधर उधर भाग रहा हूँ, हाला कि मैं गार्ड से पकड़ा गया था और था. यह जानने के लिए उत्सुक था कि वह क्या चाहता है. उन्होंने समझाया कि वह प्राप्त करेंगे. कुल अजनबियों उसे एक चुम्बन देने के लिए हो रही द्वारा एक प्रतियोगिता के लिए इंगित करता है. अभी मैं अपने आपको एक काफी स्तर के नेतरित्व वाले व्यक्ती पर विचार करें जो नहीं होना चाहिए. अपनी लाइन पर विश्वास किया, लेकिन वह काफी द्रेग था और चुंकि मुझे लगभग देर हो चुकी थी. मे सेंस और इस कुल अजनभी को गाल पर बीच में चोंच मार दी. मैंने सोचा था कि इसका अंथ होगा, लेकिन मुझे जल्द ही पता चला कि यह था. बिल्कुल शुरुआत है. मेरे संकट के लिए बहुत कुछ है, वह साथ चुंबन का पालन किया. लाइन, तुम एक महान की स हैं, लेकिन असली प्रतियोगिता मैं मेर शामिल कर रहा हूँ करने के लिए है. पत्रिका सदसेताय बेचें. आपको एक सक्री व्यक्ती होना चाहिए. क्या कोई? इन पत्रिकाओं में आपकी दिल चस्पी है, इस समय मुझे सुस्थ हो जाना चाहिए था. आदमी और चला ग दूसरा निवेदन. हालांकि यह अभी भी मुझे इसके बारे में सोचने के लिए पीडा देता है, घटना पर चिंतन करते हुए. आपकी पुस्तक को पढ़ने के बाद, मुझे अब पता चल गया है, कि क्या हुआ था. एनिस. कारण यह युकती इतनी प्रभावी ढंग से काम करती है, क्योंकि एक बार छोटी प्रतिबद्धता बयान बना दिया गया है, इस मामले में एक चुम्बन दे रही है, लोगों को जोडने के लिए करते हैं. प्रतिबद्धता का समर्थन करने के लिए उचित्ते और फिर प्रतिबद्ध करने के लिए तैयार है, खुद आगे. इस स्थिती में मैंने इसका अनुपालन करना उचित थहराया. दूसरा अनुरोध क्योंकि यह मेरी प्रारंभिक कारवाई के अनुरूप था. अगर मैं ह होता. केवल मेरे पेट के लक्षन सुनता था, मैं खुद को बहुत बचा सकता था. अपमान. एक चुम्बन निकालने करके विक्रेता स्थिर्ता सिध्धान्त का शोशन. दो तरीके से. सबसे पहले जब तक उसने पत्रिका में उससे सहायता मागी. प्रतियोगिता उसकी यह केवल स्वाभाविक लगता है. अर्थात. सर्वांगसम. कि यदि कोई महिला किसी पुरुष के प्रती सकारात्मक रूप से परियाप्त महसूस करती है. उसे चुम्बन वह उसे बाहर की मदद करने की और सकारात्मक महसूस करना चाहिए. अध्यायफूर. सामाजिक प्र हंसी पसंद करता है. वास्तव में, जब मैंने उन लोगों का सर्वेक्षन किया जो एक दिन मेरे कार्याले में आये थे, कई चात्र, दो टेलीफोन मरम्मत करने वाले, कई विश्व विद्याले के प्रोफेसर, और चौकीदार, प्रतिक्रिया निर्पवाद रूप से आलोचनात्मक थी. टेलीविजन, के साथ, हंसी की पट्रियों और तकनीकी रूप से समवर्धित आनंद की इसकी निरंतर प्रनाल सबसे अधिक गर्मी प्राप्त की. जिन लोगों से मैंने सवाल किया, वे डिबबाबंध हंसी से नफरत करते थे. उन्होंने इसे बेवकूफ, नकली और स्पष्ट कहा. हालांकि मेरा नमूना था. छोटा, मैं शर्ट लगा सकता हूँ कि यह अधिकांश की नकारात्मक अमेरिकी से दर्शाता है. अमेरिकी जनता की हंसी पट्रियों की ओर, तो फिर डिबबाबंध हंसी टेलिविजन अधिकारियों के बीच इतनी लोकप्रिय क्यों है? उन्होंने अपने उच्च पदों और शांदार वेतन को जानकर जीत हासिल की है. जनता को वह कैसे देना है जो वह चाहता है. फिर भी वे धार्मिक रूप से कारेरत हैं. हंसी के ट्रैक जो उनके दर्शकों को अरुचिकर लगते हैं. और वे ऐसा करते हैं. उनके कई सबसे प्रतिभाशाली कलाग कारों की आपत्तिया यह असाधारन नहीं है. प्रशनसित निर्देश को, लेक को या अभिनेताओं के उन्मूलन की मांग करने के लिए. उनके द्वारा शुरू की गई टेली विजन परियोजनाओं से दिब्बाबंध प्रतिक्रियाएं. इन मांगें कभी-कभी ही सफल होती हैं, और जब वे होती हैं, तो ऐसा नहीं होता है. बिना लड़ाई के, यह अभियास है, कि उनके संभावित दर्शकों को असहनिय लगता है, और उनकी सबसे रचनात्मक प्रतिभा व्यक्तिगत रूप से अपमानजनक लगती है. जवाब है, एक बार सरल और पेचीदा, वे जानते हैं, कि शोध क्या कहता है. विशेश गे, आई मिंटस ने पाया है कि डिबबाबंध मजे का उपयोग दर्शकों का कारण बनता है. जब हास्य सामगरी प्रस्तुत की जाती है, तो अधिक समय तक और अधिक बार हंसना, और सामगरी को मजेदार के रूप में रेट करने के लिए, इसके अलावा, कुछ सबूत इंगित करते हैं. वह डिबबा करेक्रम में हंसी के गानों का परिचय मिंग एक की विनोधी और प्रशनसनिय प्रतिक्रियाओं में वृद्धी करेगा. दर्शक यहां तक की और विशेश रूप से जब सामगरी खराब गुनवत्ता की हूँ. क्या यह कोई आश्चरे की बात है, कि टेली विजन जैसे की कल सिटू से भरा हुआ है. हासे वियंगे के प्रयास, दिबाबंध हंसी के साथ संत्रिप्त किया जाना चाहिए. वे अधिकारी ठीक ठीक जानते हैं, कि वे क्या कर रहे हैं. लेकिन हंसी की पट्रियों के व्यापक उपयोग के रहस्य को हल करने के साथ, हमारे पास एक अधिक जटिल प्रशन रह जाता है, दिब्बाबंध हसी क्यों आती है। जिस तरह से यह करता है, हम पर काम करते हैं। यह अब टेली विजन अधिकारी नहीं है। जो अजीब दिखाई देते हैं, वे तारकिक रूप से और अपने हित में काम कर रहे हैं। इसके बजाए, यह आपके और मेरे दर्शकों का व्यवहार है, ऐसा लगता है। अजीब, हमें समुद्र में तेरती हुई हास्य सामगरी पर अधिक हंसना क्यों चाहिए? यह अंत्रवत गढ़ी गई मस्ती का, और हमें ऐसा क्यों सोचना चाहिए? कॉमिक फ्लोटसम मजेदार, अधिकारी वास्तव मे हमें बेवकूफ नहीं बना रहे हैं, कोई भी डब की हुई हंसी को पहचान सकते हैं, यह इतना जब्रदस्त है, इतना स्पष्ट रूप से नकली है, ताकि इसे असली चीज से भ्रमित न किया जा सके, हम पूरा जानते हैं, अच्छी तरह से कि हम जो उल्लास सुनते हैं, व लेकिन कृत्रिम रूप से एक नियंतरन बोर्ड में एक तकनीशियन द्वारा, फिर भी ट्रंस, मूल जाल साजी की यह है, यह हम पर काम करता है, यह पता लगाने के लिए कि डिब बाबंध हसी इतनी प्रभावी क्यों है, हमें सबसे पहले अन, प्रभाव के एक और शक्ति शाली हतियार की प्रकृती को समझें, दे, सामाजिक प्रमान का सिध्धान्त, यह बताता है, कि एक का मतलब हम निर्धारित करने के लिए उप्योग करते हैं, जो सही है, वह यह पता लगाना है, कि दूसरे लोग क्या सही सोचते हैं, एनिस, सिध्धान्त विशेश रूप स उस तरीके पर लागू होता है, जिस तरह से हम तै करते हैं, कि कोर क्या है, सही विवहार, हम किसी स्थिती में किसी विवहार को अधिक सही मानते हैं, इस हद तक कि हम दूसरों को इसे करते हुए देखते हैं, क्या सवाल है, मूवी थिएटर में खाली पॉपकॉर्न बॉक्स क्या करें, कितनी जल्दी करें, राजमार्ग के एक निश्चित हिस्से पर द्राइव करें, या चिकन को कैसे खाएं, डिनर पार्टी हमारे आसपास के लोगों के कारियों को परिभाशित करने में महत्व पूर्ण होगा, उत्तर, किसी क्रिया को तब अधिक उप्यूक्त करने से गलतिया, आमतोर पर, जब बहुत सारे लोग कुछ कर रहे होते हैं, तो यह सही बात होती है, करने के लिए, सामाजिक प्रमान के सिध्धान्त की यह विशेष्टा एक साथ इसकी है, प्रमुख ताकत और इसकी प्रमुख कमजोरी, इन्फ्लुेंजा के अन्य हथिया की तरह, यह विवहार करने का तरीका निर्धारित करने के लिए एक सुविधाजनक शौर्टकट प्रदान करता है, लेकिन साथ ही शौर्टकट का उप्योग करने वाले को कमजोर बना देता है, मुनाफफा खोरों के हमले जो उसके रास्ते में प्रतीक्षा में पड़े हैं दिबाबंध हसी के मामले में समस्या तब आती है जब हम शुरू करते हैं, सामाजिक प्रमानों का इस तरह के नासमज और चिन तनशील अंदाज में जवाब देना की, हमें आंशिक या नकली सबूतों से मूर्ख बनाया जा सकता है हमारी मूर्खता यह नहीं है कि हम दूसरों की हसी का उपयोग यह तै करने में मदद करने के लिए करें कि क्या हासे प्रद है और कब आनंददायक है उचित है यह अच्छी तरह से स्थापित सिध्धान्थ के अनुरूप है सामाजिक प्रमान मूर्खता यह है कि हम ऐसा पेटेंट धोखादडी के जवाब में करते हैं हसी किसी तरह हासे की एक अलग विशेश ताई द्वनी हासे के सार की तरह काम करता है अध्याय से उदाहरन वन तर्की और पोल कैट यहां शिक्षाप्रद है याद रखे कि हो कारण तर्की के चूजों की विशेश चीप-चीप सामाने रूप से सहयोगी है नवजात तर्की के साथ खाया गया उनकी माताय प्रदर्शित करेंगी या रोक देंगी केवल उस द्वनी के आधार पर मात्रु देख भाल और याद कैसे नतीज तन एक मादा तर्की को मात्रित्व के लिए चल करना संभव था भरवा पोल कैट जब तक प्रतिकृती ने रिकॉर्ड किये गए चीप-चीप को बजाया एक बच्चे तर्की की नकली चिकध्वनी शुरू करने के लिए पर्याप्त थी महिला की मात्रू टेप भिन भिनाना तर्की और पोल कैट का पाठ असुविधाजनक रूप से दिखाता है औसत दर्शक और हंसीम जाग के बीच संबंध टेलीविजन कारेकारी खेल रहा है हम लेने के इतने आदी हो गए हैं हसी के योगे होने के प्रमान के रूप में दूसरों की विनोधी प्रतिक्रियाए कि हमें भीध्वनी के प्रती प्रतिक्रिया करने के लिए बनाया जा सकता है असली बात का रुख जितना चीप-चीप शोर से हटा दिया गया एक चुजे की वास्तविक्ता एक मादा तर्की को मा के लिए उत्तेजित कर सकती है इसलिए एक वास्तविक दर्शकों की वास्तविक्ता से हटा दिया गया हाहा, रिकॉर्ड किया गया हमें हंसने के लिए प्रेरित करें टेलीविजन अधिकारी हमारा शोशन कर रहे हैं शोर्टकट के लिए वरियता पर स्वचालित रूप से प्रतिक्रिया करने की हमारी प्रवरित्ती आंशिक साक्षे के आधार पर वे जानते हैं कि उनके टेप हमारे टेपों का संकेत देंगी क्लिक करें वहिर सामाजिक साक्षे के उप्योग में टेलीविजन अधिकारी शायद ही अकेले हम लाब के लिए यह मानने की हमारी प्रवरित्ती की कोई क्रिया अधिक सही है यदि अन्य लोग कर रहे हैं इसका विभिन सेटिंग समे शोशन किया जाता है बार्टिंडर अक्सर शाम की शुरुआत में कुछ डॉलर के बिल के साथ उनके टिप जार नमक पूर्व ग्राह को द्वारा छोड़े गए सुझावों का अनुकरन करने के लिए और इस प्रकार इंप्रेशन देने के लिए कितह पैसे के साथ टिपिंग उचित बारूम विवहार है चर्च कभी कभी नमक संग्र टोक्रिया उसी कारण से शुरू करता है और आय पर समान सकारात्मक प्रभाव के साथ इंजील प्रचारक अपने दर्शकों को रिंगर के साथ जोडने के लिए जाने जाते हैं जिनका पूर्वाभ्यास किया जाता है गवाह और दान देने के लिए एक निर्दिष्ट समय पर आगे आएं के लिए उदाहरन के लिए एक एरिजोना स्टेट यूनिवर्सिटी अनुसंधान दल जिसने घुसपैट की बिली ग्राहम संगठन ने ऐसी अग्रिम तैयारियों की सूचना दी उनकी धर्मयुद्ध यात्राओं में से एक से पहले जब तक ग्राहम शहर में आता है और अपनी वेदी को बुलवाता है और छट हजार की सेना आग्या लेकर घात लगाए रहती है की छाप बनाने के लिए अलग अलग अंतराल पर कब आना है एक सहज जन बहिरवाह जब कोई उत्पाद सबसे तेजी से बढ़ने वाला होता है तो विग्यापन दाता हमें सूचित करना पसंद करते हैं या सबसे ज्यादा बिकने वाला क्योंकि उन्हें हमें सीधे तोर पर यह समझाने की जरूरत नहीं है कि उत्पाद अच्छा है उन्हें केवल यह कहने की आवश्यक्ता है कि कई अन्वे ऐसा सोचते हैं जो काफी सबूत लगता है चैरिटी टेली थॉन्स के निर्माता समर्पित दर्शकों की निरंतर सूची के लिए समय की अत्यधिक मात्रा जिनके पास है पहले ही योगदान का वादा किया था संदेश भेजा जा रहा है होल्ड आउट्स पष्ठें उन सभी लोगों को देखें जिन्होंने देने का फैसला किया है यह सही काम होना चाहिए डिसको के क्रेज के चरम पर सेर दाग डिसको थेक मालिकों ने द्रिशेमान सामाजिक प्रमान के एक ब्रांड का निर्मान किया अपने कलबों की गुनवत्ता के लिए बाहर लंबी प्रतीक्षा लाइने बना कर जब वहा अंदर काफी जगह थी सेल समयन को अपनी पिचों को मसाला देना सिखाया जाता है उन व्यक्तियों के कई खातों के साथ जिन्होंने इसे खरीदा है उत्पाद बिक्री और प्रेरना सलाहकार के वेट रोबर्ट ने कब जा कर लिया बिक्री प्रशिक्षों को उनकी सलाह में सिध्धान्त अच्छी तरह से 95% से लोग नकलची हैं और केवल 5 प्रतिशक दीक्षा लेने वाले हैं लोग राजी हैं हम जो भी सबूत पेश कर सकते हैं उससे ज्यादा दूसरों के कारियों से शोदकर्ताओं ने भी सिध्धान्त के आधार पर प्रक्रियाओं को नियोजित किया है सामाजिक प्रमान कभी एक भी आश्चरेजनक परिणामों के साथ एक मनोवै ग्यानिक विशेश रूप से अलबर्त बंदूरा ने इस तरह के समर्थक को विक्सित करने का मार्ग प्रशेस्ट किया है अवांशित व्यवहार को दूर करने के उपाए बंदूरा और उसका सहकर्मियों ने दिखाया है कि कैसे फोबिया से पीडित लोगों से छुटकारा पाया जा सकता है आश्चरेजनक रूप से सरल अंदाज में इन चरमभयों का उदाहरन के लिए में प्रारंभिक अधेयन नर्सरी स्कूल आयू के बच्चों को इसलिए चुना गया क्योंकि वे थे कुत्तों से डरकर बस एक छोटे लड़के को कुत्ते के साथ खुशी से खेलते हुए देखा दिन में 20 मिनट के लिए इस प्रदर्शनी ने ऐसे चिहनित भैभीत बच्चों की प्रतिक्रियाओं में परिवर्तन की केवल 4 दिनों के बाद उनमें से 66 प्रतिशत एक कुत्ते के साथ खेलने के ठेले पर चड़ने को तयार थे और वहीं सीमित रहें इसे सहलाएं और खुजलाएं जबकी बाकी सभी लोग कमरा छोड़ दिया इसके अलावा जब शोधकरताओं ने बच्चों के डर का परिक्षन किया एक महीने बाद फिर सिस्तर उन्होंने पाया की सुधार नहीं था उस समय के दोरान वाश्पित हो गया वास्तव में बच्चे अधिक इच्छुक थे कुत्तों के साथ बातचीत करने के लिए पहले से कहीं ज्यादा कि दूसरे अधियन में एक महत्व पूर्ण व्यावहारिक खोज की गई जो बच्चे कुत्तों से असाधारन रूप से डरते थे उनके डर को कम करने के लिए किसी अन्य बच्चे के लाइव प्रदर्शन प्रदान करना आवशेक नहीं था एक कुत्ते के साथ खेलना फिल्म क्लिप का एक ही प्रभाव था और सबसे प्रभावी क्लिप के प्रकार वे थे जो एक नहीं बलकी कई अन्य बच्चों को दर्शाते थे अपने कुत्तों के साथ बातचीत जाहिर तोर पर सामाजिक प्रमान का सिध्धान्त सबसे अच्छा काम करता है जब सबूत कई अन्य के कारियों ध्वारा प्रदान किया जाता है लोग विवहार को बदलने में फिल्माए गए उदाहरणों का शक्तिशाली प्रभाव बच्चों की विभिन समस्याओं के लिए चिकित्सा के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है कुछ हड़ताली मनोवैग्यानिक रॉबर्ट ओकॉनर के शोध में साक्षे उपलब्ध है सामाजिक रूप से वापस ले लिए गए पूर्वस्कूली बच्चों पर हम सभी ने बच्चों को देखा है इस तरह का बहुत शर्मीला खेल के मैदान में अकेला खड़ा होना और उनके साथियों का समूह ओकॉनर चिंतित हैं कि एक दीर घकालिक पैटर्ण कम उम्र में भी अलगाव का निर्मान हो रहा था जो की कायम रहेगा वैसकता के माध्यम से सामाजिक आराम और समायोजन में कठिनाईयों का सामना करना पड़ता है में पैटर्ण को उल्टने का प्रयास ओकॉनर ने एक फिल्म बनाई जिसमें नर्सरी स्कूल की सेटिंग में 11 अलग अलग द्रेशे प्रतेक द्रेशे शुरू हुआ एक अलग अकेले बच्चे को कुछ चल रहे सामाजिक देख कर दिखा कर गतिविधी और फिर सक्री रूप से गतिविधी में शामिल होना सभी के आनंद के लिए ओकॉनर ने सबसे गंभीर रूप से निकाले गए बच्चों के समूह का चैन किया चार पूर्व स्कूली से और उन्हें अपनी फिल्म दिखाई प्रभाव था दबाव आईसोलेट्स ने तुरंत अपने सातियों के साथ बातचीत करना शुरू कर दिया स्कूलों में सामानने बच्चों के बराबर का स्तर और भी अधिक ओकॉनर जब निरेक्षन करने के लिए लोटा तो आश्चरेजनक था चबकी वापस ले लिए गए बच्चे जिन्होंने नहीं देखा था ओकॉनर की फिल्म हमेशा की तरह अलग्थ लग रही जिन्होंने इसे देखा था अब सामाजिक गतिविधियों की मात्रा में अपने स्कूलों का नेत्रित्व कर रहे थे ऐसा लगता है कि 23 मिनट की यह फिल्म जो सिर्फ एक बार देखी गई काफी थी आजीवन कुचित व्यवहार के संभावित पैटर्न को उलट दें ऐसा है सामाजिक प्रमान के सिध्धान्त की शक्ती जब सामाजिक प्रमान की ताकत के चितरन की बात आती है तो वहाँ है जो दूर और दूर मेरा पसंदीदा है कई विशेशताय इसके लिए जिम्मेदार है अपील यह बहुत कम उप्योग की जाने वाली विधी का एक शांदाल उदाहरन प्रस्तूत करता है सहभागी अवलोकन जिसमें एक वैग्यानिक एक प्रक्रिया का अधेयन करता है अपनी प्राकृतिक घटना में ढूबे रहना यह की जानकारी प्रदान करता है इतिहासकारों, मनोवै ज्यानिकों और धर्मशास्त्रियों जैसे विविध समूहों की रुची ज्यानि और सबसे महित्वपूर्ण यह दिखाता है कि सामाजिक साक्षे का उप्योग कैसे किया जा सकता है हम पर दूसरों के द्वारा नहीं, बलकि स्वय द्वारा हमें आश्वस्त करने के लिए कि हम क्या सच्थ होना पसंद करते हैं, सच प्रतीत होगा कहानी पुरानी है, इसके लिए प्राचीन डेटा की जांच की आवश्यक्ता है अतीत सहसराब्दी धार्मिक आंदोलनों के साथ बेखरा हुआ है विभिन संप्रदाय और पंतों ने भविश्यवानी की है कि वहाँ एक या किसी अन्यविशेश तिती पर उन लोगों के लिए छुटकारे और महान खुशी की अवधी आ जाएगी जो समूह की शिक्षाओं में विश्वास करते थे प्रतेक उदाहरन में इसकी भविश्यवानी की गई है कि मोक्ष के समय की शुरुवात एक आई एम ध्वारा चिहनित की जाएगी महत्वपूर्ण और निर्विवाद घटना आमत और परदुनिया का प्रलेकारी अंत बेशक ये भविश्यवानिया हमेशा जूठी साबित हुई हैं तीवर करने के लिए ऐसे समूहों के सदस्यों की निराशा अंत कभी दिखाई नहीं दिया अनुसूचेद लेकिन भविश्यवानी की सपष्ट विफलता के तुरंत बाद इतिहास एक रहसेमय पैटर्न रिकॉर्ड करता है मुह भंग में भंग करने के बजाए किसान अकसर अपने विश्वासों में मजबूत हो जाते हैं रीक को जोखिम में डालना जनता के बीच में वे सडकों पर उत्रते हैं सारवजनिक रूप से अपना दावा करते हैं हटधर्मिता और मांग एक उत्साह के साथ परिवर्तित होती है जो तेज होती है, कम नहीं इश्ड एक केंद्री विश्वास की सपष्ट पुष्टी के द्वारा तो यह के साथ था दूसरी सदी के तुर्की के मोंटानिस्ट, सोलहवी के एनावैप्टिस्ट के साथ सेंचुरी होलेंड, सत्रहवी सदी के इजमिर के सबबाट्टावादियों के साथ 19. सदी के अमेरिका के मिलराइट्स के साथ और सोचा एक तिकडी रुची रखने वाले सामाजिक वैग्यानिकों की तो यह एक प्रले के दिन आधारित पंथ के साथ हो सकता है आधुनिक शिकागो में वैग्यानिक, लियोन फेस्टिंगर, हेन्री रीकेन और स्टेनली स्कैचर जो उस समय के विश्व विद्याले में सहयोगी थे नए विश्वासियों और इसके रैंकों के बीच अतिरिक्त भुगतान परेवेक्षकों को रख कर इसके परिणामस्वरूप पहले की गतिविधियों का उलेखनिय रूप से समरिद्ध प्रतेक्ष विवरन प्राप्त हुआ और भविश्यवानी की गई तबाही के दिन के बाद विश्वासियों का पंथ छोटा था जिसकी संख्या कभी तीस से अधिक नहीं थी सदसे इसके नेता एक अधेड उम्र के पुरुष और महिला थे जिन्हें प्रकाशन के प्रयोजनों के लिए शोध करताओं का नाम बदलकर दो थौमस आर्म, मजबूत और श्रीमती मेरियन कीच, दो आर्मस ट्रांग, स्टाफ पर एक चिकित सक, एक कॉलेज के छात्र स्वास्थे सेवा के रहस्यवाद में लंबे समय से रुची रखते थे मनोगः और उडन तश्टरी इस तरह उन्होंने एक सम्मानित प्राधिकारी के रूप में कारे किया समुह के लिए इन विश्यों पर श्रीमती कीच, हालांकी, का केंद्र थी, ध्यान और गति विधी इस से पहले वर्ष में उसने प्राप्त करना शुरू कर दिया था स्वचालित लेखन के उपकरण के माध्यम से हाथ, जो कितोक बनाने के लिए थे पंद की धार्मिक विश्वास प्रणाली के बारे में, रख्यवालों की शिक्षाए पारंपरिक इसाई विचारों से शिथिल रूप से जुड़े हुए थे कोई आश्चरे नहीं की, संग्रक्षकों में से एक सानन्द ने अंतितह खुद को प्रकट किया येशु का वर्तमान अवतार गार्जियन से प्रसारण हमेशा बहुत कुछ के विशे समूह के बीच चर्चा और व्याख्या ने नया मिहत्व प्राप्त किया जब उन्होंने एक बड़ी आसन्यापदा की भविशेवानी करना शुरू किया एक बाढ़ जो पश्चिमी गोलार्ध में शुरू होगा और अंत में दुनिया हाला की पहले तो किसान काफी चिंतित थे आगे के संदेशों ने उन्हें आश्वासन दिया कि वे और वे सभी जो इसमें विश्वास करते हैं श्रीमती कीच के माध्यम से भेजे गए पाठ जीवित रहेंगे विपदा से पहले अंतरिक्ष यात्रियों को उडन तश्टरी में विश्वासियों को आने और ले जाना था सुरक्षा का स्थान संभवतह किसी अनिग्रह पर बहुत कम विवरन था बचाव के बारे में प्रदान किया गया सिवाई इसके की विश्वासियों को बनाना था पूर्व होने के लिए कुछ पासवर्दों का पूर्वाभ्यास करके पिक अप के लिए खुद को तयार बदल गया मैंने अपनी टोपी घर पर छोड़ दी आपका प्रश्ण क्या है मैं मेरा हूँ खुद का कुली और उनके कपडों से सारी धातु हटा कर क्योंकि धातू से बने तश्टरी को पहनना या ले जाना बहुत खत्रा आउ जैसा कि फेस्टिंगर, रीकेन और स्कैचर ने तैयारियों का अवलोकन किया बाढ़ की तारीख से पहले के हफ्तों के दोरान उन्होंने विशेश रुची के साथ नोट किया सदस्यों के विवहार के दो महत्व पूर्ण पहलू सबसे पहले, कास्तर पंथ की विश्वास प्रणाली के प्रती-प्रती बद्धता बहुत अधिक थी अपेक्षा में कयामत प्रित्वी से उनके प्रस्थान के लिए अप्रिवर्तनिय कदम उठाए गए थे समूह के सदसे अधिकांश को परिवार का विरोध जैलना पड़ा था और अपने विश्वासों के दोस्त लेकिन फिर भी अपने विश्वासों पर कायम रहे अक्सर जब इसका मतलब इन दूसरों के सनेह को खोना होता है वास्तव में कई सदसियों को पर्डोसियों या परिवार द्वारा कानूनी रूप से धमकी दी गई थी उन्हें पागल घोशित करने की साजिश रची गई है दो आर्मस्ट रंग के मामले में उसकी बहन ने अपने दो छोटे बच्चों को ले जाने के लिए एक प्रस्ताव दायर किया था दूर कई विश्वासियों ने अपनी नौकरी छोड़ दी या समर्पित करने के लिए अपनी पढ़ाई की उपेक्षा की आंदोलन के लिए पूरा समय कुछ ने तो अपना परसनल भी दे दिया या फेंक दिया सामान, उम्मीद है कि जल्द ही उनका कोई फाइदा नहीं होगा ये लोग थे जिनकी निश्चित्ता की उनके पास सत्ते था उन्हें जेलने की अनुमती दी भारी सामाजिक, आर्थिक और कानूनी दबाव और जिनकी प्रतिबधता उनकी हटधर्मिता बढ़ी क्यों की प्रतेक दबाव का विरोध किया गया था विश्वासियों के बार पूर्वकारियों का दूसरा महत्वपूर्ण पहलू था निश्क्रियता का एक जिग्यासु रूप व्यक्तियों के लिए इतना स्पष्ट रूप से आश्वस्त अपने पंथ की वैड़ता, उन्होंने इस शब्द को फैलाने के लिए आश्चरेजनक रूप से बहुत कम किया हालाक की उन्होंने शुरू में आने वाली आपदा की खबर सारवजनिक की थी सक्री रूप से धर्मान तरण करने के लिए धर्मान तरित लोगों की तलाश करने का कोई प्रयास नहीं किया गया था वो थे अलार्म बजने और स्वेच्छा से प्रतिक्रिया देने वालों को सलाह देने के लिए थैयार इसके लिए समर्पित लेकिन वह सब था भरती प्रयासों के लिए समूह की अरुची विभिन्नमेंस पश्ट थी व्यक्तिगत अनुने प्रयासों की कमी के अलावा तरीके गोपनियता थी कई मामलों में बनाए रखा पाठों की अतिरिक्त प्रतियां जला दी गई पासवर्ड और गुप्त संकेत स्थापित किये गए थे कुछ की सामगरी निजी टेप रिकॉर्डिंग पर बाहरी लोगों के साथ चर्चा नहीं की जानी थी इसलिए गुप्त वे टेप थे जिनसे लंबे समय से विश्वासियों को भी प्रतिबंधित किया गया था उनका नोट लेना प्रचार से परहेज किया गया आपदा के दिन के रूप में अखबार, टेलीविजन और रेडियो की बढ़ती संख्या रिपोर्टर की ठाउस में समूह के मुख्याले में जमा हुए अधिकांश भाग के लिए इन लोगों को दूर कर दिया गया या उनकी उपेक्षा की गई सबसे अधिक उनके सवालों का अकसर जवाब था, कोई टिपपणी नहीं हालांकी डिस कुछ देर के लिए हिम्मत हारे, मीडिया प्रतिनिधी वेन के साथ लोटे जब डो आर्मस्टरंग की धार्मिक गतिविधियों के कारण उन्हें नौकरी से निकाल दिया गया कॉलेज स्वास्थय सेवा के कर्मचारियों पर उनके पद से एक विशेश रूप से लगातार नियूजमैन को मुकदमे की धमकी देनी पड़ी इसी तरह की गेराबंदी फिर से की गई थी बाढ़ की पूर्व संध्या पर जब पत्रकारों के जुन्ड ने धक्का दिया और जानकारी के लिए विश्वासियों को परेशान किया बाद में शोधकरताओं सारवजनिक प्रदर्शन और भरती पर समूह के बाढ़ पूर्व रूख को संक्षेप में प्रस्तुत किया सम्मान जनक स्वर में उलेख प्रचार के जब्रदस्त विसफोट के संपर्क में उन्होंने प्रसिद्धी को चकमा देने का हर संभव प्रयास किया था दर्जनों मौके दिये धर्मान तरण करने के लिए वे टालमटोल और गुप्त बने रहे और व्यवहार किया लगभग बेहतर उदासीन्ता के साथ आखिरकार जब सभी पत्रकार और होने वाले धर्मान तरित हो चुके थे घर से निकलने के बाद विश्वासियों ने अपनी अंतिम तैयारी शुरू कर दी उस रात मध्यरात्तरी के लिए निर्धारित अंतरिक शियान के आगमन के लिए फेस्टिंगर, रीकेन और स्कैचर द्वारा देखे गए द्रेश्य में अवश्य होना चाहिए बेतु के रंगमंच की तरह लग रहा था वरना आम लोग गरिहिनिया कॉलेज के छात्र, एक हाई स्कूल का लड़का, एक प्रकाशक, एक इमडी, एक हार्दवेर स्टोर क्लर्क और उनकी मांदुख्द में गंभीरता से भाग ले रहे थे कॉमेडी उन्होंने उन सदस्यों की एक जोडी से दिशानिर्देश लिया जो पीरियर थे अभिभावकों के संपर्क में रहना, मेरियन कीच के लिखित संदेश सानन्द से उस शाम को, बर्था, द्वारा पूरक किया जा रहा था एक पूर्व ब्यूटीशियन जिसकी जीब के माध्यम से निर्माता ने निर्देश दिया था ठी आई उन्होंने कोरस में फिर से पुकारते हुए अपनी पंक्तियों का परिश्रम पूर्वक पूर्वाभ्यास किया बचाव तश्तरी में प्रवेश करने से पहले किये जाने वाले प्रायोजन, मैं अपना हूँ बोज़ दोने वाला मैं अपना खुद का सूचक हूँ उन्होंने गम भीरता से चर्चा की कि क्या एक कॉलर से संदेश जो खुद को कैप्टन वीडियो के रूप में पहचानता है एक टीवी स्पेस समय का चरित्र एक शरारत या कोड के रूप में ठीक से व्याख्या की गई थी उनके बचाव दल से संचार और उन्होंने पोशाक में प्रदर्शन किया जहाज पर कुछ भी धातू नहीं ले जाने की सलाह को ध्यान में रखते हुए तश्तरी, विश्वासियों ने कपडे पहने थे जिन्हें अनुमती देने के लिए खुले में काटा गया था धातू के टुपडे फाडने के लिए उनके जूतों में धातू की सुराख थी दूर फेंका स्त्रिया निरलज्ज थी या चोली पहनती थी जिनकी धातू पड़ाव हटा दिये गए थे पुरुषों ने जिपर को अपने से बाहर निकाल दिया था पैन जो बेल्ट के स्थान पर रसी की लंबाई द्वारा समर्थित थे सभी धातों को हटाने के संबंध में समूह की कटरता थी उन शोध करताओं में से एक नेस्पश्ट रूप से अनुभव किया जिन्होंने टिप पनी की बिस आधी रात से पांच मिनट पहले कि वह जिप निकालना भूल गया था उसकी पतलून से जैसा की परिवेक्शक इसे बताते हैं इस ग्यान ने एक उत्पन्न किया घबराहट की प्रतिक्रिया के पास उन्हें बेडरूम में ले जाया गया जहां दो आर्म मजबूत उसके हाथ काम पते हैं और उसकी आंखे घड़ी की ओर देखती हैं सेकंड एक रेजर ब्लेड के साथ जिप को काट दिया और इसे भीग दिया वाईरकटर के साथ क्लैप्स मुक्ते आननवानन में किया गया ओपरेशन समाप्ते खोज करता को लिविंग रूम में थोड़ा कम धात्विक लोटा दिया गया था लेकिन एक मानता है बहुत अधिक पीला आदमी जैसे जैसे उनके जाने का समय बहुत निकट आता गया विश्वास द्वनिहीन प्रत्याशा की खामोशी में बस गए प्रशिक्षित वैग्यानिकों के साथ साइट पर हमें होने वाली घटनाओं का विस्तरित विवरन दिया जाता है समूह के जीवन में इस महत्वपूर्ण अवधी के दोरान अंतिम दस मिनट जीवित समूह के लिए तनावपूर्ण थे कमरा उनके पास बैठने और इंतजार करने के अलावा कुछ नहीं था उनके कोट उनके गोलग तनावपूर्ण सननाटे में दो घडिया जोर जोर से टिक गई एक दस के करीब दूसरे की तुलना में मिनट तेज जब दोनों में से तेज ने इशारा किया बारह पाच तक परेविक्षकों में से एक ने इस तथे पर जोर से टिप पनी की ए लोगों के समूह ने उत्तर दिया कि अभी आधी रात नहीं आई है बीओ भी इस्थमैन ने पुष्टी की किधीमी घडी सही थी उसने इसे सेट किया था केवल उसी दो फ़र यह केवल चार मिनट पहले दिखा आधी रात यह चार मिनट एक सिंगल को छोड़कर पूरी तरह से मौन में बीट गए उच्चारण जब मेंटल पर धीमी घडी ने केवल एक दिखाया तश्तरी के लिए गाइड होने से पहले मिनट शेश था मेरियन एक तनावपूर्ण उची आवाज में कहा और कोई योजना नहीं है गलत जाना घडी में बारह बज रहे थे प्रतेक स्ट्रोक दर्द से साफ हो गया प्रत्याशित सननाटे में विश्वासी निश्चल बैठे रहे किसी ने कुछ द्रिश्य प्रतिक्रिया की उम्मीद की होगी आधी रात थी बीत गया और कुछ नहीं हुआ प्रले ही कम था साथ घंटे से अधिक दूर लेकिन प्रतिक्रियाओं में देखने के लिए बहुत कम था उस कमरे के लोगों की कोई बात नहीं थी कोई आवाज नहीं थी लोग अभी भी बैठे थे उनके चेहरे जमे हुए और भावहीन लग रहे थे निशान पोस्ट ही एक मात्र व्यक्ती था जो स्थानान तरित भी हुआ था वह पर लेट गया सोफा और आखे बंद कर ली लेकिन नींद नहीं आई बाद में जब बात हुई उन्होंने एक एक शब्दांश के रूप में उत्तर दिया लेकिन अन्ने था गतिहीन हो गए एनिस दूसरोंने सतह पर कुछ भी नहीं दिखाया हालांकी यह सपष्ट हो गया बाद में कि उन्हें जोर से मारा गया था धीरे धीरे दर्द से निराशा और भ्रम का माहल समूह पर बस गए उन्होंने भविशेवानी की फिर से जांच की और साथ में संदेश दो आर्मस्ट रंग और श्रीमती कीच ने दोहराया उनका विश्वास विश्वासियों ने अपनी दुर्दशा पर विचार किया और सपष्टीकरण के बाद कार्डेड सपष्टीकरण असंतोश जनक है एक बिंदू पर सुबह फोर बजे श्रीमती कीच तूट गई और फूट-फूट कर रोने लगी उसको पता था वह चिलाई कि कुछ ऐसे हैं जो संदेश करने लगे थे लेकिन यह की समुआ को उन लोगों को प्रकाश देना चाहिए जिन्हें इसकी सबसे अधिक आवश्यक्ता है और यह की समुआ को एक साथ रहना चाहिए बाकी विश्वासियों अपना आपा भी खो रहे थे वे सभी सपश्ट रूप से हिल गए थे और कई आंसों के करीब थे अब लगभग चार बज कर 30 मिनट बजे थे और अभी भी नहीं कनफर्मेशन से निपटने का तरीका खोजा गया था अब तक अधिकांश समुआ एसकॉर्ट की विफलता के बारे में खुल कर बात कर रहे थे आधी रात को आने के लिए समुआ विग्टन के निकट लग रहा था इस सभा के बीच संदेह के रूप में दरारों के माध्यम से क्रॉल किया गया विश्वासियों का विश्वास शोद करताओं ने उलेखनिय जोड़ी देखी एक के बाद एक घटनाए पहली घटना लग भगफोर 45 बजे हुई जब मेरियन कीच का हाथ अचानक से ट्रांसक्राइब करने के काम में लग गया उपर से एक पवित्र संदेश का पाठ स्वचालित लेखन जब पढ़ें जोर से संचार के लिए एक सुंदर व्याख्या साबित हुई उस रात की घटनाए छोटा समूह रात भर अकेला बैठा था उदाहरन के लिए इसे सुनने के बाद एक सदसे बस उठा पहन लिया उसकी टोपी और कोट और चला गया पुनरस्थाप्पित करने के लिए कुछ अतिरिक्त की आवशेक्ता थी विश्वासियों को उनके पिछले स्तरों के विश्वास के लिए यह इस बिंदू पर थाक की मिलने के लिए दूसरी उलेखनिय घटना हुई इसके लिए इसकी आवशेक्ता है एक बार फिर उपस्थित लोगों के शब्द एक ज्वलंत विवरन समुह में माहौल अचानक बदल गया और ऐसा ही हुआ विवहार कुछ ही मिन्टों के बाद उसने समझात्ते हुए संदेश पढ़ा पुष्टिकरण श्रीमती कीच को एक और संदेश मिला निर्देश उसे स्पष्टिकरण को प्रचारित करने के लिए वह टेलीफोन के लिए पहुची और एक अखबार का नंबर डायल करना शुरू किया जबकी वह थी कनेक्त होने की प्रतीक्षा में किसी ने पूछा मैरियन क्या यह पहला है आपने खुद अखबार कब बुलाया है उसका जवाब था मध्यस्थता ओह हाँ यह पहली बार है जब मैंने उन्हें कभी बुलाया है मैं उन्हें पहले कभी कुछ नहीं कहना था लेकिन अब मुझे लगता है कि यह है अति आवशेक पूरा समूव उसकी भावनाओं को प्रतिध्वनित कर सकता था क्योंकि वे सभी कुतात का लिकता की भावना महसूस हुई जैसे ही मैरियन ने अपनी कॉल समाप्त की अन्य सदस्यों ने बारी-बारी से समाचार पत्र, वायर सेर वायस, रेडियो स्टेशन और राष्ट्रिय पत्रिकाए इस योजना का प्रसार करने के लिए बाढ़ की विफलता के संबंद में शब्द फैलाने की उनकी इच्छा में जल्दी और तेजी से विश्वासियों ने अब जनता के लिए खोल दिया ध्यान के मामले जो अब तक पूरी तरह से गुप्त थे जहां केवल घंटों पहले उन्होंने अखबार के पत्रकारों से किनारा कर लिया था और महसूस किया था कि प्रेस में उन्हें जो ध्यान आ रहा था वह दर्दनाक था अब वे प्रचार के शौकीन बन गए नकेवल गोपनियता से संबंधित लंबे समय से चली आ रही नीतिया थी और प्रचार ने एक आमने सामने किया इसलिए समूह का रविया भी था संभावित धर्मानतरित जबकि संभावित रंगरूट जो पहले यहां आये थे घर को जदातर नजर अंदाज कर दिया गया था दूर कर दिया गया था या आकस्मिक व्यवहार किया गया था ध्यान दे पुष्टिकरण के अगले दिन एक अलग कहानी देखी गई सभी कॉल करने वालों को भरती कराया गया सभी सवालों के जवाब दिये गए प्रयास किये गए ऐसे सभी आगंतुकों के धर्मान तरण के लिए बनाया गया सदस्यों की अभूत पूर्व इच्छा संभावित नई भरतियों को समायोजित करने की ततपरता शायद सबसे अच्छा प्रदर्शन था जब हाइ स्कूल के नौ छात्र निम्न लिखित पर पहुंचे तो भढ़क गए श्रीमती कीच के साथ बात करने के लिए रात उन्होंने उसे टेली फोन पर उड़ने की चर्चा में पाया एक फोन करने वाले के साथ तश्तरी जिसे बाद में पता चला वह माना जाता है एक अंतरिक श्यात्री उससे और उसी समय बात करना जारी रखने के लिए उत्सुप अपने नय 》मेहुआनों को रखने के लिए उत्सुप मेरियन ने बस उन्हें शामिल कर लिया बातचीत और एक घंटे से अधिक समय बारी बारी से बात चीत की, बैठक में अपने महमानों के साथ और अंतरिक्ष यात्री के साथ टेली फोन का दूसरा छोर, तो उसका इरादा धर्मान तरन पर था की, वह किसी भी अवसर को हाथ से जाने नहीं देती थी, हम विश्वासियों के आमूल परिवर्तन का श्रेय क्य दे सकते हैं, अंतरिक्ष में कुछ घंटों के लिए वे गुप्त और मौन जमाखोरों से चले गए, इसके विस्तरित और उत्सुक प्रसारकों के लिए शब्द, और क्या हो सकता है, उन्हें इस तरह के एक बुरे समय का चैन करने के लिए पास किया, जब विफलता, पूर्ण घटना, बार्ड की रात के दोरान हुई, जब यह तेजी से स्पष्ट हो गया की भविशेवानी पूरी नहीं होगी, भरा हुआ, अजीब तरह से यह उनकी पूर्व निश्चित्ता नहीं थी जिसने सदस्यों को खदेड दिया, विश्वास का प्रचार करने के ल जिस पर उन्होंने विश्राम किया था, कीच लिविंग रूम में रहने वालों के लिए यह संभावना बढ़ रही है, ग्रिनित लग रहा होगा, समूह के सदसे बहुत दूर चले गए थे, उनके लिए बहुत कुछ छोड़ दिया था, उन्हें नश्ट होते देखने का वि जबदों से मार्मिक रूप से रिस्ता है, एक युवा से, तीन साल के बच्चे के साथ महिला, मुझे विश्वास करना होगा कि 21 को बाढ़ आ रही है, क्योंकि मैंने अपना सारा पैसा खर्च कर दिया है, मैंने अपनी नौकरी छोड़ दी, मैंने कंप्यूटर स्कूल लता, मुझे बहुत दूर जाना है, मैंने लगभग सब कुछ छोड़ दिया है, मैंने हर टाई काटो, मैंने हर पुल को जला दिया है, मैंने अपनी पीट थप्थ पाई है, दुनिया, मैं संदेह नहीं कर सकता, मुझे विश्वास करना है, और कोई नहीं है, अन्य सच्चा उस कोने की कलपना करें जिसमें दो आर्मस्ट रंग और उनके अनुयाईयों ने पाया। चुनकी सत्य का एक मात्र स्वीकारे रूप भौतिक प्रमान द्वारा काट दिया गया था, वहां से बाहर निकलने का एक ही रास्ता था। शिफ्ट ठीक उसी समय जब उनके विश्वासों की प्रत्यक्ष पुष्टी हुई थी, उन्हें बाहरी लोगों के लिए कम से कम आश्वस्त किया। जोखिम उठाना जरूरी था। अविश्वासियों का तिरसकार और उपहास क्यों की प्रचार और भरती। प्रयासों ने एक मात्रशेश आशा प्रदान की। अगर वे फैल सकते हैं। शब्द अगर वे बेखबर को सूचित कर सकते हैं, अगर वे राजी कर सकते हैं। संशयवादी और यदी ऐसा करने से वे नए धर्मानतरित लोगों को जीत सकते हैं, तो उनका धमकी दी लेकिन कीमती विश्वास सच्चा हो जाएगा। का सिध्धान्त, सामाजिक प्रमान ऐसा कहते हैं, किसी को खोजने वाले लोगों की संख्या जितनी अधिक होगी। विचार सही होगा, विचार उतना ही सही होगा। समूह का असाइनमेंट, सपश्ट था, चूंकी भौतिक साक्षे को बदला नहीं जा सका, सामाजिक, सबूत हो ना था, विश्वास दिलाओ और तुम आश्वस्त हो जाओगे। मृत्यू का कारण, अनिश्चिद, ठीवाई, इस पुस्तक में चर्चा किये गए प्रभाव के सभी हतियार बेहतर तरीके से काम करते हैं, दूसरों की तुलना में कुछ शर्तें, अगर हमें अपना बचाव करना है तो विग्यापन, समान रूप से ऐसे किसी भी हतियार के खिलाफ, यह महत्व पूर्ण है, कि हम इसके इश्टतम को जाने, ओपरेटिंग परिस्थितियों को पहचानने के लिए जब हम सबसे कमजोर होते हैं, इसके प्रभाव को सामाजिक प्रमान के सिध्धान्त के मामले में हमारे पास है, पहले से ही एक समय का संकित था जब यह सबसे अच्छा काम करता है, शिकागो के बीच, विश्वासियों यह हिलते हुए आत्म विश्वास की भावना थी जिसने उनकी लालसा को जन्म दिया, धर्मान तरित लोगों के लिए, सामानने तोर पर, जब हम अपने बारे में अनिश्चित होते हैं, जब स्थिती अस्प करने के लिए अन्य लोगों की प्रतिक्रियाओं की जांच करने की प्रक्रिया में, हमारी अनिश्चिता, हालांकि हम एक सूक्ष्म लेकिन आयात की अन्देखी करने की संभावना रखते हैं, चीन्ती तथे, वे लोग शायद सामाजिक साक्षियों की भी जांच कर रहे हैं, विशेश रूप से एक असपश्ट स्थिती में सभी के लिए होने की प्रवरित्ती यह देखने के लिए कि हर कोई क्या कर रहा है आकर्शक हो सकता है घटना को बहुलवादी अज्यानता कहा जाता है एक ग्यहन समर्ज बहुलवादी अग्यानता की घटना की व्याख्या करने में बहुत मदद मिलती है हमारे देश में एक नियमित घटना जिसे दोनों पहेली कहा गया है और एक राश्ट्रिय अपमान, दर्शकों के पूरे समूहों की विफलता मदद की तडपती जरूरत में पीडितों की सहायता करना इस तरह के दर्शकों की निश्क्रियता का उत्कृष्ट उदाहरन और जो है पत्रकारिता, राजनीतिक और वैग्यानिक हलकों में सबसे अधिक बहस का उत्पादन किया न्यू में ट्वीन्स के बोरो में एक साधारन हत्या कांड के रूप में शुरू हुआ योर्क शहर बिस्वा दशा में एक महिला, कैथरीन जेनोविस, थी से लोटते ही उसके घर की सडक पर देर राथ हुए हमले में मारा गया काम हत्या कभी भी हलके ढंग से पारित करने का कारे नहीं है लेकिन एक शहर में न्यू योर्क के आकार और कारेकाल जेनोविस घटना की अब और आवशेक्ता नहीं थी न्यू योर्क टाइम्स में एक कॉलम के एक अंश की तुलना में स्थान कैथरीन मार्च वन नाइन सिक्स फोर में उस दिन जेनोविस की कहानी उसके साथ मर गई होगी अगर यह गलती के लिए नहीं था टाइम्स के महानगरिय संपादक एम रोसेंथल के साथ हुआ एक सपताबाद शहर के पुलिस आयुक्त के साथ दो भर का भोजन करेंगे रोसेंथल ने आयुक्त से एक अलग त्वीन साधारित के बारे में पूछा हत्या और आयुक्त यह सोचकर कि उससे पूछताच की जा रही है जेनोविस मामले के बारे में कुछ चौंका देने वाला खुलासा हुआ पुलिस जांच में खुलासा यह कुछ ऐसा था जो बचा था हर कोई जिसने इसे सुना आयुक्त शामिल थे चकित और लोभी सपश्टी करण के लिए कैथरीन जेनोविस ने जल्दी अनुभव नहीं किया था दभी हुई मौत यह एक लंबा, जोरदार, प्रताडिद, सारवजनिक कारेक्रम था उसके रूप में नाविक ने पीछा किया था और सड़क पर तीन बार उस पर हमला किया था 35 मिनट की अवधी से पहले उसके चाकू ने आखिरकार उसके रोने को चुप करा दिया मदद के लिए उसको बुलाने के लिए उंगली उठाने जितना रोसेंथल, एक पूर्व पुलितजर पुरसकार विजेता रिपोर्टर, एक कहानी जानता था जब उसने एक सुना आयुक्त के साथ अपने दोभर के भोजन के दिन, वह एक रिपोर्टर को जेनोविस के बायस टेंडर एंगल की जांच करने के लिए सौंपा गया घटना एक सप्ताह के भीतर, टाइम्स ने एक लंबा, प्रिष्ट एक लेक प्रकाशित किया की विवाद और अटकलों का दौर पैदा करना था पहले कुछ उस रिपोर्ट के पैराग्राफ बढ़ते हुए स्वर और फोकस प्रदान करते है कहानी आदे घंटे से अधिक 38 आदरनिये, कानून का पालन करने वाले ट्वीन्स में नागरिकों ने एक हत्यारे का डंठल देखा और तीन में एक महिला को चुरा घोंपा किव गार्दन में अलग अलग हमले उनकी आवाज की दुगुनी आवाज और उनकी अचानक चमक बेडरूम की रोशनी ने उसे बाधित किया और उसे डरा दिया हर बार वह लोट आया, उसे ढूंधा और उसे फिर से चाकू मार दिया एक व्यक्ती नहीं हमले के दौरान पुलिस को फोन किया, एक गवाह के बाद बुलाया महिला मर चुकी थी आज से दो हफ़ते पहले की बात है लेकिन सहायक मुखे निरीक्षक फ्रेडरिक एम लुसेन, नगर के जासूसों के प्रभारी और ए हत्या की जांच के 25 साल के अनुभवी अभी भी है चौंक गया वह कई हत्याओं का तथ्यात्मक पाठ दे सकता है लेकिन वो किव गार्दन की हत्या उसे चकित करती है इसलिए नहीं कि यह एक हत्या है बलकि क्योंकि अच्छे लोग पुलिस को बुलाने में विफल रहे सहायक मुखे निरेक्षक लूसेन के साथ के रूप में सदमे और चकित थे लगभग हर किसी की मानक प्रतिक्रियाएं जिन्होंने कहानी की डी पूँच सदमा सबसे पहले लगा पुलिस, समाचार लोग और पढ़ने वाली जनता दंग रह गई चक्मा ने तेजी से पीछा किया कैसे क्या 38 अच्छे लोग उन परिस्थितियों में कारे करने में अस्फल हो सकते हैं इसे कोई समझ नहीं पाया हत्याकांट भी खुद गवा है भ्रमित थे मुझे नहीं पता उन्होंने एक के बाद एक जवाब दिया मैं बस पता नहीं कुछ ने अपनी निश्क्रियता के कमजोर कारण बताए के लिए उदाहरन के लिए दो या तीन लोगों ने समझाया कि वे डर गए या किया शामिल नहीं होना चाहता लेकिन ये कारण बंध होने के लिए खड़े नहीं है चानबीन पुलिस को एक साधारन गुमनाम कॉल बचा सकता था गवाह की भविशे की सुरक्षा को खत्रे में डाले बिना कैथरीन जेनो विसोर खाली समय नहीं यह परेवेक्षकों का डर या उलजाने की अनिच्छा नहीं थी उनके जीवन जिन्होंने उनकी कारवाई की कमी को समझाया कुछ और चल रहा था वहाँ पर किवे भी थाह न पा सके लेकिन भ्रुम की स्थिती से खुशखबरी की नकल नहीं बन जाती तो प्रेस साथ ही अन्य मीडिया कई पत्र टीवी स्टेशन और पत्रिकाएं अब तक अनुवर्ती कहानियों का अनुसरन कर रहे थे एक मात्र स्पश्टीकरन पर बल दिया समय पर उपलब्ध, गवाह, बाकी लोगों से अलग नहीं हमें शामिल होने के लिए परियाप्त परवाह नहीं की थी हम एक राष्ट्र बन रहे थे स्वार्थी असमवेद नशील लोगों की आधुनिक जीवन की कठोरता, विशेश रूप से शहेर जीवन हमें सक्त कर रहे थे हम धकोल्ड सोसाइटी बनते जा रहे थे की जन उदासीनता का विस्तरित वर्णन किया गया है कई बार, ऐसा प्रतीत होता है कि एक अवधी के लिए उदासीनता, बीट, विक्सित कर ली है जेनोविस खुलासे को कम करना ऐसी व्याख्या का समर्थन भी करते हैं आर्मचेयर सामाजिक टिपणी कारों की एक श्रिंखला की टिपणियां थी जो, जैसा एक नसल, प्रेस से बात करते समय कभी भी चक्रा देने की बात स्वीकार नहीं करती है उन्होंने भी जेनोविस मामले को बड़े पैमाने पर सामाजिक महत्व के रूप में देखा पूर्व सभी ने उदासी इंता, शब्द का प्रयोग किया जो, यह ध्यान रखना दिल चस्प है, था टाइम्स के पहले पन्ने की कहानी के शीर्शक में रहा हाला की वे, उदासी इंता के लिए अलग तरह से गिना जाता है एक ने इसे टीवी के प्रभावों के लिए जिम्मेदार ठहराया हिंसा, दमित आकराम कता के लिए एक और, लेकिन सबसे अधिक निहित है अपने, मेगालोपॉलिटन समाज, के साथ शहरी जीवन का, प्रतिरूपन और इसके, समुह से व्यक्ति का अलगाव यहां तक की रोसेंथल वह नियूजमैन जिसने सबसे पहले कहानी को तोड़ा और जिसने अंततह उसे बनाया एक पुस्तक का विशय, शहर के कारण उदासीनता सिध्धान्त की सदसे ताली कोई नहीं कह सकता की 38 ने फोन क्यों नहीं उठाया मिस जेनोविस पर हमला किया जा रहा था, क्योंकि वे उन्हें नहीं कह सकते खुल, हाला कि यह माना जा सकता है कि उनकी उदासीनता वास्तव में थी बड़े शहर की विविद्धा में से एक यह लगभग मनोवै ज्यानिक की बात है जीवित रहना यदि कोई व्यक्ती लाखों लोगों से गिरा और दबाया जाता है उन्हें लगातार आप पर थोपने से रोकने के लिए और केवल ऐसा करने का तरीका उन्हें जितनी बार संभव हो अंदेखा करना है उदासीनता किसी के पड़ोसी और उसकी परेशानियों के लिए जीवन में एक वातानुकूलित प्रतिविम्भ है नियू योर्क जैसा की अन्य बड़े शहरों में है जैसे जैसे जेनोवेस की कहानी बढ़ती गई रोसेंथल की किताब से हटकर यह बन गई कई अखबारों और पत्रिकाओं के टुकडों का फोकस कई टेलीविजन सायन न्यूज वृत चित्र और एक ओफ ब्रोडवे नाटक इसने इसे आकरशित किया नियू योर्क स्थित मनोविग्यान की एक जोडी का पेशेवर ध्यान प्रोफेसर या बिब लताने और जोन डारले उन्होंने की रिपोर्ट की जांच की जेनोविस घटना और सामाजिक मनोविग्यान के उनके ज्यान के आधार पर सीए चोएलो जीवाए जो सभी की सबसे असंभावित व्याख्या प्रतीत होती थी उस पर प्रहार किया क्या 38 गवाह मौजूद थे के पिछले खाते कहानी ने हमेशा इस बात पर जोर दिया था कि कोई कारवाई नहीं की गई भले ही 38 व्यक्तियों ने देखा था लताने और डारले ने सुझाव दिया इतने सारे परेवेक्षक होने के कारण किसी ने भी ठीक से मदद नहीं की थी मनोवैज्यानिकों ने अनुमान लगाया की कम से कम दो कारणों से एक दर्शक एक नंबर होने पर आपात स्थिती में मदद करने की संभावना नहीं होगी उपस्थित अन्य दर्शकों की पहला कारण काफी सीधा है आसपास कई संभावित सहायकों के साथ की व्यक्तिगत जिम्मेदारी प्रतेक व्यक्ति को कम किया जाता है शायद कोई और देगा या मांगेगा सहायता शायद किसी और के पास पहले से है तो हर कोई यह सोचकर कोई और मदद करेगा या मदद करेगा कोई नहीं करता दूसरा कारण मनोवेग्यानिक रूप से अधिक पेचीदा है, यह है सामाजिक प्रमान के सिध्धान्त पर स्थापित और बहूलवादी शामिल है अग्यान प्रभाव बहुत बार एक आपात स्थितीस पश्ट रूप से उभरने वाली नहीं होती है सजचनता गली में पड़ा आदमी हार्ट अटेक का शिकार है या नशेका एक बंद सो रहा है क्या सडक पर गोलियों या ट्रक से तेज आवाजे आती हैं उल्टा असर क्या अगले दर्वाजे पर हंगामा पुलिस के लिए आवशेक हमला है या विशेश रूप से जोरदार वैवाहिक विवाद जहां हस्तक शेप अनुचित होगा प्रिय और अवांचित क्या हो रहा है ऐसी अनिश्चित्ता के समय में सुराग के लिए दूसरों के कारियों को देखने की स्वाभाविक प्रवरित्ती है अन्य गवाह जिस तरह से प्रतिक्रिया दे रहे हैं उससे हम सीख सकते हैं चाहे घटना आपात कालीन है या नहीं हाला कि जो भूलना आसान है वह यह है कि बाकी सभी लोग इसे देख रहे हैं घटना भी सामाजिक सबूत की तलाश में होने की संभावना है और क्योंकि हम सभी दूसरों के बीच शान्त और अप्रभावित दिखना पसंद करते हैं हम संभवत है उस साक्षे को शान्ति पूर्वक खोजने के लिए संक्षिप्त चलावरन वाली नजरों के साथ जो हमारे आसपास है इसलिए हर किसी के हर किसी को देखने की संभावना है अप्रभावित दिख रहे हैं और कारे करने में विफल रहे हैं एक परिणाम के रूप में और के सिध्धान्त के द्वारा सामाजिक प्रमान घटना को एक गैरापातकाल के रूप में व्यापक रूप से व्याख्यायत किया जाएगा लेटाने और डारले के अनुसार यह बहुलवादी अज्यानता की स्थिती है जिसमें प्रतेक व्यक्ती यह निर्ने लेता है कि चुनकी किसी को कोई सरोकार नहीं है कुछ भी नहीं गलत है इस बीच खत्रा उस बिंदू तक बढ़ सकता है जहां एक अकेला व्यक्ती दूसरों की शांत प्रतीत होने वाली शांती से अप्रभावित होगा प्रतिक्रिया करें लेटाने और डारले के तर्प का आकरशक परिणाम यह है कि आपात कालीन पीडित संख्या में सुरक्षा का विचार अक्सर हो सकता है पूरी तरह से गलत हो सकता है कि किसी को आपात कालीन सहायता की आवशेक्ता हो जीवित रहने का एक बेहतर मौका होगा यदि एक अकेला बाइस्टेंडर के बजाए भीड मौजूद थी इस असामाने थीसिस का परीक्षन करने के लिए D.A.R.A. लिवाए, L.A.T.A.N. उनके छात्रों और सहकर्मियों ने एक व्यवस्थित और प्रभावशाली कारेक्रम का प्रदर्शन किया अनुसंधान का जिसने निशकर्षों का एक स्पष्ट सेट तयार किया उनकी मूल प्रक्रिया आपात कालीन घटनाओं का मंचन करना था जो या तो एकल द्वारा देखे गए थे व्यक्तिगत्त या लोगों के समूह द्वारा फिर उन्होंने की संख्या दर्ज की कई बार आपात कालीन पीडित को उन परिस्थितियों में मदद मिली अपने पहले प्रयोग में नियू योर्क कॉलेज का एक छात्र जो दिखाई दिया मिर्गी का दौरा पढ़ने पर 85 प्रतिशक समय सहायता प्राप्त होती है मुश्किल हो जाता है कि हमारा धकोल्ड सोसाइटी है जहां किसी को दूसरों के दुख की परवाह नहीं है जाहिर है यह कुछ था अन्वे बाइस्टेंडर्स की उपस्थिती के बारे में जो शर्मनाक में मदद करना कम कर देते हैं स्तर अन्वे अध्येनों ने कारण में सामाजिक प्रमान के मिहत्व की जांच की है व्यापक गवा, उदासी इन्ता उन्होंने भीतर रोपन करके ऐसा किया है संभावित आपात कालीन लोगों के गवाहों का एक समूह जिनका पूर्वाभ्यास किया जाता है कारे करने के लिए जैसे कि कोई आपात स्थिती नहीं हो रही थी उदाहरन के लिए एक अन्यन्यून में योर्क आधारित प्रयोग 75 प्रतिशत अकेले व्यक्ती जिन्होंने अवलोकन किया एक दर्वाजे के नीचे से रिसने वाले दुए ने रिसाव की सूचना दी हालां की जव इसी तरह के रिसाव को तीन व्यक्ती समूहों द्वारा देखा गया था केवल 38 प्रतिशत समय की सूचना दी दर्शकों की सबसे छोटी संख्या कार्रवाई की हालां की जब तीन व्यक्ती समूहों में दो भारतिय शा मिल थे ऐसे द्रिश ये जिन्हें दुए को नजर अंदाज करने के लिए प्रशिक्षित किया गया था उन शर्तों के तहेत केवल 10 प्रतिशत मामलों में ही लीक की सूचना मिली थी इसी तरह टोरंटों में किया गया अधेयन सिंगल बाईस्टेंडर्स ने आपात स्थिती प्रदान की 90 प्रतिशत समय सहायता जबकि ऐसी सहायता केवल 16 प्रतिशत में हुई उन मामलों में जब एक बाईस्टेंडर दो अन्य की उपस्थिती में था बाईस्टेंडर्स जो निश्क्रिय बने रहे इस तरह के शोध के एक दशक से अधिक समय के बाद अब सामाजिक वैग्यानिकों के पास है एक अच्छा विचार जब एक बाईस्टेंडर आपात कालीन सहायता की पेशकश करेगा पहला और इस विचार के विप्रीत की हम एक कठोर लाप्रवाह समाज बन गए है लोग एक बार गवाहों को आश्वस्थ हो जाते हैं की एक आपात कालीन स्थिती मौजूद है सहायता की बहुत संभावना है इन शर्तों के तहित दर्शकों की संख्या जो या तो खुद हस्तक शेप करते हैं या मदद बुलाते हैं उन्हें काफी सुकून मिलता है उदाहरन के लिए फ्लोरिडा में किये गए चार अलग अलग प्रयोगों में दुरगटना एक रखरखाव आदमी से जुड़े द्रिशियों का मंचन किया गया जब यह स्पष्ट था उस आदमी को चोट लगी थी और उसे सहायता की आवशेक्ता थी उसे प्रती हंग्रेड मदद की गई थी दो प्रयोगों में समय का प्रतिशत अन्य दो प्रयोगों में जहां संभावित खत्रनाक विद्यूत के संपर्क में आने में मदद करना तार, पीडित को अभी भी 90 प्रतिशत में बाईस्टेंदर सहायता प्राप्त हुई रुख इसके अलावा ये अत्यंत उच्चस्तर की सहायता हुई चाहे गवाहों ने अकेले या समूहों में घटना को देखा स्थिती बहुत अलग हो जाती है जैसा की कई मामलों में दर्शक यह सुनिश्चित नहीं कर सकते कि वे जिस घटना को देख रहे हैं वह एक है आपात कालीन तब पीडित को अकेले ही मदद मिलने की अधिक संभावना होती है एक समूह की तुलना में समझने वाला खासकर यदी समूह के लोग हैं एक दूसरे के लिए अजनभी ऐसा लगता है कि बहुलवादी अग्यानता प्रभाव अजनभीयों के बीच सबसे मजबूत है क्योंकि हम तयार दिखना पसंद करते हैं और सारवजनिक रूप से परिश्कृत और क्योंकि हम प्रतिक्रियाओं से अपरिचित हैं उनमें से जिन्हें हम नहीं जानते हैं हम उन्हें छोड़ देने या सही धंग से पढ़ने की संभावना नहीं रखते हैं अजनभीयों के समूह में होने पर चिन्ता की अभिवेक्ती इसलिए संभावित आपातकाल को गैर आपातकाल के रूप में देखा जाता है और पीडित पीडित है शोध निशकर्षों के इस सेट पर एक नजदी की नजर डालने से एक ज्यानवर्धक पता चलता है पैटर्न सभी स्थितियां जो एक आपातकालीन पीडित की संभावना को कम करती हैं बाइस्टेंडर सहायता के लिए शहर में सामानने रूप से और निर्दोश रूप से मौजूद हैं एक इसके विप्रीत ग्रामीन क्षेतरों में शहर अधिक शोरगुल वाले ध्यान भंक करने वाले तेजी से बदल रहे हैं ऐसी जगहें जहां घटनाओं की प्रकृती के बारे में निश्चित होना मुश्किल है मुठ भेड दो, शहरी वातावरन अधिक आबादी वाले हैं उनकी प्रकृती से फलस्वरूप, गवाही देते समय लोगों के दूसरों के साथ रहने की संभावना अधिक होती है एक संभावित आपात कालीन स्थिती तीन, शहर के निवासी बहुत कम जानते हैं छोटे शहरों में रहने वाले लोगों की तुलना में साथी निवासीयों का प्रतिशत इसलिए, शहरवासीयों के खुद को एक समूह में खोजने की अधिक संभावना है किसी आपात स्थिती का अवलोकन करते समय अजनभियों की शहरी वातावरण की ये तीन प्राकृतिक विशेशताएं उनकी घ्रम, उनकी आबादी और उनके परिचितों के निमनस्तर जहाज अनुसंधान द्वारा दिखाए गई कारकों में कमी के साथ बहुत अच्छी तरह से फिट